मंतरन को सह सिकार करके यहाँ पर पदा रहे हैं, तो सभी को मैं स्टेज पर पदारने के लिए निवेदन करता हूँ, परमादनिया पदमस्री स्रिमती अजिता स्रिवास्तव, मैं सभी वलेंटियर को निवेदन करता हूँ, अभी हमारे सभी गेश को स्टेज पर लेके आए, परमादर्णिया पदमस्री बसंती देवी जी, परमादर्णिया पदमस्री सद्गुरु ब्रंदे साधन आचारिय स्वामी जी, प्रमादनिय पदमस्री खेशिल अलिदार प्रमादनिय पदमस्री हिम्मत राव सालुबा बावसकर प्रमादनिय पदमस्री सर्दार जग्जचिंग दर्दी प्रमादनिय पदमस्री खाडू वाचुक भुटिया प्रमादनिया पदमस्री माल जिबाई देव जिबाई देशाई आदनिया पदमस्री सुरुष्री नलिनी अस्थाना पदमस्री सुरुष्री कमलिनी अस्थाना प्रमादनिया पदमस्री प्रमोध भगत जी प्रमादनिय स्री प्रमादनिय स्री प्रमादनिय स्री प्रमादनिय प्रमादनिय स्री प्रमादनिय स्री प्रमादनिय प्रमादनिय स्री प्रमादनिय स्री प्रमादनिय स्री प्रमादनिय स्री प्रमादनिय स्री प्रमादनिय प्रमादनिय स्री प्रमादनिय प्रमादनिय स्र अधनिया पत्मस्री सेटपाल सिंजी, प्रमादनिया पत्मस्री विद्यानन सरेक जी, प्रमादनिया पत्मस्री विद्याबिन्दु सिंजी, प्रमादनिया पत्मस्री देवेंद्र जाजड़िया जी, अधनिया पत्मस्री विद्याबिन्दु सिंजी, पत्मस्री विद्याबिन्दु सिंजी, लेके आए, सभी हमारे जोलक्या परिवार के सभी सद्रस्यों को भी निवेजन है, इस तेट पर आने के लिए मैं निवेजन करता हूं, हमारे भलत्या परिवार के सभी सद्रस्यों को अधने स्री सवजी का का तुन्सी का का अधने स्री इंमत का का अधने स्री इंतु भाई प्रिजेश भाई राजेश भाई सभी हमारे अलिकुष्ण परिवार के सभी सद्रस्यों को दिमेदन है श्री पर आने की और मादनिया स्री नरेश भाइद मुना के लिया जी को में दिवेदन करता हूं स्टेट पर आने के लिए जो रविया भाइद हो लग्या प्लिस कमान के स्टेज पहले तो एक बार जोरदा तालिया हो जाए हमारे सभी मेहमानों के लिए सभी एवोडीज के लिए एक बार जोरदा तालिया हो जाए मैं निवेदन करता हूं परमाधनिया हरी कुष्ण ग्रूप आयोजीत आज के इस भारत देश के 2022 में भारत सरकार ने पदमद स्री से नवाजय गए ऐसे सभी महानुभावो यहां पर उपस्तित है और हरी कुष्ण परिवार के और धोलक्या परिवार का आमंतर्ण का सहस्युकार करके पदारे है आज अरिकुष्ण परिवार एवं दोलक्या परिवार हर्ष और आनन की अभिलासा और प्रसलित अनुभव करते हैं आज के इस पावन अवसर पर हमारे आमन दन का सहसिकार करके हमारे सभी आमन्त्रित महमनों का भी इस पावन अवसर पर मैं तहदिल से स्वागत करता हूँ, अभिवादन करता हूँ हमारी सुरत सहर के सभी संस्थाओं के सामाजी संस्थाओं से पधारे सभी प्रमूक उप्रमूक एवं सभी कर्मचारी ग्राण जो संस्ता में काम करते हैं और सामाजिक संस्ता से जुड़े हुए सभी का तहदिल से स्वागत है, अभिवादन है आज के इस पावन अउसर पर हम ऐसा मोका मिला है कि इन भारत देश के सभी ऐसे डाइमन्स को हमको संस्ता मानित करने का अउसर प्राप्त हुआ है भगवान को हम सुकरियादा करते हैं कि ऐसा मोका जो हमको प्राप्त हुआ है वैसा है भगवान को भी हम थैंक्स बोलेंगे कि इतने सारे डाइनेमिक व्यक्ति हमारे इस हरी कुछन परिवार में पधा रहे है हमारे सुरत सहर में पधा रहे है हमारे गुजरात में पधा रहे है तेह दिल से मैं स्वागत करता हूँ, अभिवादन करता हूँ, फिर से सभी को निवेदन है, हम जोरदात तालियों से अभिवादन करेगे सभी का आज के इस पावन अवसर पर हम सभी पद्म एवोड़ी जो यहां पर महानुभाव पदा रहे, उसको सुनने का भी हमको अवसर प्राप्त हुआ है, जिस शेक्र में सभी को पद्म एवोड़ मिला है, उसको हम सुनेंगे और अपने जिवन में कुछ नया एचिवमेंट करेंगे और एवसर प्राप्त हुआ है, हम भी धन्यता की अनुभाव करते हैं, धन्यता का अनुभाव करते हैं कि इस पावन अवसर पर हमको सुनने का आज मोका मिलेगा, हम सभी एवोड़ी को सुनेंगे और उसने जो अपने जीवन में ऐसा कुछ एचिवमेंट किया है, तो हम भी उसमें से कोई जीवन में उतारेंगे ऐसी चीज, जिसने इतने सारे पद्म एवोड़ी को सुनने का अउसर प्राप्त हुआ है. सभी पद्म एवोड़ीज को हम पहले संद्मानित करेंगे, उसके बाद हमारा विदिवत कारिक्रम सुरू करेंगे, हमारे बीच में सभी एवोड़ीज यहां पे उपस्तित है, मैं हमारे अरिकुष्ण परिवार के मोभी एवं करता हरता एवा आधनिया पुरमाधनिया से स करता हूं कि संद्मानित करने के लिए परमाधनिया स्री पदमस्री अजिता स्रिवास्ता उजी को में निवधन करता हूं आगे आ जाए और हमारे परिवार से हमारे मोभी एवं सभी एवं सभी दोलक्या एमार अधनिया स्री गवरी काकी को निवधन करता हूं साल और समूर जोर्दा तालियों से अभिवादन करते रेंगे. भगवत गीता से संदमान करेंगे एवं शाल देके और छोड का गंबला देके हम संदमान करेंगे. पदमस्री अजिता स्रिवास्तव जी मैं उसके बारे में ज्यादा बताऊंगा नहीं क्योंकि जो खुद वो यहां पे बोलेंगे और उसका किसके क्षेतरा में पदमस्री मिला है वो हम उसी के मुह से सुनेंगे. उसके बाद पदमस्री अर्जून सिंग जी को निवेदन करता हूँ आगे आजाए. मैं सवची काका को वही निवेदन करता हूँ के संदमानित करें. अर्जून सिंग जी धूर्बे जी. मैं आदरनिय स्री तूलशी काका को साथ में संदमानित कर ले के लिए जोरदा तालिया हो जाए. उसके बाद अवद किशोर जडिया जी, पदमस्री डॉक्टर अवद किशोर जी को निवेदन है. परमादनिया हिमत भाई धोलक्या जी को निवेदन है. अदनिया पदमस्री अवद किशोर जी जडिया जी को संदमानित करें. साल पौधा और भगवत गिता से संदमानित करते हुए परमादनिया हिमत भाई एवबान सव जी भाई जी दोलक्या जी खुब कुबाबार उसके बाद पदमस्री बसंती देवी को निवेदन है आगे आजाए है मैं निवेदन करता हूँ मंजू बेन धोलक्या जी को मंजू बेन धोलक्या और हिमत भाई दोलक्या श्रीमती बसंती देवी जी का संदमानित करते हुए साल पोधा और भगवत गिता से संदमानित करते हुए हिमत भाई और मंजू ला बेन को प्रमादनिया पदमस्री सद्गूरु ब्रमेशानन आचारिय स्वामी जी हमारे बीच में उपसित है जोरदार तालिया हो जाए खुब खुब आबर पदमस्री सद्गूरु ब्रमेशानन आचारिय स्वामी जी को निवदेन है आगे आ जाए मैं परमादनिया श्री हमत भाई जी तुल्सी भाई जी एवं साउजी काका को निवदेन करता हुँ स्वामी जी का संदमान करे साल बोधा और भगवद गीता देकर संदमानित करते हुए कुप कुप दन्यवाद हमारे बीच में पदमस्री फैजल अली दार यहां पर उपस्ति थे पदमस्री फैजल अली मैं निवदन करता हुँ आगे आ जाए और फिर से मैं तिनो भाईयों से निवदन करता हुँ के फैजल अली का साल पोधा और भगवद गीता देकर संदमानित करे जोर्दा तालियों से नवाजेंगे अभिवादन करेंगे जोर्दा तालियों से नवाजेंगे परमादनिया पदमस्री डॉक्टर हिमत राव सालुबा भावासकर मैं दिवदन करता हुँ आगे आ जाए मैं बिदन्ती करूंगा अधर्णिया स्री सौजी काका तुल्शी काका और हिमत काका को संदमानित करें शाल पोधा और भगवद गीता से संदमानित करते हुए जोरदा तालियों से हम अभिवादन करेंगे कुपकुबाबार हमरे बीच परमादनिया पदमस्री सर्दार जगजित शिंग जी दर्दी जी यहां पे उपसी थे जोरदा तालियों से अभिवादन करेंगे मिनिवादन करता हुँ परमादनिया हिम्मत काका और साथ में तुल्शी काका को भी साथ में जूडने के लिए शाल, पोदा और भगवत गिसा से सन्मानित करने के लिए जोरदा तालियों हो जाए हमरे बीच पदमस्री खांडू वांचुक भूतिया जी यहां पे उकसी थे में निवेदन करता हुँ आ गया जाए साथ में जूडने के लिए मैं निवेदन करता हूँ अधरनी स्री पिंटू भाई जी को स्टेज पर आ जाए पिंटू भाई इमत काका साथ में रहे साल, पोदा और भगवत गिता से सन्मानित करने के लिए हम जूरदा तालियों से अभिवादन करेंगे सन्मानित करेंगे परमादनिय स्री माल जी भाई, देव जी भाई, देशाए पदमस्री माल जी भाई, देव जी भाई, देशाए आप वहाँ पे ही देए माव जी भाई मैं अधनिय राजस भाई को साथ में जूडने के लिए निवेदन करता हूँ राजस भाई और पिंटु भाई और तूलसी काका से निवेदन है साथ में रादाका की से निवेदन है आगे आजाए माल जी भाई, देव जी भाई, देशाय पदमस्री यहाँ पे उपसी से बुजूर्क वरिल और हमारे इस पावन अवसर पर पदारे हमारे गुजरात के माउजी भाई जोर्दा तालियों से अभिवादन करेंगे प्रमादनिया पदमस्री सुरुसी नलीनी अस्थाना जी को मैं निवेदन करता हूँ आगे आजाए मैं आदनिया गवरिका की, मन्जु का की एवं रादाका की से निवेदन करता हूँ शाल, वोदा और भगवत गीता से संद्मानित करेंगे जोर्दा तालियों से अभिवादन करेंगे जोर्दा तालिया हो जाए पदमस्री सुरुस्री कमलीनी अस्थाना मैं निवेदन करता हूँ वहाँ पे ही रहे, नलीनी अस्थाना भी वहाँ पे रहे और तिनो काकियों के से निवेदन है संद्मानित करने के लिए एक बार दोनों के लिए जोर्दा तालिया हो जाए खुबको बाबार, थैंक्यू सो मच पदमस्री प्रेम सिंग जी से निवेदन है आगे आजाए प्रेम सिंग जी मैं अनुरोद करता हूँ आदर्णिय स्री नरिश भाई लुनागरिया जी एवं सार्दा बेन लुनागरिया को स्टेच पर आने के लिए प्रेम सिंग जी सन्मानित करने के लिए नरिश भाई एवं सार्दा बेन को निवेदन है साल, पोधा और भगवत गिता से सन्मानित करने के लिए हम जोरदा तालियों से अभिवादन करेंगे पदमस्री प्रेम सिंग जी का प्रमादनिया पदमस्री पंडित राम दयाल सर्माजी मैं निवेदन करता हूं आगया जाए इहमत काका को निवेदन है और साथ में ब्रिजेश भाई से अनुरोध है कि आदनिया श्री पंडित राम दयाल सर्माजी का सन्मान करें साल पोधा और स्रीमत बगवद गीता से सन्मानित करते हुए अपरमादनिया स्री इम्मत भाई एवं ब्रिजेश भाई दोलक्या जोर्दा तालिया से हम अभिवादन करेंगे हमर बीच परमादनिया पदमस्री राम सहाई पांडे जी उपसी से मैं निवेदन करता हूँ आगे आजाए फिर से मैं आदनिया सवजी काका को अनुरोद करता हूँ साथ मैं पिंटु भाई को अनुरोद करता हूँ आदनिया राम सहाई पांडे जी का सन्मान करें साल पोधा और स्रीमत बगवद गीता से सन्मानित करने के लिए तालिया कम होती जा रही है हमारे गुजरात के पदमस्री रमिला बेन राइसिंग भाई गामित मैं अनुरोद करता हूँ आगया जाए मैं तिनो काकियों से निवेदन करता हूँ रमिला बेन का संदमान करने के लिए शाल पोधा और स्रीमत भगवत गिता से संदमानित करें रमिला बेन राइसिंग भाई गामित कुपकु बाबार हमर बीच परमादणियां पदमस्री इस दामोदरन जी उपस्ति थे मैं अणूरत करता हूँ तूलशी काका को राजेश भाई को संदमानित करने के लिए शाल पोधा और स्रीमत भगवत गीता से हमारे पदमस्री इस दामोदरन जी यहाँ पे उपस्तित है उसका संदमान करने के लिए तुलसी भाई धोलक्या जी एवं राजेश भाई को मैं अनुरत करता हूँ दामर जुद्र का संदमान करे कुपकु बाबार परमादर्णिया पदमस्री प्रोफेसर संदमान करे प्रदुप आध्याय मैं निवधन करता हूँ आगे आ जाए मैं तिनो काकियों से निवधन करता हूँ के संदमान करे अधर्णिया स्री मंजु काकी राधा काकी अम गवरी काकी से निवधन है साल पोधा और भगवत गिता देकर संदमान करे मैं द्रविय भाई से निवेदन करता हूँ आगे आ जाए पुकु बाबार परमादर्णिय पदमस्री सेटपाल जी सिही जी यहां पे है मैं जोर्दा तालियों से अभिवादन करने के लिए सन्दमानित करने के लिए मैं हिम्मत काका को निवेदन करता हूँ साथ में द्रविय भाई दोलक्या द्रविय भाई को निवेदने स्टेज पर आ जाए पदमस्री सेटपाल जी का साल पौधा और भगवद गिता देकर सन्दमानित करने के लिए जोर्दा तालिया हो जाए खुब खुबाबार उसके बाद परमादनिया पदमस्री विद्यानन सरेक जी विद्यानन जी को निवेदन है आगे आजाए मैं साउजी काका को एवं तुल्शी काका को और हिमत काका को अनुरत करता हूँ साल पौधा और स्रीमत भगवद गिता देकर सन्दमानित करे खुब खुब अबार पदमस्री विद्यानन जी को ऐसा भाव प्रकट हुआ कि मेरे को भी ये तीनों भायों का सन्दमान करना है इतने सारे पदमस्री के बीच में और सभी आमनतीत महमानों के बीच में ऐसा भाव प्रकट हुआ है कि देयनन सरेक जी तीनों भायों का सन्दमानित हमारे बीच में सभी जोरदा तालिया हो जाए मैं अनुरत करता हूँ अधनियक गवरी काकी को अधनियक गवरी काकी का सन्दमान करते हुए पदमस्री विद्यानन सरेक जी जोरदा तालिया हो जाए कर दो कर दो कर दो कर दो परदेश्ट ना जे आपने पागरी ओय सवरास्ट मा गुजरात मा एम आटोपी पेरावी ने सनमानित करवा माटे जे वो भावुख बईनाचे और आज इस पावन अवसर पर धन्यता की लागनी अनुभव कर रहे हैं सभी दोलक्या परिवार हमारे बीच पदमस्री अरजुन सिंग जी यहाँ पे उपस्तित है पदमस्री अरजुन सिंग जी को भी अधनिया पदमस्री सौजी भाई दोलक्या का संदमान करना है मैं निवेदन करता हूँ अरजुन सिंग जी को और संद्मानित करें आधनिया सवुजी काका का एक बार जुर्दा तालिया हो जाए दो तिन मिनिट में हमारे बीच में परमादनिया हमारे वडिल मुरब्वी धन्जी दादा और सवुजी काका के सबसे छोटे भाई परमादनिय स्री गंचाम भाई दोलक्या जी पदार रहे तो हम सभी जोर्दा तालियों से अभिवादन करेंगे परमादनिय धन्जी दादा एवं समगर मुंबई से पदारे सभी परिवार जनो मैं अनुरोद करता हूँ आगे आ जाए हम लोग सब के बीच में सभी का सनमान करते हुए परमादनिय पर्दमस्री डॉक्टर अवद किसोर जरिया जी यहां पर उपस्ति से अवद किसोर जी को भी सनमानित करने के लिए पदमस्री सौजी बैका सनमान कर रहे है जोरदा तालियों से हम नवाजेंगे डॉक्टर अवद किसोर जरिया पुस्तक भेट देकर सनमानित कर रहे है हमार बीच में सौजी भाई के पिता स्री वडिल मुरब्बी आदर्निया स्री दंजी भाई नारण भाई दोलक्या जी एवं मातू स्री पुली बेन दंजी भाई दोलक्या पदा रहे हम जोरदा तालियों से अभिवादन करेंगे स्वागत करेंगे साथ में परमादनिया स्री गंशाम भाई दोलक्या जी धर्मिष्टा बेन दोलक्या जी घितार्द भाई दोलक्या जी यहां पे उपस्तित है हम जोरदात तालियों से अभिवादन करेंगे, स्वागत करेंगे आज के इस पावन अवसर पर पूरा परिवार यहां पर उपसी थे सभी महमानों से निवेदन है, अपना स्थान ग्रहन करें आज हरीकृष्ण ग्रूप आयोजीत दोजार बाइस पद्म पूरशकार पूरशकृत सभी पदमस्री महमानों का अभिवादन हो रहा है हमारे बीच में सभी परिवार के सदस्या यहां पर मौझूद है तोलक्या परिवार प्राउट फिल कर रहा है कि इतने सारे पदमस्री को संदमान करने का आज बगवान ने मौका दिया है और आज हम सभी का स्वागत कर रहे साथ साथ में हमारे सभी महमानगन यहां पर उपस्तित है उसका भी संदमान रदय से कर रहे यहां पर अभिवादन कर रहे है सभी का स्वागत कर रहे हमारे बीच में उपस्तित के चबड़कास दिवेदी जी उपस्तित में निवदन करता हूं आ गे आ जाए चबड़कास दिवेदी जी मैं अनुरोद करता हूं आदनिया गंशम का का धुलक्या जो मुमबई से पदार रहे जोरदात तालियों से अभिवादन करेंगे साथ दादा को भी निवेदन है साथ में जूडने के लिए साल पोदा और स्रीमत भगवत गिता से सनमान करते हुए वडिल मुरब्भी आदनिय धन्जी दादा आदनिय स्री घंशाम भाई जी अदनिय स्री साउजी भाई जी सभी का सनमान करते हुए कुपकुबाबार हमारे बीच में पदमस्री डॉक्टर विद्या बिंदू सिंग जी उपसित है मैं निवेदन करता हूँ आगे आजाए मैं माता जी फुली बा को निवेदन करता हूँ अदनिय स्री धर्मिष्टा आंटी को निवेदन करता हूँ और गवरी का की मंजु का की राधा का की जोरदार तालियों से अभिवादन करेंगे डॉक्टर इद्या बिंदू सिंग जी पदमस्री यहां पे संद्मानित हो रहा है साल पोधा और स्रीमत वगवत गिता से हम संद्मानित कर रहे हैं चोरदार तालियों से हम अभिवादन करेंगे सभी का नमस्कार सबीको आज का कार्यक्रम जब शुरू करने जा रहे है सभी का संद्मान करते हुए जितने 2022 में पदम एवाडी हमारे बीच में है ऐसी कोई घटना देखी हो और महसूस कर रहे हो आज पहली बार ऐसा हो रहा है कि 30 से जादा पदम एवाडी एक साथ स्टेज पर विराजमान हो सभी के लिए ताल्या बजाकर हम स्वागत करते हैं आज के कार्यक्रम में जिसका नाम रखा है दे जर्नी ओफ पदम एवाडी जिसमें हम आज उनकी लाइफ के बारे में उन्होंने क्या किया ये सुनने का आउसर हम सब को प्राप्त हुआ है तो मैं सभी पदम एवाडी का रिदेई से स्वागत करता हूँ आज के कार्यक्रम में यहां पदारे हुए पदम एवाडी के परिवार जनों का भी मैं स्वागत करता हूँ दूर दूर अलग-अलग जगाओं से कैसे तो 24 गंटे मुसाफिर करते हुए यहां पहुचे है मनिपूर से है, सिक्किम से है अलग-अलग जगाओं से यहां पोचने के लिए भी वो इतने आतूर थे कि ऐसा कोई प्रसंग उत्पत हुआ कि यहां एक साथ इखटा हो पाए मैं सभी मेहमानों का, हमारे वैल विशर का सभी संस्था हो जो सुरच से पदा रहे है और हमारे सभी मित्र का हर देख स्वागत करते हैं आज के कारिय क्रम में इस अउसर पर हम जब इखटा हुए है तब मैं एक बात बताना चाहता हूँ यह विचार इसलिए आया कि जब एक साल पूरा हो रहा हो जब पदमश्री, सवजी अंकल और यहां बिराजमान सभी पदमयवाडी को मिला तो क्यों न हम इखटा होए उनसे वारतलाब करे उनसे कुछ जान पाए और हमारे जैसे यंग्स्टर सब कुछ न कुछ उनसे ले पाए इसी कारण वर्ष हमने यह निर्णे लिया कि हम एक साथ एकटा हो पाए मैं सभी पदमयवाडी का वापिस हर दिक स्वागत करता हूँ और सुनने में ऐसा कोई आया नहीं है जब दो पदमश्री, तीन पदमश्री, पदमभुशन को इखटा करके उनके साथ वार्थालाब करेंगे आज मैं नरेश भाई को रिक्वेस्ट करूंगा कि आगे का कारियकराम शुरू करें अभार विजेश भाई आज का इस कारियकराम का विदीवद सरुवाद करते हुए दीप प्रागतिय से आज का कार्यकम की सूप सरुवात करेंगे मैं निवेदन करता हूँ परमादनिया सौजी का का गंश्यम का का और सभी महमान गनों से कि आज का दीप प्रागट्य विदी में जूड़ने के लिए परमादनिया दादा स्री सब अपने अपनी जगा पे हो जाए और मैं निवेदन करता हूँ आज के इस कार्यकम का दीप प्रागट्य विदी से सरुवात करने के लिए उसके बाद साथ में मैं अनुरोद करूँगा दीप प्रागट्य विदी के बाद हमारी कॉर्परेट प्रात्ना हम जोरदा तालियों से आज के दीप प्रागट्य विदी काम सुप सरुवात करेंगे आज का कार्यक्रम की हमारी कॉर्परेट प्रात्ना रोज सुबे दस बजे और दस बजे के बाद दस मिनिट के बाद हमारी जो प्रात्ना होती है इतनी शक्ति हमें देना दाता उसकी सरुवात करने के लिए हमारे देश विदेश में हमारी कमपनी में ये हमारी प्रातना हर एक जगा पे सुबह दस बजे और दस मिनिट में ये प्रातना होती है तो प्रातना के लिए निवेदन है हम सभी अपने जगा पे खड़े होंगे प्रात्ना करेंगे इतनी सक्ति हमें देना दाता मन का विश्वात कम दोर हो ना इतनी सक्ति हमें देना दाता मन का विश्वात कम दोर हो ना हम चले नेक रदे पे हमसे बूल कर दे कोई बूल बूला इतनी सक्ति हमें देना दाता मन का विश्वात कर दोर हो ना हम चले नेक रदे पे हमसे बूल कर दे कोई बूल बूला इतनी सक्ति हमें देना दाता मन का विश्वात कर दोर बूला दूर अग्यान के हम तेरे तू हमें ग्यान की रोशनी दे हर बुराएं से बचते रहे हम जितनी भी दे भनी जिन्दगी दे बैर हो ना किसी का किसी से भावना मन में बदले के बोला हम चले नेक रदे के हमसे बूल कर भी कोई बूल बोला इतनी शक्ती हमें देना गाला मन का विश्मास कर दोर बोला हम ना सोचे हमें क्या मिला है हम ये सोचे किया क्या है अर पर पूल खुशिया के बाटे सभी का सबका जीवन ही बन जाए मजबन लो अपनी करुणा का जलतू बहा के कर दे बावन हर इक मन का कोणा हम चले नेक रदे पे हमसे बूल करके कोई बूल हो ना इतनी शक्ती हमें देना दाता मन का विश्वास कंजोर हो ना कुपकुबाबार आज हमारे बीच सभी पद्म एवडी यहां पर उपसित है मैं अनुरोद करूँगा संखनाद से आदनिय गंशम काका आदनिय शरी सभी साथ में जुड़े पद्म एवडी महनु भाओ जो संखनाद से कार्यकम की सूप सरुवाद जिसको भी संखनाद आता है वो संखनाद से सरुवाद करेंगे और अपनी जगा पे खड़े हो जाएंगे और आज इस सुंदर वातावरण में संखनाद से आज का कार्यकम सूप सरुवाद हो रहा है जोरदा तालिया हो जाए बद्दा मेमन उने परमिननदी से एक वार जोरदा तालिया हो ने आज कोदा नी जगिया पर उबाताईने अभी वार जोरदा तालिया हो जाए फरी ती एक वार जोरदा तालिया हो जाए कुपकुबाबार मैं अनुरोद करता हूँ सभी हमारे पद्वा एवोडीज अपनी स्टेज के सामने जो बैठक है वहाँ पे अपना स्थान गरहन करे मैं अपने परिवार के सभी सदर्शों को निवेदन करता हूँ सभी एवोडीज मुरब्वी को अपने हातों से दादर से निचे उतारके अपना स्थान गरहन करवाए फिर से आज के इस पावन अवसर पर हरिकुष्ण परिवार एमव सभी धलक्या परिवार दजर्णी ओफ पद्मा एवोडीज तूथवाजन ट्वेंटिटीटू में सभी पदारे हमारे भारत भर से पदारे हुए सभी पद्मा एवोडीज एवम हमारे सभी आमंत्रित मेहमान गन सुरत सहर एवम समग्र गुजराज से सामाजिक संस्ता के सभी प्रतिनदियों का भी तहदिल से मैं स्वागत करता हूँ अभिवादन करता हूँ आज के इस पावन अवसर पर कारिकम जब आगे बढ़ रहा है तभी से हम लोग सभी एवोडीज को यहां पे सुनने के लिए आये है जो जो अपने जीवन में कुछ एचिव करके भारत सरकार ने पदमस्री से नवाजे है ऐसे हमारे भारत के डाइमन हमारे बीच में है आज के इस पूरे दिन में हम लोग ऐसी ऐसी अलग-अलग अलग छेत्रों से पदमस्री पुरसकार मिला है ऐसे महानुभावों को सुनने का आज अउसर प्राप्त हुआ है हम खुब धन्यक्ता के लागनी अनुभूति करते है कि आज ऐसे डाइनेमिक बक्तियों को सुनने का मोका हम सभी परिवार जनों को, सभी सुरतवासियों को और हमारे सभी महमान गन एवं पदारे सभी अतिति गन को मिलेगा तो मैं फिर से आपका सभी का स्वागत करता हूँ अभिवादन करता हूँ और आगे का कार्यक्रम आगे बढ़ाने के लिए मैं ब्रिजेस भाई से निवेदन करता हूँ थैंक यू आज के प्रोग्राम की शरुवात इस तरीके से हम करेंगे कि जो काम सौजी भाई दुलक्या ने पानी के लिए किया है जिनको पानी के लिए पद्मश्री से पुरशकार दिया गया है उसकी डॉक्यूमेंटरी हम पाँच मिनिट के लिए देखेंगे और उसके बाद एक कार्यक्रम हमने यूएस में किया था उसका वीडियो मैं दिखाऊंगा और फिर साजी अंकल स्टेज पे आके संबोधित करेंगे तो हम पहले पानी में जो काम हुआ है उसकी डॉक्यूमेंटरी हम देखेंगे इस डॉम के अंदर जो ये बारिश की आस में जिरो हाथ ये बादलों के अंदे तक्तकी लगाने आथ ये जल्प लिए परस्पी देखेंगे अब ये पिज़रे देखेंगे अब ना सीथे का दंश है अब ना इंतजार के पल है अब तो गाउं में ही खुशाली का जल जल संग्रहन की सबसे बहतर मिसाल है सरोबर साब जी ढोलकिया इस बारे में काफी सालों से सोच रहे थे सरोबर ना केवल जल संचयन में मददगार है बलकि वाटर हार्वेस्टिंग से भूमिकत जल स्तर में व्रिद्धी भी करती है साब जी की यही वो बुनियादी समझती जिसने उन्हें दुधाला के सरोबर निर्मान का रास्ता दिखाया अपने भारत का बला करने का है तो गाउं का बला करना पड़ेगा और गाउं का बला करना है तो गाउं को पानी देना पड़ेगा वोई जो मत सब्सुरी बप्सुरी नहीं दो चलेगा पैसा नहीं दो तो चलेगा कोई सीज उसको जरूरत नहीं है उसको पानी दो और अपने आप वो कैपेबल है और कैपेबल भारत को करेगा दो सो एकड में बना पंच गंगा सरोवर असल में पाँच सरोवरों का समूह है इसके निर्मान में पूरी उर्जा के साथ साब जी कूद पड़े साब जी को स्वयम मजदूरों सा कारे करते देखकर लोग अचरज में थे स्वयम प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने सौराष्टर के लाठी और अकाला गाओं में निर्मित हरी कृष्ण सरोवर का वर्ष 2017 में उद्घाटन किया और साब जी के बेमिसाल प्रयास की प्रशंसा किया अपने गाउवालों की तक्रीव दूर करने से शुरू हुआ सरोवर निर्मान का कारे अब काफी आगे बढ़ चुका है इसके तहट साब जी के मार्ग दर्शन में धोलकिया फाउंडेशन गुजरात और देश के विभिन शेत्रों में वर्ष 2021 तार 75 सरोवरों का निर्मान कर चुकी है इसके अलावा सिचाई के लिए कई तालाब और चेक डैम का भी निर्मान गुजरात के विभिन शेत्रों में साबजी कर चुके हैं सरोवरों में 700 करोड लीटर जल संचयन से 2 लाख किसानों को लाब पौचा है कम से कम दो फसल लेते हैं और एडवांस में पानी होता है बारिस के पेले उन फसल डाल डेते है बारिस का वातावरन आता है तो फसल ग्रोवना तालू हो जाता है लोग भी दीज डालते है तो इज़े तो ग्रोवना तालू जाता है अब बारिश कम बारिश होती है तो भी फसल होती है जो कि गाउन लेवल उपर आया वो कुवा है बोर है उसमें से पानी निकाल सकते हैं शिरी सब्जी भाई दन्जी भाई धोलकिया समाज सेवा साब जी धोलकिया के पर्यावर और समाज सेवा के निस्वार्थ कारे को भारत सरकार ने भी सरा है उनके अभूतपूर्व योगदान के लिए साब जी भाई धोलकिया को पदमश्री से सम्मानित गया गया अभी तो मेरे को काम करना थी यह जान देगा तो उसको मालूम है तो हमने ऐसा ही मेरा तो शॉबाव रहा है कि उसने पदमश्री दिया मेरी जिम्मेदारी बड़ा दिया अभी तो मेरे को काम करना थी है संद्मान मतलब रिस्पॉंसिबिलिटी थी है हलो शंद्मान लेके देखना नहीं थी है लेकिन ये काम तो मेरे को पूरा करने की मदद करही ऐसा मन मन संकल पर करके तुभे फिर से उठता हूँ और एक नहीं सुबा और पेरना देती है और उज़ा देती है ऐसे सब्कार रहता है जै स्री कृष्णा जै सी जल कृष्णा खुबसूरती से जो काम हुआ है वो प्रस्तुत करने का मौका आज मिला और आनन से मैं कहना चाहता हूँ कि इसी जगा दुदाला में जहां धंजी ददा, फुलीबा और सभी चारो भाईयों का जन्मस्तल है और वही का हमने आयोजन कल किया है जहां पे हम सभी कल वहां पे रूबरू देखेंगे जो काम पानी का हुआ है ये डॉक्यूमेंटरी दिखाते हुए मुझे एक बात याद आ रही है कि वर्ड में जब पानी की बात चल रही हो और यूनाइटेड नेशन यूएस में जब पुरा वर्ड वाटर कॉन्फरेंस कर रहा हो तब हमने सवजी अंकल को पुछा कि मुझे ऐसा लग रहा है कि इंडिया को हम री प्रेजेंट कर सकते हैं जो पानी का काम हुआ है क्या अपलाई करें उन्होंने कैशूली ही बोल दिया ठीक है अपने देख लेते हैं जो उनको वर्ल्ड वाटर कॉन्फरेंस हो रहा है और वहां अगर मौका मिलता है तो बढ़िया बात है हमने अपलाई किया और पता चला कि पूरे विश्व में 728 ओर्गनाजेशन को स्पेशल अग्रिडियेशन दिया गया कि आप आके एटेंड कर सकते हैं उसमें इंडिया में 29 थी और दुलक्या फाउंडेशन जो साउजी अंकल ने काम किया है उनमें से एक थी हमारे लिए बहुत प्राउड की बात की कि हम युनाइटेड नेशन में रिप्रेजेंट कर पा है जो हमने पानी का काम किया है उसी दर्मियान साउजी अंकल गंशाम अंकल मेरे पापा तुलसी भाई और हिमद भाई ने सोचा कि क्यों न हम हमारे जो कस्टमर्स है हमारे जो माइनर्स है जिनसे हम डाइमंड रफ लाते है या पे पॉलिश करते है और कस्टमर्स को बेचते सभी को इखटा करके हम युन में एक ऐसा आयोजन करें कि जहां पे हम बता पाए कि क्या काम हो रहा है डाइमंड की वज़े से जादा बात तो सौजी अंकल बताएंगे लेकिन वाँ पे जो हमने इवेंट किया उसका क्लिब मैं बताना चाहूंगा युएन गाला डिनर रखके हमने वाँ पे भी ऐसे सन्मान किये जो सौजी अंकल जादा बात करेंगे हमारे स्टेक होल्डर्स जो माइनर्स है कस्टमर् सबी बात सौजी अंकल बताएंगे लेकिन इवेंट की ग्लीम्स हम याँ देखेंगे I welcome each and everyone of you on behalf of Dholakya Foundation which is the philanthropic arm of Hare Krishna experts Our foundation was started in 1996 with a strong commitment to sustain development In India only 29 organizations were there and the whole family was really proud that we are one of them And so I'm very very thankful for Hare Krishna and the partnership we have with them Ganshambay Dalakya managing director of Hare Krishna exports who has implemented water conservation And our slogan was so good learning man is earning man so we each other always we learn So here we are going to launch the first annual sustainability report since we are all gathered here So at this point in time we shall now be proceeding to the inauguration of lakes As Shoes Oh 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 झाल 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 झा मैं इंट्रीशन की हिस्ट्री में ऐसा कोई आयोजन पेली बार नियॉर्क में करने का मौका मिला और ये उपोर्चुनिटी लेने से भी हमें बहुत प्राउड फिल कर रहे थे खुबको बाबार मैं अनुरोद करता हूँ परमादनिया पदमस्री सवजी भाई धोलक्या जी को आज के इस पावन अउसर पर सब्दों से स्वागत करे और सभी का अभिवादन करे और प्रासंगी के उद्बोधन के लिए हम जोड़ात तालियों से अभिवादन करेंगे गुड़ मॉर्निंग आज की सुभे हमारी इस्ट्री में तो ऐसी सुभे आज तक देखी नहीं है ऐसी सुभे में आप सब का स्वागत है पाके में हम लोग बहुत लखी है बहुत खुस है यह जो पदमस्री ने हमारा निमंत्रन स्विकार कर इधर हमारी गरीमा बढ़ाई ह है और उसका फैमिली का भी स्वागत है में हम लोग तो मेरे को तो आप लोग जो बाकी के है वो सब सुनते है लेकिन हम आज अपने साथ आए जो मक्षद हमारा था वो सभी पदमस्री को सुनेंगे उसको क्वेस्टन भी करेंगे यह स्टेज खुला रखेंगे एनी क्वेस् के पास काफी सारा जवाब है हम लोग पूछ सकते हैं और बहुत बढ़ी अपोग्राम आज पूरा दीन करेंगे हमारे पास इनफ समय है अपनी मन की बात कहने के लिए और सुनने के लिए बहुत लखी हम लोग इसलिए है यह दोलक्या परिवार या तो हरी कृष्ण ग्रू अमेरिका में जो करने का था वो इसका इंपोर्टेड इसलिए में बता रहा हूं कि वहां पे अमारी डायमन इंड़स्टी में कभी 200 साल में किसी ने पदमस्री लिया ऐसा बना नहीं है तो इंड़स्टी के लिए बहुत प्रावड था 200 साल में कि आजमिन खाली बिजनस करत और तो कुछ करता नहीं है बिजनस तो सब पेट तो सब लोग भरते हैं किसी का पेट भरते है तब ही जो हमारा पेट भराता है वो किसी को पता नहीं चलता कि किसा पेट होता है इसलिए शोशा के बैई ट्रेड को सस्टेनेंबल यह इंग्लिश बाशाइब कोई हम समझते नह जाने वाला था कि वर्ड वाटर कॉंफरेंस हो रही है इसमें हम पार्टिसिपेशन करें फॉम भरें तो कर तू बहुत बड़ी बात वही हुई कि यह लोग ने अपने को इंप्रूर निबंद्रन दिया और वहां 22 तरिक 23 और 24 तरिक का वर्ड वाटर कॉंफरेंस होने वाला था 22 तरिक को मैं जाने वाला था पूरा फैमेली चला गया था मैं आपको बात करता हूं भगवान कुद्रत नेचर के से सपोर्ट करता है काफी लोगों मेरों को कल पूछ रहा था तो मैंने बला मैं कल बताऊंगा मैं तो अमेरिका जाने वाला था कि अमेरिका का पूरा कार्यकम बन गया था उनाइटेड नेशन में जाना उनाइटेड नेशन मतलब सब सुनना एक का बहुत बड़ी बात होती है 200 देश के लोग वाटर कॉंफरेंस में वाटर के मिनिस्टर आने वाले थे और 200 सेक्रेटरी थे और साड़ी साथ सो हमारी जैसी संस्थाए थी उसमें हमको निमंत्रण था और वहां को मेर को तीन मिनिट बोलने का मौका था तो विजेश ने बोला कि इसके आगे 19 तरीक को अम पुरा अपने ट्रेड के लिए एक फंक संग करें तो विजेश से बड़ा हमारा बड़ा भीया है उ और विजेश दे तिनों ने नकी किया कि हम हमारा ट्रेड को बताए कि हम दुनिया पूरी सस्टेनेबिलिटी सस्टेनेबिलिटी उपर इंड़स्ट्री को काफी फोर्स कर रही है और लोग दिखा भी रहे कर भी रहे लेकिन इंड़स्ट्री में जरूरत है इसलिए कर रहे ह नहीं कि ये अंदर से तो हमने बोला sustainability उसने बताया sustainability मैंने बोला क्या होती है तो कि ये ये सब rules follow करे इससे तो काफी जादा rules हम लोग follow already कर रहे हैं वो लोग ने बोला हम present करते हैं पूरी दुनिया को ये दिखाया कि sustainability क्या होती है हमारी responsibility क्या है जैसा मैंने बता है पदमस्री मिला मतलब अपने को एक और responsibility दीए भारत में लोग कम नहीं है पदमस्री क्यों इतना ही कम को मिलता है और जो पदमस्री मिलने के बाद जो आदमीन ठाम ले तो भारत का भविश्य तो बदल सकता है आदमीन बैठ जाए पदमस्री लेके तो वो पाप हुआ हलो सबसे बड़ा पाप जो आपको पोस्ट मिल गए और पोस्ट मिलने के बाद आपने कुछ नहीं किया नकरा ओफिस में खमन खाया नास्ता किया उसका फी देना पड़ेगा जैसे हम उनको पद मिल गया पैसा मिल गया प्रतिष्टा मिल गई शरीर मिल गया दूना किया सबसे बड़ा द्रेश द्रोही तो वही है जिसके पास सब कुसे और कुछ नहीं करते तो हमारे से ही हो सकता है पदमस्री मिलने के बाद में मेरी स्टोरी बता हूँ तो काफी प्रॉब्लम सौल हो गया जो मेरे को दिक्कते आती थी भारत सरकार ने सनमान किया तो स इसका मतलब है कि अभी तू काम कर खाली सनमान मतले अच्छी अच्छी बात मत कर क्योंकि तेरे को फ्रीडम दिया सरकार ने फ्रीडम दिया कुद्रत ने पैसा दिया कुद्रत ने अभी तू काम कर जन्म ही काम करने के लिए मिला है बागी तो सब बाई प्रॉडक है तो हमन कि हम क्या कर नहीं कि हमारी पबली भगवान ने हमको इनफ दे दिया है यह सब बता वे तो फंक संग बड़ा सा बड़ा कि दू बोलो करो ओके तो सब लोग शले गए थे लाष्ट में में जाने वाला था अट्रा टारी नाइट को दिल्ली मेरा एक प्रोग्राम था अपने यह संदीप महेश्वरी से के साथ तो संदीप महेश्वरी भी मैं दस साल से मिलना चाहता था संदीप मरी भी कहां जाता नहीं है सर वो उसने मेरे को बुलाया तो मैंने यह मिस नहीं करने कि वहां गये दिल्ली में प्रोग्राम किया रात को मेरी ट्रेंड पकड़ने की थी और गर पे कोई नहीं था, भगवान क्या काम करता है, भगवान कैसा काम करता है, कि दादा का हाट का प्रॉबलम है, तो चेक अप कर अधरविश्टा एक थी, दादा ने भी ऐसा सोचा, मेरा फादर की मैं ये पांस साल से मैं सरौर का काम कर रहा हूं, मदर और फादर पांस साल से आप लोग बिलीव नहीं कर पाएंगे P.E.A. की तरह काम कर रहा है P.E.A. की तरह मजर फाजर अपना P.E.A. बनके काम कर रहा है तभी ये सरोवर हो रहा है अपना मजर फाजर क्या करता है विरोधी करता है बेटा कहां से करे यह मेरा मदर फाज़ा पीए जैसे काम करता है जितना में बता के आया पुरा वीक में वो फॉलॉप लेता है और पीए की तरह काम करता है तभी यह होता है में भगवान कैसे काम करता है नेचर अपना कैसे काम करता है वो बताने जा रहा हो तो दस बजे मेरे को हम डिनर ले रह 84 की एज में चलता है और अभी अभी रिसंडली हम लोग काशी जा क्या है काशी में नरेंद्र भाई ने काशी मंदीर बना दिया गंगा से सिद्धा 75 दादर और में और फाधर बाजू में वो मंदीर है मालूमें वो सम्षान है तो हम लोग दादर सड़ते थे मदर्थी फाध दादर थे मेरा खंबा पकड़ा था तुलशी भाई मेरी वाईप और पांच और द्रव्य हम पांस थे वो ली दुलेटी में हम लोग गए थे दादर को दादरा सट्टे सट्टे फाधर थोड़ा हाप गए मैंने बोला ठक गये क्या कि नहीं पर दादर इतना कठीन है तो मै यह क्या है तो वहाँ पे 24 कलाग काशी विश्वनात के मंदिर के बाजू में सम्शान है वहाँ सब लोग 24 कलाग 20 लाज 24 बाई सेवन जलती है वहाँ पे काफी सालों का वेटिंग है हम दादा स्टोरी कर रहे थे तो बोले के यह क्या है लाज सब लोग इधर जलाने आते है तो कि यह से जलाने आएंगे इसका मौक्स नहीं होगा इधर मरे तो मौक्स होता है हम यह से हसते थे और दादर सड़ते थे यह हाट का प्रॉबलम था हमको कोई पता नहीं था उमर है इसलिए फिर भी हम काशी विश्वनात के मंदिर गए यह आठ दिन पेले की बात है 15 दि दर्मिष्टा को बोला का सनीवार है सलम होस्पिटल जाते क्यूं वैसे तो तीन-चार महीने से वह हाट का प्रॉबलम था लेकिन तीन-चार महीने से वह समझ रहा था कि मेरी एज की वज़े से मेरे को हाफ सड़ रहा है इसलिए किसी ने बताया नहीं थोड़ा दुखता है तो हाड़ वर्क बहुत करता है हाड़ वर्क करता है लिए उसको फिलिंग आया कि हाड़ वर्क के वज़े से ये साती में बादी दुखता होगा ये उमर में यही होगा ने किसी को बताया नहीं लेकिन बंबै सब लोग चले गये थे तो धर्मिष्टा को बोला आज प्री है उसको काफी बोला यह बगवान क्या काम कर रहा है वो गई नी धर्मिष्टा वरना जाती लेकिन उसका मगद दिवंग में क्या आया आई डॉन्डो मैंने भी नी पुछा वो गई क्यों नी लेकिन नहीं गई तो दादा ने पुछाल चाल धर्मिष्टा धर्मिष्टा को सब बॉंबाइ की ऑस्पिटल की सब की पता है क्योंके घंशम भाई की एक हाट का उप्रेशन किया था वो पता था शिद्धा ही अम्वानी में लेके गए डॉक्टर का फोन आया कि हाट का प्रॉब्लम है सुभे में एंजोग्राफी करके पता चलेगा और एंजोग्राफी में सब तीम रेडी रखनी पड़ती है एटीफाई की एज है बाइपास भी करना पड़े या तो स्प्रिंग से सला जाए या तो कोई भी हास्सा हो सकता है तो मैंने बोला आठ आठ दिन के बाद हो सकता है क्योंकि मैं अमेरिका का मेरा अपोग्राम है के नाय इसमें में करेंगे मैं सिधा फ्लाइट पकड़के बंबे आया वो लोग सब फंक्षंग दूसरे दिन फंक्षंग था सुबह आया एंजोग्राफी किया तो 90% में नली थी 90% ब्लॉक थी और फादर कैसे कासी विश्वनात के तैपन तोतेर पगतिया सड़ा पता नहीं है लेकिन एक भ आज चार दिन हुआ और आज सोथे दिन स्प्रिंग डाल के इधर आये हैं यह इसका स्टैमीना है तो यह कौन प्लान करता है कुद्रत प्लान करता है मैं कुद्रत के ऊपर क्यों सोड़ रहा हूं मैं सबसे बड़ी बात बताओं कुद्रत के ऊपर सोड़ा कुद्रत क्या है भाई हमारा तो यह पूरा पोग्राम बन सुका था बनने वाला था उनाइटेड नेशन का फंक्संग था मेरे को दूइदा थी कि मैं घर पे जाओ याज आउ मैं जाऊंगा कि मैं कैंदू डॉक्टर तो हूँ नहीं मेरे से अच्छी डॉक्टर तो सर्विश दे रहे है मेरे को रुखना चाहिए नहीं रुखना चाहिए प्याल आइए था पारा फैमैली चले गए थे फैमीली से में घंशम्भाइ भै तो मेरे को जाने नहीं दे देते आप जाओ तुल्शी भै होता तो बोले आप जाओ लेकिन वह तो चले गए थे तो यह मैं अपने आपको पक्षपात कुरुपा यह मानता हूँ कि यह सनमान तो मिलता रहेगा युनाइटेज नेशन में प्रोग्राम तो होता रहेगा इससे बढ़िया प्रोग्राम करेगे लेकिन मेरे को यह सनमान देने में 45 साल की जरनी में बिजनेस में फाधर ने इतना फाधर को मेरे को सपोट करना चाहिए इसके बदले उसने जो support किया था, वो support और इसने जो पद्मस्री के लिए मेनद किया था, वो सब चीज का कुद्रत ने मेरे को सांस दिया कि ओपरेशन में ले जाते थे तभी भी में प्रेजन था लाया तभी भी में प्रेजन था इसको मैं पक्षपात कुपा मानता हूँ यह मेरे पक्षपात कुपा है भगवान की मैं इसलिए काफी बार बोलता हूँ तो भगवान मैंने देखा नहीं है, भगवान अपना काम करता है, यह प्लान किस ने किया, तो भगवान ने किया, हम तो मात्रन निमी थे, हम नेचर का काम करें, हम कुद्रत का काम करें, हम राष्ट का काम करें, लोगों का काम करें, लोग हमारा काम करना चालू कर देंगे, ज बादर आज भी चल के स्टेज पे भी आया, डॉक्टर बोलते थे, तो घंशामभाय के भी ट्रावेलिंग तो नहीं करना चाहिए, रात को डॉक्टर को फोन लगा नहीं, यह भी मेरा लग, वरना वो तो मना ही बोलते है, मैंने बोला देव दाएगा, देखा जाएगा, दाद बहुत अपनी स्रद्धा, अपना मनोबर, अपनी मकमता बढ़ेगी, यह बात सुनके फादर होगे, तो यह मेरा जो फादर का इतना मेनत किया था, और इतना रून सुकाने का कुद्रत ने मेरे को मौका दिया, यह मेरी भाग्य की बात है, कि मैं वहाँ पे प्रेज़न था, मैंने फादर की नजर में देखा है, इसका जो करूना था, आसिरवात का, जो उसकी लागनी का, जो मैंने अपनी आख से देखा है, उसकी आख में से कितना प्रेम का, कितनी खुशी का, कितना बारिश हो रहा था, इसका कोई मुकाबला नहीं हो सकता, इतनी करून था, इतना प्रेम बरा था, कि मैं वहां पे खड़ा था, और बोला, तुने अमेरिका का प्रोग्राम कैंसल किया, और इसने डाटा धर्विश्टा को आज मैंने नहीं बताया होता, तो लोग अमेरिका जाता, मैं क्यों रसनीवार को मैंने क्यों बताया कि मेरे को हॉस्पिटल जाना है, तीन मेने से तो बताता नहीं था, आज बताया, ये कुद्रत का अपना काम करता है, अपना कुद्रत जभी काम करता है, किसी की मजाल नहीं है, हमारा बाल बाका कर सके, ये भगवान की कृपा है, हम भगवान का काम करें, नेचर का काम करें, यही पुजा है, यही कर्म है, य यह स्वर्ग है दुनिया में काहँ भी स्वर्ग नहीं होगा यह हमारा परिवार में जो आज है वो स्वर्ग है इससे बेटर स्वर्ग हो ही नहीं सकता क्योंकि सभी का सपोर्ट ऐसा ही सब लोग अपने लिए सोच रहे हैं इतना बढ़िया मैं नहीं हूँ तो भी बिजनस किया विडियो कॉंफरेंस से किया मैंने बताया कि मैं आपना या इसके लिए स्वारी लेकिन मेरी बात सुनेंगे तो आप भी बोलेंगे आप नहीं आया राइव उस ने खुद ने बोला आप नहीं आया वही राइट है आपको जो करना चाहिंए औआ अपने किया और फेमि क्या होती है 85 की एज है अमेरिका में तो फादर को सिधा एंबिलुस में लाकर बेद देते हैं मैं साम को आता हूँ फादर है तो है नकर लास लेने आता है इदे तो इतनी कोई लागनी नहीं है तो अमेरिका में भी एक मैसेश गया कि बिजनेसमें को पानी के सामाजी के राष वो लोग तो हमें तो चार भाई है, सब ही भाई हो तो गए थे, तो ये लोग मेरे को वडिल समझ रहा है, कंशाम भाई को second generation समझ रहा है, तो बोले आपने second generation को तियार कैसे किया, आप ये training कहां दी, मैंने बोला भाई मैंने कुछ training बेनी नहीं दी, second generation को हमने present मतले में साथ म एपने बेटे को कोई भी काम में साथ में रखो वो अपने झेसाई होगा अपना ही विचार अपने आप सला जायेगा हम बाप बेटे साथ में नहीं रेते हैं यह जनरेशन शबशे बढ़ा कशनप के एब तो विजेश और में और घंशय चाहिए छोप ए पैसा भी बोल सकते हैं आप अकेले कर लो है आप urityam को क्यों बिजनेस कर आप तो बिजनेस करतें दूँकंते हैं उसको, रोकडे हैं तोनी इन भी किया रिख विजन करेगा वह सपना देखेगा तब हमारी आनेवाली पेड़ी के लिए भविस बनेगा पारत के लिए भविस बनेगा हमारे परिवार को हमको साथ में रखना चोहिए और साथ में एसंवेरा मिरे शाद मेरे साथ रहता हαι जोटे Martinis भाई का बेटा है काफिसी मैंने एक भी बार सला देने की ज़रूरत नई पड़ी है और क्यों बहुत है cuestión medley रखा मेरे साथ प्ये होता तो सीखता नरेस्ट मैंने साथ में रखांद तो मैंने सलता है इधर देखो तो चाहिज चाहिए इधर देखो तो को अववेस्ता है जबी देखतू मैं देखता हूँ वहाँ उसको पता चल जाता है क्यों के साथ में रखा और कोई miracle नहीं है कोई कोई ट्रेनिंग नहीं है कोई फिलोसोफी नहीं वैँ साथ में रखो तो हम लोग 40 साल से 45 साल से मेरी शादी हुई है और 40 साल दो दिन पेले गया मैं और तुलशी भाई एक ही दिन में शादी हुई थी और 40 साल से हम साथ में है तुलशी भाई की भाई और मेरी भाई ने कभी मैं मैं तू तू भी नहीं किया मैं मैं तू तू भी नहीं किया है 40 साल में 40 साल में जो य अरोज रामायन होती, कई कई होती तो मैं क्या करता भई, रामराज है इधर कई कई नहीं है, इसलिए हो पाया, वैसा ही मैं तो पूरा पैसा कर रहा हूँ, आज तक एक भी भाई ने मेरा हिश्याब नहीं देखा है, आप कितना डोनेशन करते हैं, कहां पैसे जाते हैं, कोई कभी इश्याब नहीं देखते हैं, खाली लिख लेते हैं, खर्चे में कितना गया, कभी दिप में नहीं गया, कै पैसा कहां गया है, यह बड़ा यह विस्वास है, यह मेरा जीव इस से सलता है, को जो विस्वास है, यह गंपनी, यह परिवार, unconditional, तारिफ को मेरी होती है, इ होती है सुटा मूटा सलाह देती है लेकिन जभी रिजल्ट आता है तो और कर और कर और कर एक दूसरी रहश्य की बात बता दू हमारे माबाप से हमारा गेव क्यों है जनरेशन गेव क्यों है दूसरी एक वजा है हमारे माबाप को हम बिलियनर हो जाते हैं ने सर इस आप नहीं मापाप नहीं बताते ममई पपा को आपके पास पैसा है हो नहीं बतातें तो ममई पतवा कर अभी कर कर यह वज़ा है माबाप किसी को अभी तक किसी को नहीं बताया कि मेरे बैटे के पास इतना पैसा है इसा नहीं है कोई वाइप भी कभी नहीं बताएगी किसी को हम वाइप से सेर नहीं करता ममी पपा से सेर नहीं करते हम क्या है हमारे पास क्या है उसको साथ में नह दो हमाते हैं इधर प्रम परिवार का प्रायम शमाज का प्रेंट राष्ट का प्रेंख यह जीने का मकसद है यह एनर्जी यह नेचर काम करते हैं तो मैंने काफी बार भगवान को नहीं देखा लेकिन भगवान का अनुभव किया है जरूर कि हमारा काम भगवान कर रहे है आप विश्वास के साथ जो आपको मिला है टेटरस जो पोजिशन है जो समझ है नेचर को देते रहो नेचर आपको देने में कोई कमी नहीं कि ये ही मेरी बात बताने के लिए मैं स्वागत प्रवस्ण के बीच में यापका स्वागत रदे से करता हूँ और एक खटण अच्छी ठी इसलिए में को सेर जोगी हों जादातर का 85 की age में मेरे को 60 साल में age में पदमस्री मिला, लेकिन वो जिन्दा था ये मेरे लिए पदमस्री था, पदमस्री तो कितना ही मिलता, लेकिन में ने जो सेवा किया, मदर भाधर ने देखा नहीं होता, तो मेरी सेवा का कोई मिनिंग नहीं होता, अभी मेरा भगवान ने देख लिया है, यही मेरे को खुशी है, इसलिए मैं पक्षपात कुपा सब्द यूज करता हूँ, मैं चाहता हूँ, जिसको जिसको भी पदमस्री मिला है, जो लोग इसका संकल पर लेके अपने जीवन की ज परनी चालू करेंगे, तो आप सब लोग कैपेबल है, आपके पास तो काफी तक है, हम तो साइट के हो गए, मेरे तो शालीस ही बचा है, लेकिन वो पदमस्री वाला यंग्स्टर का समिर का बेठा है, खड़ा हूँ, वो बतिस साल में पदमस्री मिला है, यंग्स्टर पद यह विजन है एक लिडर का, यह विजन है एक आइडिया, एक राष्ट को आगे ले जहने का, सल नहीं सकते, तभी ओके, तो भी दिया तो दिया भाई, लेकिन पदमस्री दिया, तो बाद में वो यंग्स्टे, जभी काम करते थे, तभी पदमस्री देना चाहिए, वो रात यह विजन है करके भारत का भविष्ट बदलेगा, एक लिडर हमको मिला है, वो लिडर ने हमको रिस्पॉंसिबिलिटी दे है, हम गोर जम के काम करें, कोई भी स्वारत वगर निखालस्ता से काम करेंगे, कोई भी स्वारत वगर अपना नसीब चेंज करके भगवान हमारा नसिब में जो चाहिए वो लिख देंगे क्योंकि नेचर को जरूरत है उनाइटेड नेशन आज सिंता कर रही है विस्व में पानी का सबसे बड़ा प्रॉब्लम आने वाला है यह मीडिया कर रही है यह कर रही है यह तो सब देख रहे हैं आल्रेडी हम पांस साल चे कर रहे है इसलिए हम बोलते हैं का I am the best I can do it God is always with me I am the winner और today is my new day के आज भुल जाओ forgetting कल से काम करना चालू करो हम सब लोग बेश्ट है हम सब लोग कर सकते हैं और सब को यह भगवान ताकात दे सब को संकल्प दे और सब को यह मेसेज जाए यही हमारी आज का पोग्राम की में है तु है इसलिए यह पोग्राम तीश पदमसरी को सुनने का और उसमें से हम पैर आज के साथ लबसकार के साथ आप सब का स्वाड़ित करता हूं थैंकि कुप कुवाबार पदमसरी सुझी बाई को एक जोर्दा तालियों से अभिवादन करेंगे प्रासंगीक उद्बोधन एवं सब्दो से स्वाधत करते हुए परमादनिया स्री सवजी बाई मैं आज के इस पावन अवसर पर मुंबई से पधारे हमारे सवजी बाई के छोटे भाई परमादनिया स्री गंचाम बाई से निवेदन करता हूं कि आज के इस पावन अवसर पर सब्दों से स्वागत करें एवं प्रासंगी उद्बोधन करें परम आधनिया स्री गंशाम भाई दोलग क्या जी जोरदार तालियों से स्वागत करते हैं, अभिवादन करते हैं, मैं निवेदन करता हूँ आधनिया गंशाम भाई जी कुछ त और एक बार जोर से सबी को मालूम बढ़ जाए सूरत में कि दर कुछ फंग संग हो रहा है, गुड मॉर्णिंग मेरा कहने का है कि तीन बार में हम जोर से हवाज आते हैं, जैसे सवाजी भाई ने बोला फर्स टाइम में वैसे हवाज आ जाए, ऐसा हम क्या करें हम तो सभी यंग है, पर हरी कृष्णा ग्रूप में आये हुए हमारे सभी पुरे इंडिया के पदमस्री, शायद ऐसा पहली मेरे से जाजा तो आप लोग को हमको सुनने का है, कि आपने अलग-अलग सब्जेक में ऐसा क्या काम किया के गवर्मेंट में करीबन सेवंटी साल हुआ, आजाद हुआ इंडिया, उसमें से 3,600 अभी तक पदमस्री मिला हुआ है, राइट, गगजी भाई, जहां तक मैंने स तुना हुआ है, 3,600 अभी तो आप 30 अभी तो आप तीस लोग इधर है, तो अलग-अलग सेत्र में आपने जो काम किया हुआ हमको सुनने का है, जानने का है, सवजी भाई ने करीबन दो महिना पहले बताये थे, कि यह टाइब का प्लान करें तो आप ओ दो दीन बंबे का कि उसका जीवन में कैसे सफलता मिला, वो सुनने का है, सवजी भाई ने फैमिली के बारे में तो बहुत बात किया, और हम सभी आप पदमसी सोड़के तो सभी बाकी का लोग तो जो भी काम जो कर रहे है, वो खुद के लिए काम कर रहे है, लेकिन आप सभी लोग ने देश क के लिए समाज के लिए काम किया हुआ है, तो ज़्याजा तो आप लोग को सुनने का है, लेकिन मेरे को एक चीज मालूम पढ़ रहा है, कि जो आपने किया होगा, वो चीज आपको पसंद होगा, मैं यह मानता हूँ, कि जो हमको पसंद है, वो हम चीज करते हैं, तो वहाँ पे रिजल्ट आता है, और पसंद नहीं है, तो रिजल्ट नहीं आता है, और लाइफ में मजा नहीं आता है, क्योंकि सबसे बड़ा जो है लाइफ में जर्नी है, रिजल्ट तो जो भी है, उससे ज्यादा जो समय जाता है, वो जर्नी में आप आनन्द करते हैं, कि परेशान होते हैं कि endощoy करते हैं भती जा को our company में भी बाकी सभी को भी बोलते हैं, मैं by business हैं विजनेस का विचारों भार मेरे मन में आते रहेंगे साब जी भाइ भी सोचेली जाधा काम करते हैं उसके मा काम करते थे एक मुश्य आहेंगे हमारे स्टाप को भी मैं बोलता हूं या तो आपकी पसंद्गी का कमपनी ढूंड लो नहीं तो जो कमपनी मिला है उसको पसंद कर लो उसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है बती जागा को बेटे को सबको बोलते है शादी हो गया है तो अभी जो भी बीबी मिली है कच्छा बनावे या पका बनावे उसको पसंद कर लो और शादी जो बागी है को पसंद कर ढूंड लो नहीं तो जीने में मजा नहीं है बाजू वाले तो विक में पंदरा दिन में एक बार खाना आएगा अरो तो आपकी बीबी बनाने वाली है तो उसकी थोड़ी प्रशंचा जैसे साउज जी भाई ने फैमिली के बारे में बोला अच्छा बुरा जो भी है प्रशंचा करेंगे नो तो और ज्यादा उसको करने की इच्छा और होगी कि जो कर रहे उसमें और कैसे ज्यादा करें अभी बात किया कि हरी कृष्णा ग्रूप तो हरी हम चार वाई तो है बेटा भी है और उससे अच्छा हमारी जो नवजा लोग की जो टीम है हरी कृष्णा ग्रूप में जो जुड़े हुए टीम है वो इतनी भावना से हमारे साथ काम करिए कि हम और अभीस में है या नहीं है वो दिल से अमारे साथ जुटे हुए यह नहीं बोल रहें कि यह लोग हम कंपनी में काम करें यह कंपनी हमारी है यह जबी हमारी कंपनी में लोगों में भावना है तभी आज हमारा हरी कृष्ण ग्रूप का पंद्राजर करड़ का जो टरन ओवर और जुल्डी का भी जो काम है हमारे जैसी बहुत सारी कंपनी है पर हरी कृष्ण में जो अलग-अलग employee के बारे में जो हमने काम किया हुआ है वो आज भी पूरे world में नौन लेते हैं कि ऐसा employee के लिए करने वाले बहुत कम-कमनी है और जो हमने किया उसके पीछे भी होई है सवजी भाई, इमत भाई, तुलसी भाई बहुत साल तक उसने फैक्टरी में काम किया हुआ है तो जो employee की परिस्टिति है उसने जाना हुआ है कि employee की क्या परिस्टिति है तो always उसके पर उसके positive-ness ज्यादा रहती है उस पर नमन उसको ज्यादा facility देने का उसके मन में रहते है और हम जैसे हर बार always हमारा learning man is earning man सभी से कोई ने कोई चीज सिखते आते और जो सिखा हो तुरंत next day company में implement करते है फैमिली में implement करते हैं कि जो चीज अच्छी लगी है उसके लिए फिर weight नहीं करते हैं लोग क्या सोचेंगे उसके बार में भी बहुत नहीं सोचते हैं जो सोचते तो हम काम नहीं कर पाएंगे तो हरी कृष्णा ग्रूप की फिलोस्विक जो भी चीज अच्छी लगे हम तुरंत implement करते हैं बहुत आगे कहां नहीं सोचते हैं पर यह चीज के जरूर सोचते हैं जो हम करते हो बेस्ट में बेश करें जो हमारे साथ में जुटे उसका भी ग्रोथ होए उसका भी विकास होए जैसे नवजार एंप्लोई है जैसे हमारी किष्णा ब्रांड इंडिया में है करीबन बारा सो शोरूम में अवेलबल है तो सभी ज्वेलर्स के साथ भी वो इसकंप रखते हैं कि हमारे साथ में उसका ग्रोव होना चींग होगा थो हमारा यूदल वभाने टो में कोई शंका है नहीं और एक चीज़ हम हरे कृश्णी मांते है हैं हमेली अर एंजय है करें होगी चृफależ के आपने कितना भी बड़ा पा लिया लेकिन आपको जीने की मज़ा नहीं है और तीसरे नंबर पे आते हैं पैसा बहुत अच्छा काम करने का है पर उसके लिए पैसा तो चीए ने चार बेटा होगा दो बेटा होगा ने तो आज के जमाने में या तो पास में पैसा वाला बेट जो एज के हिसाब जो एंजियो में कर पाएंगे जैसे सहुजी भाई ने बोला कि अभी हमको पदमस्री मिला ये मेरे बाजू में यंग्स्टर बेटे हुए है थर्टी थ्री साल में पदमस्री मिला चालीस वाले भी होंगे पचास वाले भी होंगे और सेवंटी साल वाले तो मैं सोच रहा हूं कि माइंड से एज है हम माइंड में से एज निकाल दे तो कोई भी एज में कुछ भी कर सकते है यह नयंदर पाइज 63 साल में पीम बने और यह जो यूएस की बड़ी एक चैन है उसका भी शाहिद वालमार के उसने भी करीब ना केप सी वाले ने 63 साल में बिजनेस टार्ट किया था और अभी वर्ल्ड की 10 कमणी में वो है KFC हम भी कभी देखते है उसका स्टोर है तो एज के साथ नहीं है आप लोग से हमको ज़्यादा पहनी मिलेगी कि आपने कैसे क्या काम किया कि दिल्ली सरकार ने नौंद लिया और यह सरकार ने नौंद लिय पास में मिला होगा तो बात अलग है लेकिन यह सरकार ने पदमस्री दिया तो कुछ ऐसा काम आप लोग ने किया होगा वो ज्यादा में ज्यादा हम सभी को हमारे सुरत वाले सभी मेमान वेल विशर को भी जानने का है हमारे हरी कशने वाले उसको भी जानने का है और हम सभी एद पहना ले, कि ये आपको सभी को सुनके जीवन में कुछ परिवत्न लावे और हम भी ऐसा कुछ काम करें कि हम भी प्राउड करें और आप में से भी पहना ले, और आप सभी हमारा अमंतन को मान दे के सभी लोग आए, तो सभी को मैं धन्यवाद देता हूँ और बाकी का पोग्राम के लिए बेश लग। स्वागत करता हूँ आधनिया स्री गजी भाई अहमदाबाद से पदा रहे उसका भी हम अभिवादन करते हैं इस कार्यक्रम में ऐसे सभी महनुभावों का मैं नाम यहां से नहीं ले सकता हूँ लेकिन तेह दिल से अरिकुष्ण परिवार समगर दोरक्या परिवार स्वागत करते हैं अभिवादन करते हैं जब हम यहां जानने के लिए सिखने के लिए एक दूसरे से वारतालाब के लिए बैठे है तब सभी टेबल पे QR कोड रखा है जिसमें सभी का परीचाई भी लिखा है और हम यहां एक-एक पदमा एवाडी को निमंतरन देंगे उनके बारे मे परीचाई करेंगे और फिर उन से हम सुनेंगे तो हमें विननती करूंगा पिंटु भाई को की आगे का कारियकरम केरी फॉरवड करें पिंटु भाई जो साउजी भाई से छोटे भाई तुलसी भाई है उनके बेटे है और मेरे बड़े बाई पिंटु भाई दुलक्या सभी को नमस्ते आज हरी कृष्ण ग्रूप आयोजित अडायलोग ओन जर्णी ऑफ पद्म आवड़ीस दोजार बाइस में आप सब का थाय दिल से मैं स्वागत करूंगा इसी के साथ आगे की कारियवाई करने के लिए मुझे जो मौका दिया गया है उसी की मैं बिजेश और प मैं सबसे पहले पद्म आवड़ी को बुलाना चाहूंगा उन से पहले उनका इंट्रोड़क्शन दिना चाहता हूं सबसे पहले हम बुलाना चाहेंगे पद्मश्री संगमित्रा बंदोपाद्याईजी से जिनका इंट्रोड़क्शन ये है कि उनका जन्मा 17 एप्रिल 1968 में क कलकत्ता में हुआ था उसी के बाद उनकी पड़ाई बच्छपन पुरा कलकत्ता में गुजारा हुआ है साथ में उन्होंने बैचलर्स ऑफ साइन्स फिजिक्स में किया है प्रेसिडंशी कॉलेज तब आज प्रेसिडंशी युनिवरसिटी के नाम से जाना जाता है साथी में उन्होंने बीटेक, एमटेक और पीएजडी कौकत्ता उनिवरसिटी, IIT खरगपूर और इंडियन स्टाटिस्टिकल इंस्टिटूट से किया हुआ है। साथ ही में उन्होंने पड़ाई करने के बाद उन्हीं की जीवन एक जगाप़ दे दिए वह इंडियन स्टाटिस्टिकल इंस्टिटूट जो उन्होंने नाइंटीन नाइंटीन ने में फैकल्टी के तौर पर शुरूआत की थी और दो हजार पंद्रा में वह प्रोग्राम्स शुरू किया है कही सारे जहां से पीएजडीज हो सके सेंटर ओफ एक्सिलेंस शुरू किया है इंडियन स्टाइस्टिकल इंस्टिटूट में और उनकी चाहिती जो विशय थे वो थे मशीन लर्निंग, आर्टिफिशल इंटेलिजेंस, Computational and Statistical Biology, Security, Cryptology, Economics of Climate and Energy और वैसे कहीं अंगिनित प्रोग्राम्स उन्होंने शुरू किया है पर जो हम आज उनका नाम सुन रहे हैं पदमर्श्री के तौर पे तो पदमर्श्री उनको कौनसी फिल्ड में मिला जहां पे उन्होंने उनकी जीवन का सबसे बड़ा महत्वा कंट्रुबूशन दिया है वो है फिल्ड ऑफ कंपुटिशनल बायोजी मशीन लर्निंग और आटिफिचल इंटेलिजेंस जो आज हम डिजिटल वर्ल्ड और दुनिया आगे बढ़ने की सोच रही है वो विशय में उनको पदमर्श्री मिला गया है तो मैं सब को कहूंगा कि पहले पदमर्श्री को हम यहां पर बुलाने चाहते हैं तो एक तालियों के गुड़गुड़ाच से मैं पदमर्श्री स बंदोपाद्याजी से रिक्वेस्ट करूँगा के आज यहां पर आए और हमें आगे दुनिया में क्या सोचना चाहिए वैसी मांगदर्शन भी दे उनका अनुबव भी शेर करें तो मैं चाहूंगा के पदमर्श्री संगमित्रा बंदोपाद्याजी आए प्रोफेसर संगमित्रा बंदोपाद्याजी विग्यान एवम इंजिनेवी बाद्धोर संग्यान परकाद्यान तो मांगदर्शन थे प्रेव नेर्स्रंस्राइब खाल्ट मेरे मेरे ।bit मेरे फ्ल खामेली की ओर से, मेरे खामेली की ओर से, भाहद भाहद शुक्रिया, । कि आपने हमको इधर बुलाया, और आपका जो ये विजन है, ऐसा हुआ कि, डिसम्बर के एंड में, परिवार को ले कर घूमने की थोड़ी इच्छा हुई थी, और रनोत सब देखने का मन हुआ था तो मेरे जब हम traveler plan कर रहे थे तो हमने तो पहले सोचा था कि Ahmadabad आएंगे, और 할 है घाएंगे तो मेरे बेटे ने, हमारे बेटे ने इन फोकर जाने में कलकिता से एक दिन एक्स्ट्रा लग रह था तो उसने कहा कि आप सूरत होकर चलो तब डाइरेक्ट प्लाइट एक थी तो सूरत बताने से मेरे को लगा कि यह सूरत से तो पदमश्री अवर्ड सेरिमनी में हमने किसी से मिला तो मैं मैं मिली थी तो मैंने अपने मोबाइल से देखा तो तो ब्रजेश भाई धोलकिया का नंबर था तो मैंने उनको वाट्साप किया विदिन मिनिट्स रिस्पॉंस आ गया वो तब शायद युएस में थे और एक दो दिन के अंदर हमारा प्रोग्राम पूरा बन गया पूरा डीटेल्ड डीटेनरेरी मेरे पास आगया कि ऐसे ऐसे करके जाना है और यहां पर आकर जो हमने देखा जो प्रेम मिला पूरे परिवार को और आपके परिवार को देखकर यह बहुत बड़ी सीखने की बात है कि एक परिवार कैसे एक संग जुट होकर जो भी काम करे आपका business है, आप sustainable development में भी, water में काम कर रहे हो, जो भी कर रहे हो, लेकिन ये परिवार में जो बंधन है, ये ज्यादा तर हमको देखने को उतना मिलता नहीं है, तो बहुत बड़ी बात है और बहुत सीखने वाली बात है, और साब जी भाई, आपके जो, आपकी जो एनरजी है, उससे काफे कुछ सीखने को है, हम जो भी एरिया में काम करते हैं, लेकिन ये एनरजी के बगएर कुछ भी नहीं हो सकता है, तो ये एनरजी कुछ-कुछ हमार जैसे पेरेंस का तो बहुत बड़ा एक अवदान होता ही है, तो मेरे पेरेंस का भी बहुत बड़ा अवदान रहा है मेरे जर्नी में, जब छोटी थी आप, जैसे पेरेंस लोग बेटियों से तो एक्सपेक्टेशन थोड़ा सा अलग रखते ही हैं, मेरी मदर, मेरे फादर भ लड़ाई भी शुरू हुई थी, कि क्यूं, मेरे को ही क्यूं, लेकिन उसके साथ साथ वो करके भी, जो मेरे को बहुत बड़ी बात मिली थी मेरे पेरेंट से, कि मेरे को किसी भी काम के लिए रोका नहीं गया था, जो भी हो, पेड चड़ना हो, साइकल चलाना हो, गाड़ी च कर पाऊंगी यह सोच नहीं आई कभी वो एक बड़ी बात थी जब पहली बार मैं पेड चड़ना चाहती थी तो मेरे अंकल के घर में चित्तर अंजन करके वो रेलवे कॉलनी है वहां पर तो उनके घर के आंगल में काफी सारे पेड थे तो मेरे को बहुत मन हुई कि एक पेड चड़ूँगी तो डर भी लग रहा था बहुत छोटी नहीं थी तोड़ा बड़ी भी हो गई ती तब तो मेरे मादर ने कहा कोई बात नहीं चड़ू मैं नीचे खड़ी हूं अगर मैं गिरती तो वो क्या करते वो मेरे को मालूम नहीं है लेकिन यह जो हिम्मत दी यह को हम ले लेते हैं और जो हमारी कमिटमेंट है उससे आगे बढ़ते हैं तो रास्ता अपने आप कुछ निकल आता है और जो हम फैमिली के अंदर सोचते हैं कि अगर ये करे तो मेरा मेरा फैमिली इसाद बिखर जाएगा लेकिन फैमिली भी तब अज़स्ट कर लेती है क्योंक कि मेरे को ये लगता है कि हमको जैसे फैमिली की जरूरत है फैमिली को भी हमारी जरूरत है तो हम दोनों आधा हम बढ़ते हैं आधा कोई बढ़ता है करके सल्यूशन निकल आता है ये बहुत बड़ी बात है तो पैरेंस का तो जो जो पांट्रिबूशन रहा है वो तो 2018 में शी पास्ट वे और मैं डिरेक्टर बनी 2015 में 2015 से उनको डिमेंशिया हो गया तो वो शायद कुछ समझ नहीं पाई और 18 में वो गुजर गई 22 में मेरे फादर तभी थे वो ने फादर बहुत अक्टिव हुआ करते थे वो military में थे, military engineering services में मेरे तो देश में घूम घूम कर मेरी पढ़ाई भी वैसी ही चली थी तो मेरे फादर अभी हाल में 23 जैनवरी में वो गुजरे लेकिन 22 में तभ यह वो 89 और उनका भी थोड़ा थोड़ा नर्व्स का प्रबलम हो रहा था उनमें बहुत मतलब भूल रहे थे तो जब 22nd, 2022 के 25 जैनवरी में मेरे पास फोन आया कि आपको मिल रहा है आप लोगे तो यह मिनिस्ट्री अफिर होम अफेर से यह फोन आया तो मैंने फिर अपने पापा को बताया बड़ उनमें कभी उनको याद रहता था कभी नहीं रहता था ऐसा उनका फेस चल रहा था तब तो जब मैंने कहा बाबा अब इस बार शायद पदमर्श्री मेरे को मिलेगा तो वो बोले ओ अच्छा अच्छा मिलेगा अच्छा पीठ खुजला दो उनका वैसा था तब तो ये मेरे लिए भी ये बात थी कि ठीक है पीठ खुजलाना भी इंपोर्टन्ट है तो फिर वो 23 अभी जनवरी महीने में वो गुजर गए बिलकुल एक मिनिट में वो गुजर गए तो लोग मेरे को बोले कि बहुत भागवान होते हैं जो एक मिनिट में गुजर जाते हैं तो एनिहाओ शायद पापा के साथ बेटियों का रिलेशन थोड़ा और भी कुछ अलग सा होता है तो वो शुन्यता भरती नहीं है या फिर बढ़ने में टाइम लगेगी तो एक तो पेरेंस थे और लड़कियों के लिए इन पर्टिकिलर विमन इन दे सोसाइटी उनके लिए हस्बंस का बहुत बड़ा बहुत बढ़ी भूमी का होती है आगे बढ़ने में आई वस फॉर्चुनेट की आई गॉट समवन इन माई लाइफ जिन्होंने रोका तो नहीं आगे बढ़ाया है शायद मेरे हजबन से मेरी मुलाकात हुई थी कैलकटे उनिवर्सिटी में जब हम भी टेक पढ़ रहे थे कंप्यूर साइंस में बीटेक पढ़ रहे थे तो वो मेरे से दो साल बड़े थे उससे पहले ठीक है पढ़ाई तो अच्छी लगती थी और छोटे से मेरे को सिर्फ फिजिक्स और मैथमाटिक्स ये दोनों सब्जिक्स और लेंग्विज ये आती थी हिस्ट्री, जियोग्र कि अजबन उन से मुलाकात होने के बाद शायद मेरा मैं और भी जादा आगे बढ़ सकती हूँ ये रिलाइजेशन मेरे में आया क्योंकि वो पुष मिला मेरे को वो पुष मिला जो जिससे मैं और जादा कमिट्मेंट के साथ मैं अपना काम करने लगी और फिर आता गया जो है बहुत-बहुत सालों से काम करने के बाद थोड़ा सा कुछ रेकोगनिशन आता है लेकिन रेकोगनिशन के लिए काम तो हम करते नहीं है काम करते हैं करते करते कुछ लोग रेकोनाईज करते हैं ऐसे करते करते आई वस फॉर्चुनेट की मेरे को प्राइम मिनिस्टर साइ काउंसिल की मेंबर हूँ और उससे पता चलता है कि क्या-क्या काम करना बहुत जरूरी है, what are the focus areas, और इसके साथ, जो मैं जब December-January में यहां पर आई थी, तो January 8th शायद थी, 7th या 8th, जब G20 का start-up summit यहां पर शुरू हो था, इसी hall में, तो मैं उसमें भी participate मैंने किया था, और यह start-up, क्योंकि हम तो पढ़ाई करते आए हैं, research करते आए हैं, यह करते-करते, यह start-up वाला या फिर business वाला, समझ वैसे ही कहते हैं कि बंगालियों को उसका समझ है नहीं, और start-up तो समझ में नहीं आता है, तो जब यह COVID का period गया, क्योंकि हम अपने students को बताते हैं कि आप सोचो, start-up कोच अपना business करने का सोचो, जो technology आप लाब में डवलप करे हो उसको लेकर आओ market में, इसके बारे में सोचो, तो हमारे students ने फिर कहा कि आप लोग तो इतना हमको encourage कर रहे हो, लेकिन आपने क्या किया है इस area में, तो तब लगा कि हाँ, हमने तो कुछ भी नहीं किया है, अब अपने आप example set करना और सिर्फ बोलना कि करो-करो इस दोनों में फर्क होता है, तो तब हमने थोड़ा start किया, मेंटरिंग की start-ups की अभी तो समझ काफी बढ़ चुकी है और हम काम करते हैं, artificial intelligence, machine learning for healthcare, मतलब हमारा healthcare के लिए हम आगे कैसे इसको बढ़ा सकते हैं, मैं particularly काम करती हूँ cancer में, तो cancer detection में, early detection कैसे कर सकते हैं, हमारे खून में या फिर टिशू में, क्या देखकर हम बता सकते है कि ये परसन इसको cancer होने वाला है, या फिर very early stage cancer में, हम कैसे detect कर सकते हैं, नए नए पद्धती से, तो इसमें मेरा काम ज्यादा तर इसमें रहा है, लेकिन मेरा काम computer में है, तो ऐसा करते करते कुछ interesting discoveries हुई है, जो कि सारे विश्व में लोग इसको मानते हैं, इसको जब वो अपना paper लिखते हैं, अपना काम करते हैं, तो हमारे काम को वो site करते हैं, बताते हैं कि यहाँ पर यह काम हुआ था, इसको हम आगे बढ़ा रहे हैं, तो ऐसा करके काफी लोग हमारे काम को सराते हैं, तो इसी सब करते करते, जहां तक आई हूँ, पदमश्री है, और भी कु बहुत important हर वक्त आता है कि आप घर को और बाहर को एक संग कैसे समालते हो यह समालना बहुत मुश्किल होता है और हमारे भी 24 गंटे होते हैं दो हाथ होते हैं तो समालना बहुत मुश्किल होता है इसलिए समला नहीं जाता है अक्चली तो यहां पर मेरे पेरेंस ने अटलीस्ट इतना बड़ा कॉंट्रिबूशन है कि मेरे बेटे कब बड़े हो गया मेरे को पता भी नहीं चला तो जो मैं कभी-कभी सोचती हूं कि जो स्टेबिलिटी मेरे को अपने पेरेंसे मिली थी कि घर आकर मा को घर में देखना यह बहुत इंपोर्टन था लेकिन वह मैं अपने बेटे को नहीं दे पाई हूं मेरे जगा मेरी मा ने वह रोल प्ले किया है इसमें सोसाइटी का भला बुरा मेरे को पता नहीं है क्या होने इसमें सोसाइटी का लेकिन ऐसा ही है क्या करूं मेरे को वो काम बहुत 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 प्यारा है जो करती हूं मैं तो इसमें कभी-कभी गिल्ट फिलिंग गिल्ट फिलिंग भी मेरे को उतना नहीं होता है क्योंकि मैं काम जो काम करती हूं उसको सश्मुच प्यार करती हूं इसलिए बेटी को भी प्यार करती हूं, फैमिली को भी प्यार करती हूं, लेकिन काम मेरे लिए बहुत important है, बहुत ही important है, तो यह करते-करते, यहां तक आप उची हूं, अब एक जर्नलिस्ट ने मेरे से पूछा कि, देखिए आपको पदमश्री मिल गया है, तो जरूर आपक स्टूडेंट से एक्सपेक्टेशन बढ़ गया है, कि अगर मेरे को मिल सकता है, तो आपको भी मिल सकता है, मैंने ऐसा कुछ out of the world कुछ किया नहीं, अपना काम ठीक से किया है, बस, उसमें, हाँ, मेरे जैसे और बहुत सारे लोग काम करते हैं, लेकिन एक ही को मिलता है, तो यह बहुत मेरे स्टूडेंट से मेरी एक्सपेक्टेशन बढ़ चुकी है, तो यही बताना था मेरी जर्नी है, मेरे को कभी लगा नहीं है कि बहुत मेरे को प्रॉबलम है, जो भी काम किया है, बहुत कष्ट हुआ है, मेरे को बहुत आनन्द हुआ है, जो भी काम और पढ़ लेकिन बहुत मज़ा आता था, तो उस मज़ा उसमें मेरे बाल सफेध होने स्टार्ट हो गए, लेकिन बाल तो रंग से काले हो सकते हैं, लेकिन जो आनन्द मिला था, वो रह गया, वो सीख रह गई जीवन में, तो ऐसा करते करते आद पहुंचे हैं, आज पढ़ाई के साथ स हम भी मेंटर कर रहे हैं, हम अडवाइस कर रहे हैं, मेरे हजबन है, जादपूर उनिवर्सिटी के प्रोफेसर, कंप्यूटर साइन्स के, मैं तो आई एसाई में हूँ, तो हम ये अभी स्टूडन्स को काफी सारा ये सीख दे रहे हैं, कि जिनको थोड़ा इंक्लिनेशन है वो स्टार्ट अप्स या ऐसे कंपनीज बनाओ, जो कि आप जॉब जनरेट करोगे, गर्मेंट से जॉब मांग लिया, सब से जॉब तो काफी मांग लिया, लेकिन आप भी जॉब जनरेट करो, तो ये देश के लिए बहुत बड़ी बात होगी, जो कि आप लोग कर रहे हैं हरी कृष्णा ग्रूप कर रही है, डोलकिया फांडेशन कर रही है, आप सब को पूरे फैमिली को, डोलकिया फैमिली को, जो भी यहां पर आए हैं, पदमश्री ओड़ी, फैमिली मेंबर्स, एंड परिकलर माइ ओन फैमिली, आम ग्रेटफुल तो अल फ्यू, थैंक यू ब थैंक यू, थैंक यू मेडम, और एक बार मैं सभी से विनंति करूंगा कि मेडम के जो शब्द थे, उनके लिए खुब धन्यवाद हम करना चाहते कि जो आपने कहा, और मैं पिंटु भाई माइक के साथ खड़े है, अगर मेडम के लिए कोई सवाल है, तो कोई भी अभी प अगर हम उनको जादा बिर्दाएंगे तो अपने लिए भी एक्सराइज हो जाएगी और एक अलटनेस भी आजाएगी और यह पे जब खड़े है, पदमश्री, संगमित्र, मैडम उनके लिए भी खुब खुब धन्यवाद होगा, कौकता से यह हमारे लिए आए है, अबर दुटे कौन जाएज बराइब कर दो कादा आजीवादेश लिए नाम आट वादाएज पुरह, दो ऑफटो अपने लिए जाएगी तो पोरा पता है, काँ मैं कहा कहा काम की हूं कि वही वही कां किये है, तो अक्छिल काम के लिए मैं पहली बार जो बाहर से बाहर उसे पहले हम फ्रांस वगेरा में गए थे, एक वरक्शॉप और ट्रेनिंग स्कूल अटेंड करने के लिए, तब बहुत छोटे थे, जस्ट शादी हुई थी शायद, नाइंटी फाइव, हाँ, नाइंटी सिक्स में, शादी के बाद-बाद, काफी लोग मेरे को डांटेंगे के शादी के शाद बाद-बाद ने कल ली, तो लॉस आलमस नैशनल लबारिटरी, वह लबारिटरी है युएसे में, वहाँ पर आटम बॉम का पूरा रिसर्च वहाँ हुआ था, अच्छा हुआ था, बुरा हुआ था, पता नहीं, लेकिन अटम बॉम का रिसर्च और जो व वैसे में काफी साल, उस्ट्रेलिया में, जपान में, मेक्सिको में, यॉरप में तो, जर्मनी, फ्रांस, इटली, हर जग में काफी देशों में काम किया है, और सबसे ये उनका education system के बारे में हमने सीखा है, और देखा है कि ये जो इंटेगरिटी, जो बालू सिस्टम है, ब अब वापस आपशना था, वापस आना था, जाना है, अभी बी, अभी कुछ दिन पहले हम दोहा से होकर आए है, सामने ऐस्ट्रेलिया जाना है, कोरिया जाना है, युएसे जाना है, तो यह तो चलता रहता है, सारे वर्ल्ड में हमने काफी सारे देश में, at least 20 countries में हमने काम किया है, चाइना में काम किया है, तो यह चलता कर सकता हूँ थोड़ा मैडम ने इतना ही बोला यहां पे जो भी बैठे हैं बहुत सारे पैरेंस हैं जिनके बच्चे या तो स्कूल में पढ़ाई कर रहे हैं या तो कॉलेज में कर रहे हैं जो भी सवाल पूछना हो जो भी जानकरी लेना हो उन्होंने तो बोल दिये दुलक् कुछ भी आपको अगर पड़ाई के बारे में जानना हो उनका इंट्रोड़क्शन हो गया उनकी लाइफ स्टोरी हो गई ए आज जब वर्ल्ड टेक्नोलोजी के साइड जा रहा है उतना तो उन्होंने बिस साल में रिसर्च करके रेडी रखा है प्रोजेक्स है उन्होंने साउजी बाई आपके बच्चे को हावड तक जाना है वो जवाबदरी हमारी है तो मैं यह कहना चाहता हूँ सभी वेल विशर्ज को प्रेक्षक को यहाँ पे कोई भी सवाल हो हमारे पास बहुत सारा टाइम भी है शाम तक हम सभी पदमश्री एवडी को सुनने भी वाले है कनेक्ट करने वाले है उन्होंने एक बात कही कि वो खूश थे जो वो कर रहे थे हम यहाँ पे इसलिए तो आए है कि क्या हमें पसंद है वो अगर हम करते रहेंगे तो जो हम पाना चाहते वो पाई पाएंगे साउजी अंकल है गंशाम अंकल है पापा हिमत अंकल सभी यही आपको जो पसंद है वो करें तो यहाँ पे भी मैडम ने उनकी जर्नी के बारे में भी यही बताया मैडम खुब-खुब अबर आपने जो हमारे लिए हमारे दर्शक के लिए आपने किया हुआ है यह हमस्कार यह हाल ही में हम लोगों ने इंटरनेशनल वोमेंस डे मनाया औ और जो पहला सवाल था आपके पती ने किया यह मेरे इसाब से सही मायने में इंटरनेशनल वोमेंस डे का सेलिबरेशन है कि महिलाओं को खुद पुरुष इस तरह से प्रेजेंट करते हैं और हमारे यह बारत की संस्कृति और संस्कार भी है एक सवाल जो आप से पूछना अपने पाया है क्या कठीनाइआ यह आप को आई फिर गारत में हमें संवान किया जाता है महिलाओं को देवी करकर कर सो जाता है यह माइने में जो कुछ कठीनाइआएँ आपको आई है जरा आ अप उसमें कुछ हमें बता देटो अच्छा रहेगा आपको, हाँ मतलब कथिनाई यह इसक palavra स囉, मेरा जवाब है मेरको कोई कथिनाई नहीं हुई भी ही है मैं hade कोई भी नहीं फेस किया है कि ज estosड़े भी जितने भी कथिनाई हुई है नदकी होने के नाते नहीं, WOMन होने के नाते नहीं As a person, जो भी कटिनाईयां, जो मेरे मेरे मेल को चैलेंजेज फेस की करने हुए है, मेरे को भी वही चैलेंजे आई हैं, लड़की होने के नाते मेरे को कोई अडवांटेज नहीं हुआ है, कोई डिसडवांटेज नहीं हुआ है, लेकिन, I might have been fortunate, क्योंकि कुछ कुछ स्टोरीज जो आती हैं सामने, सेक्शुल हरास्मेंट की, ये बहुत डरावनी स्टोरीज हैं, जो कि एक महिला को मार देती है, वो आगे नहीं बढ़ पाती है, फॉर्चुनेटली मेरे साथ नहीं हुआ है, लेकिन स्टोरीज तो काफी, अभी इंस्टिट्यूट चला रही हूँ, तो में भी हम सेक्शुल हरास्मेंट एक इतना भी नहीं टॉलरेट करते हैं, तो अगर कोई इंसिदेंट होता है, इमेजिटी हम एक्शन लेते हैं, लेकिन स्टोरीज तो हैं, तो वही है कि मेरे को अलग से कोई कठिनाई हुई नहीं है, हाँ, एक चीज थी कि बच्चा जब ब मेरा बेटा जब बिल्कुल छोटा था, तब उसकी एक्सपेक्टेशन मेरे से जितने होने चाहिए है, वो मैं शायद कूरा मीट नहीं कर पाई, तब मेरी मां मेरे को कभी-कभी बोलती थी कि मेरे को मेरा तो ट्रैवल लगा रहता था, तो बोलती थी कि देखो उसको अट-ल होता है, तो हम तो कोशिश करते थे हर जगह उसको लेकर जाने के, तो यह है अपने, मेरे बेटे का भी मेरे अभार है कि जब मेरे को एक साइन्स प्राइज है इंडिया में, जो कि बहुत बहुत बड़ा माना जाता है, भतनागर अवार्ड, भतनागर अवार्ड अवार्ड इसने एक कवरेज की थी, यही है, मेरे फैमिली से भी मेरी काफी अच्छली जो एनरजी साफजी भाई में जो एनरजी है, वो एनरजी एक तो परेंस से और मेरे अंकल थे, जो की फुटबालर थे, अभी उनकी डेथ हो गई है लास्ट यर, he was the football captain of India in the Melbourne 1956 Olympics, तो वो तो मेरे लिए हीरो के बराबर थे, और मेरी अंटी थी, जो हम जेठी मा कहते हैं, वो फिल्म करती थी, वो दोनों हमारे लिए तो छोटे से, हीरो-हरोईन थे, तो वो आदर्श लगता है शायद, लेकिन यहां पर जो बच्चे हैं मैं तो कहूंगी साबजी भाई उनके लिए अदर्श है, क्योंकि यह जो सस्टेनेबल डेवलाप्मेंट का जो काम है, पानी का जो काम है, आपने बिल्कुल ठीक का, पानी में पतानी कितना कितना जरूरी है, यह पानी का जो आप काम करते हैं, जो ग्राउंड वाटर का जो लेवल उपर आया है, यह कितना बड़ा कॉंट्रिबूशन है अपने आप में, यह तो मतलब समझने की बात है, थैंक यू वेरी मच, लेखिन हाँ, विमन होने के नाते मेरे को कोई अलग से प्रॉबम नहीं हुए है, हाँ, बताईये. माइ, जरा. मादम, I want to ask one question, I am having two daughters and two sons. My both of the sons are matriculate. My daughter, both are double postgraduate. One is master of public health. She has done, usually not qualified in social medicine and justice. तो ऐसे होता है, ओ क्या करते से जब उसको PhD के लिए, चोटी लड़की क्वालिफाई होगी. तो जब वो क्वालिफाई होके, तो बहां गई, तो उसका गाईटी नहीं बना पोई. So women empowerment has just gone to the, you know, this is away from the situation. Then, what happened? My daughter was saying, my wife has been, I am working on leprosy, my wife has been isolated by my relatives, by my brothers, by my sisters. And similarly, my daughter, she was working as a peer reviewer. She was not given any post, even by her teachers, who are knowing that she is a very intelligent girl, she can bring change. That she became peer reviewer, and became editor of one paper. She has reviewed 42 papers. Now what happened? Nobody is giving her this. Then what happened? She was saying that she will not do any job, because her mother was very serious. She said, unless my mother is cured, she is my God, and she will do work for that. Then, then, what happened? Because her mother was isolated, she was trying to give her confidence, and she died in isolation. Then what happened? We took her mother to the hospital, and got her treated. She was given zero number bed, which is VVIP. and his mamas and catcars are saying that, because just suppressed my daughter, and she is so much suppressed, she has gone to depression. And the younger girl, she is also master of public health. When she joined this PhD, then nobody became her guide. She went in depression. Then she joined us as a district epidemiologist, and my daughter has worked five years in PGI. As a senior research fellow, she has brought one paper, a urine continuance, and that paper has been advertised in, and read in all of the world. And now, I am asking you one question. Then, I will take two minutes. That women empowerment has been done. I want to ask one question. The women empowerment, how it can be brought, how it can be brought success in the women empowerment? And similarly, nobody will be the guide, and how those persons can be brought to the pedestal, where they can help the girls. and girls are being suppressed. Girls are all aware. And one day, she went to a doctor. The doctor said, She was saying that your father is padmashiri. Why you have gone in depression? Your father is padmashiri. But she has gone. Because, I want to ask one, women empowerment, all the things are done, and skill development, or this is not done, unless the skill development of men is done, then nothing of the status of the women can be. and women can be. Do you have any help? How can I ask? How can we? I mean, look, there will not be any societal change as it is going to be above the top. This is going to be grassroots, as it is going to be above the top. No. नहीं तो उपर से थोड़ा इधर-उदर मरहम बानना वो उससे काम नहीं होगा, बिलकुल प्राइमरी से एजुकेशन में इसको अंदर डालना है, ये फिलोजोपिको प्रिंसिपल को, that respect, mutual respect for each other, और जिसमें quality है, उसको आगे बढ़ने का space दो, और कुछ देने की जरूर अद Thank you so much, next मैं Rajesh भाई को बुलाना चाहूंगा, जो अनौंस करेंगे, next award icon आएंगे, Rajesh भाई दौलक्या, जो सौजी भाई के बड़े भाई हिमद भाई है, उनके बेटे है Rajesh भाई दौलक्या, Hello, मैं बुलाना चाहूंगा, पहले तो, हरी कृष्ण ग्रूप और किष्ण आयोजित, A Dialogue on the Journey of Padma Avedis, 2023 जिसमें मैं बुलाना चाहूंगा, मेरे मित्र, जिनके साथ दो दिन से मेरा बातचित हुआ है, चंदरप्रकास द्विवेदी, चंदरप्रकास एक फिल्म मेकर है, जिन्होंने एशियन्ट, अगर उनके बारे में बताए, तो वो राजस्तान से है, उन्होंने अपनी पढ़ाई, उनिवसिटी ओफ बॉम्बे से की है, पढ़ाई खतम करते ही, उन्होंने लिट्रेचर और एशियन्ट पे काम किया है, अगर उस पे बात करें, तो हमने सुना होगा चानिकिया, चानिकिया जो टेलिविजन पे सिरीज आती थी या आ रही है, उनके वो डिरेक्टर है, और उन्होंने एक्टिंग भी वही सिरीज म काम किया है, ओमाई गॉड टू मुवी जो आई थी, उन्होंने वो भी मुवी उन्होंने ही बनाई है, तो वो फिल्म मेकर है, उनको नैशनल फिल्म एवर्ड फॉर पिंजर भी मिला है, जो काफी बड़ा एवर्ड माना जाता है फिल्म इंडस्ट्री में, ज्यादा टाइम न लेकर मैं चंदर प्रकाश जी को बुलाऊंगा कि स्टेज परा है, हमारे से बाते करें और उनकी लाइफ का जो भी एक्सपिरेंस है, वो हमारे बीच शेर करें, थैंक यू प्रणाम, मैं मेरे परिवार का सबसे बेकार सदस्य था और हूँ, वो इसलिए कि मेरी सिक्षा, दिक्षा, चिक्षा के क्षेत्रे में हुए है, साव जी भाई, मेडिसन, मैं सिक्षा से डॉक्टर हूँ, एक माइना 28 दिन मैंने प्रेक्टिस के, एक माइना 28 दिन, और मुझे ये समझ में आ गया है, कि ये मेरा काम नहीं है, मैं एक ऐसे परिवार में पैदा हुआ, जब धन्जी भाई आए, तो आपने सुना नहीं होगा, साव जी भाई, उनने का, जै स्वामी नाराए, मुझे कई बार लगता है, कि देखे, डॉट्स कैसे कनेक्ट होते हैं, स्वामी नाराण संपरदाय से मेरा क्या संबन्ध है, दादर बोचासन मासी, जो मंदिर है, मेरे पिताजी साधू संतों को संस्कृत बढ़ाते थे, महन्त स्वामी, कोठारी स्वामी, ये सब मेरे पिताजी के शेश्य है, इसलिए मेरे परिवार में संस्कृत का वातावरन रहा शुरू से, भारती विद्याभवन में वो संस्कृत के प्राध्यापक थे, लेकिन उन्होंने ऐसा तै किया कि मैं अपने किसी भी बच्चे को संस्कृत नहीं पढ़ाओंगा, क्योंकि संस्कृत का कोई भविश्य नहीं है, तो हम नहीं ऐसे किसी भवाई, नहीं लोग पांच भाई हैं, मैं घर का सबसे छोटा भाई हूँ, हम लोगों ने संस्कृत नहीं पढ़ी, और आपको जानकर हैरानी होगी कि जैसे ही मैंने मेडिसिन समाप्त की, अपनी सिक्षा समाप्त की, उसके बाद मैंने जो कुछ भी पढ़ा, वो संस्कृत साहित्य और इतिहास से ही पढ़ा, लेकर उसके लिए मुझे हमेशा अंग्रे जी का साहरा लेना पड़ा, क्योंकि संस्कृत मुझे आती नहीं थी, क्योंकि यहां बहुत सारे विद्ध्यार्थी बैठे हैं, साहित्य मेरे परिवार में बहुत शुरू से था, मेरे बड़े भाई भी उन्होंने आयमे किया था, तो चंद्रगुप्त नाटक जो है, जैशिंकर परसाद का, वो मैंने आठवी कक्षा में पढ़ा था, कठोपनिशद, चुकि मेरे पिताजी संस्कृत के पराध्यापक थे, आठवी, नौवी कक्षा में मैंने देख लिया था, मुझे समझ में नहीं आया कि ये क्या है, और मैंने कभी अपने जीवन में नहीं सोचा था कि कभी मैं जाकर कठोपनिशद पर कोई एक प्रकरन, कोई एक एपिसोड भी बनाऊंगा, जो मैंने बनाया वात में, तो कई बार हम लोग के सामने प्रश्न होता है कि जो हम पढ़ रहे हैं, जो हम कर रहे हैं, उसका कोई अर्थ है क्या, उस समय समय में नहीं आता है, मैं जब दस्वी मैं था, तो मैं सोचता था कि जैसे ही मैं 11 में जाऊंगा, खूब स्कूल से, कॉलेज से बंक मारूँगा और जाके सिनेमा देखूँगा दो साल और पढ़ाई कर लेता हूँ जब बारवी में आया तो मैंने सोचा कि इस वर्ष खूब महनत कर लेता हूँ अगर इंजिनिर का मैडिसिन में एड्मिशन हो गया तो उसके बाद पढ़ाई नहीं करूँगा जब मैडिसिन में पहुचा तो सोचा कि और साड़े चार साल खूब महनत करता हूँ उसके बाद कभी किताबों को हाथ नहीं लगाँगा साथ ही आप जानते हैं कि मेडिकल की सिक्षा कठिन है वहां हर पंदर दिन पर एक परिक्षा होती है 1985 में मैंने MBBS भी पास कर ली तो तब मैंने संकल्प किया था कि अब मेडिकल करने के बाद मैं किताबों को हाथ नहीं लगाँगा लेकिन 1986, 1986 में मैंने संकल्प लिया कि मैं टेलिविजन और सिनेमा की दुनिया में जाऊंगा और मैं सबसे पहला काम जो करूंगा वो चाने के पर करूंगा और उसके बाद मैंने चाने के पर जो पढ़ना शुरू किया आप लोग को लगता हूँ कर चाने के बहुत सारे बच्चे 1991 में आया था सावजी भाई वह काम देश ने देख लिया दुनिया ने देख लिया उस पर बार-बार काम किया लेकिन पढ़ाई अभी भी खत्म नहीं होई है अभी भी मैं कौटिली अर्थ शास्त्र को पढ़ता हूँ आपको जानकर हैरानी होगी महरास्टा में कारला नाम की एक जगा है जहां पर प्राचीन कुफाएं हैं वहाँ पर अभी चाने के सेंटर ओफ एक्सिलेंस बन रहा है जिसमें आपको 3 दिन से 3 घंटे के कौटिली अर्थर शास्तर पर पाठ्य करमा अप वहाँ जाएंगे तो चाने के क्या नीती है या आप 3 घंटे में भी जान सकते हैं और जो वहाँ 3 दिवस रहना चाहता है वो 3 दिवस में भी जान सकता है वहाँ पर एक museum बनने वाला है वहाँ पर पूरा उस तरह का वातारवन बनने वाला है और एक ऐसे व्यक्ति को उसमें advisor के तोर पर चुना गया जिसका काम इसकिसी क्षेत्र से नहीं है जिसका काम चिकित्सा से है लेकिन मेरे अभ्यास की वज़े से मुझे उसके लिए चुना गया कुरुक्षेत्र में महाभारत का museum बन रहा है महाभारत पर बहुत देश के विद्वान है लेकिन मेरे अपने महाभारत के अध्यान के कारण या साहित्य कला में रुचे के कारण जब उसके script लिखने थी 130 मिनिट की तो सावजी भाई मैंने लिखी सो मेरे कहने का तातपर ये है जो पीछे विद्विद्विद्वारती बैठे हैं कि सिक्षा ये कभी समाप्त नहीं होती वो एक निरंतर प्रक्रिया है आपको जानकर हैरानी होगी कि मैं भी सावजी भाई की तरह साथ का हो गया हूँ कुछ दिनों पहले मेरे मन में एक प्रशन आया कि इस पूरे देश में धर्म नाम के शब्द को लेकर विवाद है धर्म की व्याख्या जो आम तोर पर लोग जो रिलिजन से करते हैं वो नहीं है एक मन में प्रशन उठा कि धर्म शब्द का वास्तों में क्या आर्थ है इसको मैं फिर देखना चाहता हूँ तो मैंने अभी पढ़ना शुरू किया धर्म शास्तर का इतिहास अभी पढ़ना शुरू किया धर्म जब मैं पचास-पच्पन में पहुंचा तो मेरे मन में एक विचार है कि हर दिन हम रामराज्य की बात करते हैं लेकिन वास्तों में क्या है तो मैंने वालमी की रामायन उम्र के पचास के बाद पढ़ी फिर वालमी की रामायन पढ़ी तो मन में प्रश्ण उठा कि रामचरित मानस और वालमी की रामायन में क्या अंतर है तो फिर रामचरित मानस पढ़ी रामचरित मानस पढ़ी तो समझ में आया आध्यात्म रामायन और अनंद रामायन भी इसका आधार है तो फिर आध्यात्म रामायन पढ़िए, अभी एक कारे मेरे पास आ रहा है, जिसकी वजह से मुझे लगबग भारतिय भाशाओं में जिसे रामावतार कंबार की है, माधव कंदली के असमिया रामायन है, उरिया में रामायन है, मराथी में रामायन है, अब मुझे फिर उसे पढ़ने का आउसर मिलेगा, और मैं अपने आपको बहुत भाकेशाली मानता हूं, कि जो विद्ध्यार्थी किताबों से भागता था, किताबें उसका पीछा कर रही है, हमें पढ़ो, हमें पढ़ो, हमें पढ़ो. मैं बृजेश से बात करता था कि मैं आऊंगा, मैं आऊंगा लेकिन हर दिन मेरे मन में ये प्रशन उठता था कि मैं जाऊंगा तो कितने घंटे में पढ़ाई नहीं कर पाऊंगा तो मुंबई से जब मैं सूरत आया तो मैंने दो किताबें अपनी बैग में डाल ली, हैंड बैग में, कालिदास के नाटक, और एक और किताब, अभिज्ञान शाकुंतलम सिर्फ कालिदास ने लिखा ऐसा नहीं है। एक रिसर्च पेपर जिस पर एक किताब निकली है, वो भी डाल ली अपनी बैग में, साब जी भाई, मुंबई पहुंचते पहुंचते वो दोनों किताबें आज खत्म हो जाएंगे। करो इनत ही मारवानन्द, मारवानन्द पढ़ो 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 और वो मैं अपने काम में इस्तेमाल करता हूँ। सिनिमा में वो इस्तेमाल करता हूँ। मैंने जो कुछ भी अब तक किया, वो प्राचीन भारतिय साहित्य से रहा है, इतिहास से रहा है, और अभी भी वो साहित्य के परती प्रेम और उसकी यात्रा चल रही है। और वो एक अधभूत आनन्द आता है, वो सभी आप जीवन में किसी ने किसी क्षण उसको महसूस करेंगे। मैंने कठो उपनिशत का नाम लिया। मुझे समझ में याया था साव जी भाई कि यह यम और नचे किता कि क्या कहानी है जब मैं आठवी कक्षा में पढ़ता था। मैंने 2007 में उस पे प्रकरण वानाया, मैंने उपनिशत गंगा, उपनिशत नाम की एक सीरीज बनाई कि उपनिशतों में है क्या। उपनिशत ऐसे पढ़ने में बड़े कठिन लगते हैं। मैंने भी उस काम के लिए मना कर दिया था कि मैं यह काम नहीं कर पाऊंगा। तो जैसे घर में पत्निया होती है पत्नी ने कहा, कि अगर यह काम नहीं करोगे तो खाओगे क्या। एक महिने बाद मेरे मन में विचार है कि मैं ये कर सकता हूँ और मैंने उसका अध्यन शुरू किया और साथियों ये कहना नहीं चाहिए लेकिन मैं बताता हूँ कि व्यगरता क्या होती है सच को जानने की जब मैं पढ़ रहा था तो बहुत सारी बातें समझ में नहीं आती है और जब आप पढ़ रहे होते हैं तो आप रिशियों के साथ compete कर रहे होते हैं आपकी उनसे सपरधा चल रही होती है मैं हमेशा मानता हूँ कि जब मैं रामायन पढ़ता हूँ तो मैं वालमी के साथ समवाद कर रहा हूँ जब मैं रामचरित मानस पढ़ता हूँ तो मैं तुलसी के साथ समवाद कर रहा हूँ जब मैं इतिहास पड़ता हूँ तो मैं उन चरित्रों के साथ समवाद करता हूँ जब मैं उपनिशत का काम करने लगा तो मुझे लग रहा था कि कहीं कोई समवाद मेरे और याग्यवलक के बीश में जो बड़े-बड़े चिंतक हैं उनसे हो नहीं रहा है और मैं असफल हो रहा हूँ मैं शायद ये काम अधूरा चोड़ दूगा और ये मेरे जीवन की सबसे बड़ी असफलता होगी साव जी भाई उस समय मैं अपने घर की खिड़की की और देखता था कि मैं यहां से कूद जाता हूँ यानि किसी समय एक ऐसा विक्षन आता है जब आपकी क्रिएटिव उर्जा रचनात्मक उर्जा आपको इतना परेशान करती है कि आप आत्महत्या तक का विचार करते हैं क्योंकि स्रेष्ठता पाना मेरा उद्देश रहा है कि इस कारे में यदि मैं स्रेष्ठ नहीं हूँ तो शायद मुझे ये नहीं करना चाहिए तो मेरे जो जवान मित्र हैं उनके लिए मैं यही कहूंगा कि यह पढ़ना की पूरी यात्रा सीखने की यात्रा मुझे बढ़ा अच्छा लगा कि लर्निंग इस अर्निग ये मेरे जीवन का एक आज आपने सूत्र दिया यह मैंने कभी सोचा नहीं था कि लर्निग इस अर्निग मैं अभी भी जो अर्न कर रहा हूँ वो मेरे लर्न की बदालती कर रहा हूँ तो आप लोगों ने जो ये मुझे असर दिया सावजी भाई मैं आपसे बादने कभी कहूंगा यहां नहीं क्योंकि क्या सीखा मैं पर मैं आपको बताओं आपके घर की बहुँँ को मैं पहचानने लग गया हूँ और जब आपने ये कहा मैं हमेशा कहता हूँ कि मुझे अपने घर की पुर्शों से मत मिलाइए अपने घर की स्त्रियों से मिलाइए मैं आपको आपके घर का हाल बता दूँगा मैं एक छोटा सा उधारन देता हूँ एक खलनायक है आप सब जो पुराने लोग है वो जानते होंगे और नए भी जीवन नाम के खलनायक हुए थे और किरन कुमार उनका बेटा जो खलनायक ही करता था मुझे उनके घर जाने का एक बार अवसर मिला और मैं उनके घर में बैठा और किरन कुमार जी से मैंने का कि किरन जी मैं आपकी पत्नी और आपके परिवार में मा उनसे मिलना चाहता हूँ तो उनको बड़ा आजीव लगा कि हिंदी फिल्म इंडिस्ट्री का पहला कोई आदमी है जो घर में आके कहता है कि पत्नी और मां से मिलना है तो उन्होंने पुछ है क्यों आपको मेरी पत्नी और मेरी मां से मिलना है मैं बहुत सारे घरों में गया हूँ यहां आते ही मुझे लगा है कि यहां आध्यात्म के कुछ तरंगे मैं महसूस कर सकता हूँ आपके घर में आप तो मैं जानता हूँ आप बहुत भले आदमी नहीं है पर आपके घर में दूसरे लुग बड़े आध्यात्मी के मुझे उनसे मिलना है तो वो मुझे अंदर ले गए मेरा हाथ बकड़ कर और उन्होंने देखा कि उनके घर में शिवजी की मूर्तिय शिवलिंग पर निरंतर 24 घंटे जल गिरते रहता है यह मैंने मुझे तो नहीं पता था फिर मैं उनसे मिला तो मैं जिस बात पर वापस आता हूँ आपने कहा कि हमारे प्रतिष्ठान की प्रार्थना है मैं यह देख रहा था कि आपके प्रतिष्ठान की प्रार्थना आपके परिवार वाले गाते हैं की नहीं और गाते हैं नहीं श्रधा से गाते हैं की नहीं आपके परिवार की हर महिला पूरी श्रद्धा से उस प्रार्थना को गा रही थी, ये बात जाकर मैं अपनी 20 साल की बेटी को मुंबई में बताऊंगा, जब मेरी बात पहली बार सावजी भाई से सूरत में हुई थी, मैं इनको जानता था, अख़वारों के कारण, तो जिस विक्ति ने बात करे थी सावजी भाई से, तो उन्होंने का चलिए डॉन से बात करिए, अब मुझे समझ में आ रहा है कि सावजी भाई डॉन क्यों है, सावजी भाई, यहां आपका कई लोगों ने सम्मान किया, मैं इश्वर से एक मौका मांगता हूँ, कि कभी मुझे एक ऐसा आउसर दे, कि मैं आपको अपने किसी फिल में छोटा सा ही रोल क्यों न दूँ, लेकिन डॉन का रोल दूँगा आपको, दॉन, दॉन सावजी भाई, धन्यवाद दूस्तों, और भी लोगों को बोलना है, किसी का कोई सवाल हो, तो कर सकता है, और जितना सवाल टेड़ा होगा, उतना मजा आएगा, सीधा सवाल मत करिएगा, सर, प्रणाम, सर, प्रणाम, सबसे पहले धन्यवाद करूंगा, हरी किष्णा एक्सपोर्ड को, कि उन्होंने ये एक अनूठे आयोजन का प्रियास किया, जो बिल्गुल अपने आप में अनूठा रोनोखा है, और मैं अपने आपको भाग्याशाली मानता हूं, कि मुझे इसमें इन्वि प्रशन मिला, और सबसे अच्छी बात यह है कि बच्पन में जिने टीवी में देखता था और जिनकी एक्टिंग करता था, उनको आज मैं अपने सामने देखता हूं, प्रशन तो बहुत सारे आते थे, लेकिन बार-बार चेंज हो जाता, तो मेरा एक सर छोड़ा सा प्रश मिल जाएगा, सबसे मुश्किल काम है सच को जानना, सच को समझना और सच का अगरम है, चोटी सी कहानी सुनाता हूं, तो कि कहानी आपको याद रहेंगे, बाकी आप भूल जाएंगे, कठो पनिश्यत का मैंने चुकी नाम लिया, नचिकेता एक छोटा सा बच्चा है, उसका पिता वाजस्रवस, सर्वजीत यग्या, मैंने सब जीत लिया है, अब मैं अपने जीवन की सारी चीज़ें छोड़ दूँगा, उसके लिए वो यग्या करता है, और ये छोटा बच्चा नचिकेता जो टिनेज है, 14-15 साल का इस बच्चे को लगता कि मेरा पिता तो पाखंड कर रहा है, सब कुछ छोड़ने के नाम पर, और वो बार बार अपने पिता से जाकर पूछता है कि आप मुझे किसे देंगे, आप सब छोड़ रहे हैं न, मुझे किसे दान देंगे, वो एक बार, दो बार, तीसरी बार पास जाता है, तीन दिन प्रतिक्षा करता है, तीन दिन बाद यम आते हैं और यम उसको तीन वर मांगने के लिए कहते हैं, उसमें दो वर की भी मैं डिटेल्स छोड़ देता हूं, विस्तार में नहीं जाता हूं, तीसरा वर जो है, वो मैं कहता हूं क्योंकि उसका संबन हम सब के जीवन से है नचिकेता यम से पूछ रहे हैं कि मुझे वह सत्य बताओ जो किसी भी काल में नहीं बदलने वाला किसी भी समय नहीं बदलने वाला क्या मrittय के बाद जीवन है जीवन का रहस्य क्या है मुझे ये बताओ यह हम कहते हैं यह मैंने किसी को नहीं जो सुख चाहते हो मांग लो लेकिन इस प्रश्ण का उत्तर मत मांगो कि सच क्या है और अंत में जो वो कहते हैं वो बहुत ही मारमिक है जो वो कहते हैं कि जो चाहिए मुझसे मांग लो जितना पैसा चाहिए तो नचेकेता का उत्तर है कि जो लक्ष्मी है द्रव्य है वो स्थिर नहीं यह वो नस्ट हो जाने वाला है यह लक्षमी भी कल नहीं रहेगी मुझे याद आजाए कि वो संस्कृत में उन्होंने क्या कहा है उसके बाद जो यम जिसको कहते हैं कि हम एक्का फेकते हैं उसके बाद यम कहते हैं कि हे नचिकिता जो मनुश्यों को कभी प्राप्त नो होगी ऐसी सुन्दर सुन्दर स्त्रियां मुझसे ले लो और उनसे अपनी सेवाएं करवा लो नची केता उसके लिए भी मना कर देता है कहता है कि हाथी गोडे नाच रत्न स्त्रियां अपने पास रखो मुझे तो सत्य बताओ यहां सब इतने लोग बैठे हैं अगर यह ओफर आपको और मुझको मिलती कि जितनी उम्र चाहिए ले लो जितनी भूमी चाहिए ले लो जितने रत्न चाहिए ले लो जीवन के सारे सुख ले लो और ऐसी अफसराई ले लो जो कभी मनुश्यों को प्रातन होगी तो शायद कहते हैं यम हमें ये दे दो सच अपने पास रखो पर वो लड़का कहता है कि सच मुझे बताओ ये सब अपने पास रखो याद आगया मुझे न वित्ते न तरपणियो मनुश्या मनुश्य के धन की प्यास कभी नहीं बुझती इसलिए ये धन का प्रलोभन मुझे मत दो ये नचेकेता यम से कहता है तो मैं सीधे आपके इस पर आता हूँ कि क्या हमारा सत्य के लिए कोई आगरह जीवन में रह गया है इसलिए मैं अपने जीवन में अब कल के लिए नहीं डरता हूँ अपयश्य नहीं डरता हूँ अपमान से नहीं डरता हूँ अपमान को मैं अमरिश समझता हूँ और सम्मान को विश्य समझता हूँ जब कोई सम्मान देने लगता है तो मैं डिरने लग जाता हूँ तो यदि ये हमने साध लिया तो सब साध लिया तो इसलिए सच बोलने में, सच सुनने में डरना नहीं चाहिए Yes Thank you sir तार बड़ा अच्छा लगा Sir, आप फिल्मों से लेट करते हैं, आप लिखते हैं बहुत कुछ आपको पता है कि मैं कश्मीर से हूँ जी फिल्में लोग देखते हैं, उनसे इनस्पिरेशन हासिल करते हैं बुक्स लोग पढ़ते हैं, पुरा देश देशे हमारे बाई ने हमें इन्वाइट करके यहां पर मुझे लोगं को लाया सुनने के लिए ताकि वो इनस्पिर हो लेकिन आप ऐसा काम करते हैं जो पूरी दुनिया देखती है और लिखते हैं क्या कश्मीर से आज तक एक पॉस्टूटी आप नहीं लिख पाए क्यों नहीं लिखा जा रहा है, एक बॉलिवुड मुवी क्यों नहीं बन सकती पूरा देख जान सके कि वहाँ पर भी ऐसे लोग रहते हैं जो अच्छा काम करते हैं और अच्छा ही को आगे बढ़ावा दे और उस चीज से पूरा देख जो लव जो गैप हो चुका है पूरे देख को कश्मीर से वो उस पे थोड़ा लेवल अप हो जाए और हमें भी मोका मिले अपने देश को बड़े प्लेटफॉम पर परफॉम करने करें दार बहुत बहुत अच्छा तुमने सवाल किया ये कठिन सवाल भी है हम लोगों के लिए एक दुरुभाग्य से हम लोग गुजर रहे हैं और ये सिनेमा सिर्फ भारत का ही सिनेमा नहीं इससे गुजर रहे है विश्व का सिनेमा इससे गुजर रहा है कि जो ताकतें निरने करती हैं कि कैसा सिनेमा बनना चाहिए वो ताकतें अभी निर्माता भी नहीं रह गया है पहले हम लोग सोचते थे कि जिसके पास कोश है, ट्रेजर है, द्रव्य है, पैसा है, वो तै करेगा, वो तै नहीं करता है, तै अकसर अभिनेता करता है, जिसको हम स्टार कहते हैं, यदि आज एक कहानी किसी एक एक्टर को पसंद आ जाए, तो उसके 100 करोड, 200 करोड सारे पैस है, वो पूरे भारत को उस परस्पेक्टिव में नहीं देख पाते हैं, यदि आप किसी से पूछेंगे कि बांदीपूरा कहा है, ऐसे आपको कई एक्टर मिल जाएंगे, तो उनको पता नहीं होगा, कि वो कश्मीर में है, बांदीपूरा तो दूर है, उनको पतना कहा है, ये भी पता नहीं होगा, तो ये हमारा दुरुभाग है, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि इस तरह के आशेक बहुत लोग विचार कर रहे हैं, लेकिन एक समस्या क्या है, एक समस्या ये है कि आज आप कोई भी काम करिये, उस पर विवाद बहुत होता है, और खास तर पर कश्मीर पर एक सीरीज आ रही थी, थोड़े दिनों के बाद निर्माता को सूचना दे दी गई कि आप लोगों को इंटरेन करिये, कश्मीर की पॉलिटिक्स पर बात मत करिये, जब भी हम गंभीरता से और सच्चाई से बात करने जाएंगे, उसे रोक दिया जाएगा, मैं आपको बताता हूं कि 1991 में आप तब दो साल के रहे होंगे या एक साल के रहे होंगे, 1991 मैं मैंने कहा कि सेफरन फ्लेग, भगवाध्वज, जब भगवाध्वज टेलिवीजन पर दिखाई दिया, तो उस समय की सरकार ने उस सीरिल को रोक दिया, ये कह के रोक दिया कि ये भ स्टिये स्वयम सेवक संग का प्रचार है, हर हर महादेव ये उस समय का नारा नहीं है, और उसको लेकर मेरे और उस समय के ततकालीन सरकार के बीच में बहुत संगहर्श हुआ, सीरिल बैन कर दी गई, एक राजनेतिक मोमिंट से खड़ा हो गया था, इतनी साधारन सी बात के और उससे मुझे लाभ ही हुआ कि फिर मेरे मन में प्रशना है कि अगर ये भगवा का विरोध कर रहे हैं, तो ये जानने की कोशिश करता हूं कि भगवा का इतिहास क्या है, और आज आपको मैं दर्शकों को सुनके हैरानी होगी, आप जाईए का घर पे आभी भी गूगल क देखें, History of National Flag of India, तो आपको पता चलेगा कि वेंकईया नाम के एक युवक ने गांधी जी के पास जो सबसे पहला धज लेकर गया था हैदराबाद में, अगर मेरी तारीक गलत नहीं तो 1931, उसमें लाल और हरा था, सैफरन नहीं था, उसकी एक लंबी कहानी है और उस पर म किया था, कि सैफरन कहा है, हम सिखों का परतेन धित्व कहा है, तो उसके बाद, जो हinhदू उस समय के लीडर थे, कॉंगरस के, उन्होंने इस बाद को सुखर किया कि सैफरन हमको सुखर्य है, लाल हटाया जा सकता है, और इसलिए सैफरन नाय और लाल बाहर निकला, और की आपने पास करके हमने रंगों के साथ जुड़िए धारमिक भावनाओं को हटाने की कोशिष की है। तो मेरे कहन है कात अब दार यह चनऊतिया हैं और यह चनऊतिया हमेशे रहेंगी ऐसा नहीं है। जो नए निर्देशक आएंगे, जवान निर्देशक आएंगे, अभी संभावनाएं भी बहुत बड़ी हो गई है, एक समय, CBFC जिसको हम केंद्रिय फिल्म प्रमानन बोड कहते हैं, जो हमारी फिल्मों को प्रमानित करता है कि क्या देखा जा सकता और क्या नहीं देखा जा सक पर अल्टिमेटली क्या बात होती है, जैसे कई फिल्में आई आपने देखा होगा, कश्मीर से कोई नहीं आई, in fact, कश्मीर के कहानी मेरे पास आई है, जिसमें एक लड़की जो पार्टिसिपेट की थी, मैं आपको बताऊंगा मेरे पास इसमें होगा, तो मेरे कहने का ता जब तक की सावजी भाई ध्यान से सुनिया, ऐसे निर्माता नहीं आते हैं, जो इन सब को धत्ता दिखाएं कि मैं बनाऊंगा, क्योंकि ये देश के लिए जरूरी है, और जब ही हमको महसूस होगा कि जब ये देश के लिए जरूरी है, तो धीरे धीरे वातावरन पिछले वर्ष में जो कुछ भी सिनेमा चला है, मैंने भी एक फिल्म बनाई थी जिसको दर्शकों नहीं देखा, जिसका नाम था संब्राड परत्विराज, तो ये समझ में आगया कि एक बड़ा सितारा भी हमारी बहुत मदद नहीं कर पाता है, एक बहुत बड़ा निर्म करे की भी फिल्म सोचना शुरू करो, तो कर रहे हैं, ये लडाई है और ये लंबी लडाई है, तो धन्यवाद थैंक यू सोमच सर, डॉक्टर चंद्रप्रकास जी ने, जो बात यहां कही है, इतना डीप नॉलेज है, मैंने जैसे कहा एक्सरसाइज भी हो जाए, और बड़िया से उनका आबार भी हो जाए, जो बात उन्होंने कही है, हमारे सब के लिए इतना डीप नॉलेज है, दस मि नहीं पता चल सकता है, जो उन्होंने बात कही है, जब बुक्स की बात करें तो उनको पढ़ने का कम शौक था, आज ऐसा हो रहा है कि बुक्स उनको पढ़ रहे, जब पिता जी ने कहा कि संस्कृत में वो पढ़ाई नहीं करेंगे, और आज वो फिल्म बना रहे हैं का जोश बढ़ करार रखेंगे, मैं विननती करूंगा, हितार्थ दुलक्या, जो गंशंभाई दुलक्या के बेटे है, आज हर एक फैमिली मेंबर भी यहां के सभी का इंट्रोडक्शन करेंगे, सभी को मोका है, सबसे हम भी बात करेंगे, मैं हितार्थ को कहूंगा, next, कौ आएंगे, वो इंट्रोडक्शन दे, thank you. 29 years of age, मेरी उमर में, मुझे इतने सारे महानुभव की अनुभव सुनकर, कैसे अपने जीवन में हम परिवर्तन लाए, या कोई नया बदलाव लाने की सोच लाए, और उसे बरकरार करने के लिए लड़ने लगे, उसकी सोच हमें देने के लिए आप सब पदा रहे हो, इसलि अपने तीसरे पदमश्री मैं बुराना चाहूंगा अपने डॉक्टर अवद किशोर जडिया, जो एक गवर्मेंट अर्यूएदिक डॉक्टर है, वो काफी एक मशूर ऑथर भी रह चुके है, उन्हें एक बुंदेली गवरों के नाम से जाना जाता है, बुंदेली खंडी जो आपको, जिनको पता ना हो, बुंदेली खंडी एक लैंग्वेज है, जो इंडियो आरियन की समई से आया है, और ऐसे इंडिया में हम देखे जाए, तो सेंट्रल इंडिया का जो रीजन है, वो ये डायलोग, ये लैंग्वेज बोलते है, और उन्ही शेत्र में उन्हें पदमश्री मिला है, जो साहित्य और सिक्षा के इवम में उन्हें पदमश्री मिला गया है, उन्होंने एक राजबासा, ब्रज, भुंदेली डायलक्स के उपर पांच किताबे भी लिखी गई है, तो आईए हम उनके ही शक्दों से उनका अनुभव सुनते हैं, मैं रदेप पुर्वक उनका स्वागत करता हूं, thank you. आप सबको प्रणाम करता हूं, मैं बुंदेल खंड से आया हूं, उस छेत्र की बात मैं बाद में करूंगा, अपनी कावियात्र की बाद भी बाद में करूंगा, पहले मैं आप सबको सम्भोधित करता हूं, करपिया ध्यान दें, मैं भाषा का आदमी हूं, और केवल कभी हूं, जबकि मैं चिकिस्ता का छात्र था, चिकिस्ता में ही मेरी नोक्री थी, लेकिन मेरा साहित में बहुत रूशी थी, तो आज समुपस्तित सभी विशिस्ट सम्मानी महानवाव, पद्म सम्मान स्रंखला के नव निर्मित कुटुम्ब के आत्मी सदशगणों, मैं अवद किशोर जड़िया आपका अभीनन्दन और बिर्नम रपनाम करता हूँ, मैं ये बात कल से कह रहा था, कि ये उद्भावना कहां से पैदा हुई, इस कुटुम्ब निर्मान की, मैं ये पिसको पहले भी लिखके लाया था, मुझे इसमर्ण नहीं रहता है, इसलिए मैं लिखके लाया था, और कल भी मैंने इबात करी, आज मैं कहना चाहता हूँ, कि हमारे सुहर दुबान लिए डोलकिया जी महोदय ने, अपनी जिस परी कल्पना को साकार किया, और मैं ये भी कहना चाहता हूँ, कि जितने पद्मस्री वाले लोग हैं, वो आदरनी डोलकिया जी को ये ना कहें, वो जैसे उनके घर के लोग बावु जी कहते हैं, हम सब पूरे देश के लोग भी उनको बावु जी कहें, ये हमारा कोड़ वर्ड हो जाए, तो, हाँ, तो मैं कहता था कि ये परिकल्पना को जो साकार किया, और इस सम्वेलन की जो आयोजना की, ये पारिवारे कनभूती की, पारस परक संबल सहयोग की, पुलक और हर्ष की, आनंद और उतसाह की सर्जना कर रही है, आप सब जानते हैं, मैं ये कहना चाहता हूँ कि जितने पदमुस्री हैं, वे समर्पन के व्यक्ति हैं, किसी भी छेत्र में हो, आप सब का वैसिस्ट, आपकी प्रग्या प्रखरता, आपका काविकोंशल और विमल शार्दा के धवल प्रशाद के अन्वेशन की पुण्ने पता का, जो आप फैरा रहे हैं, क्योंकि जो भी जो काम हो रहा है, वो सब सार्दा की कृपा से हो रहा है, कहते हैं कि शोला कलाएं हैं, जिसका अवतार कृष्ण है, साक्षात कृष्ण है, उसकी चार-चार भेज से चोंसट का विद्याएं पैदा होती है, आप सब लोग किसी न किसी विद्यापे पारंगत हैं, तो मेरा ये मानना है, कि आपके मती की गती जिस तरफ होगी, उसी तरफ आपके रत की गती होगी, क्योंकि स्वारती भी रती में थोड़ा सब्दों का मेरा काम है कविता में मेरा कला पक्षपर काम है तो जो स्वारती है वो भी रती है और स्वारती में भी रती सब्द जुड़ा है तो उस रत पे उस रत पे स्वारती भी बैठा है और उस रत पे परमार्थी भी बैठा है और दोनों रती हैं तो सब्द खुद बताता है कि स्वार्थी भी रती परमार्थी भी रती जैसी मती वैसी गती ऐसो रत भई दुनिया तो दुनिया तो वो रत है तो मैं ये कह रहा था कि आप सबके अन्वेशन की पुण्ड़ पता का तरंगित हो रही है और आप सबकी तपश्या की जो भलत सुर्ती है वो यहां आकार ले रही है आपके तपश्या की भलत सुर्ती के रूप में आकार लेता हुआ ये है सुदर्शन, सुर्भित और मंगल म कुष्माकर की शवी निर्मित हो रही है आप सब जानते हैं कुष्माकर यानि बसंत होता है तो इस बसंत में तमाम लोग बैठे हैं कोई कला संस्कृति का आदर नहीं बैठे थे अभी सिनेमा की बात कर रहे थे तो इस कुष्माकर में कला संस्कृति का रंगीन परिद्रिश् और सिक्षा की तरंगित पताकाईं भी हैं कहीं नाद नृत्य की हमारी बेहन कल बहुत अशी प्रसूती दे रही थी तो ये सारे लोग बैठे हैं तो इस पूरे कुस्बाकर में वसंत में कहीं रंगीन परिद्रश है तो कहीं सिक्षा की तरंगित पताकाएं हैं, कहीं नाद नर्त की कोणन कोणन धोनिया हैं, कहीं नाद नर्त की कोणन कोणन धोनिया हो रही हैं, तो कहीं सोध समुद्र की अतल गहराईयों से निकाले गए मुक्तामणी भी हैं, और मुक्तामणी और प्रवाल की साखाएं, तो देवी प्रकाशित हो रही हैं, कहीं प्रकृति की अमराईया हैं, अभी आदर ने, बाबु जी ने, मैं कल से उनको देख रहा था, तो प्रकृति के ऊपर उनका जो समर्पन है, उस पहले लग से थोड़ी बागे बात करता हूँ मैं, पहले जो मैं लिखके लाया, उसके बाद कल से साम करें, तो मैंने बाबु जी पर चारचे पंतियां लिखी हैं, बेभी आप सुनेंगे, और वो इसलिए नहीं लिखी, वो मैंने जो देखा, वो लिखा, तो मैं ये कहा था, कहीं प्रकृति की अमराईयां, और कहीं नई ललक, कहीं स्वरताल की गमक, कहीं चतुर हैं कितना सोद पर ईक करीं, तो ये सब लोग जो है, वो सारदा को समर्पित हैं, इनकी अकतपश्या है, इनकी एक साधना है, इनका इक्सरम है, और ये सब सारदा का पreshad है, आपके लगन का परिफलन है, तो कितने जाने कला फलकों के, और सोद संसरगों से जन में कीरतिमा की सुगंदित सुर्मनों का यह बसंत अपने चरम बेभव के साथ यहां उपस्तित है और इसकी आयोजना जिस परिवान ने की है वो उनकी उदभावना उनकी सोच बहुत सराइनी है सच मुझ कभी ऐसा नहीं हुआ लोग पदमसी लेके बेड़ जाते थे पर उनको फिर से जो और जो साथना है उसका कारण ये देश की उर्वरा भूमी की भावना की परणीती है ये देश इतनी उर्वरा है आप जैसे लोगों के अपनी तपस्या की तो धरती देने में कोई संकूश नहीं करती है उसने इतना दिया लोग कहते मेरे पिता जी कहा करते थे काले फलदी दीजा नाम, बीजा आज डालिए, कभी निकाल में फलेगा, लेकिन आप लोगों की तपश्या इतनी जल्दी फलेट हुई, मुझे नहीं लगता था, मुझे या किसी को इतनी जल्दी ये सब मिलने वाला है, पर अब वो बात बदल गई है, नया भारत हो गया है, खोज- हूँ, ठीकस्सिक था, रिटायर हो गया हूँ, मैं चालिस साल दियाद में रहा, अने चंदों के, चंदों का परिशकरत है, चंदों को साश्तरियत हदी, तो मैं सोच रहां तक भी एतने बढ़िया, चंद, मैं कभी अपनेeresय चंद पढ़ता था, मैं का भई, इने चंदों क तो कौन समझेगा, क्योंकि वो काफी सिलिस्ट हो गए थे, काफी उनमें अलंकारिकता आई थी, कविता का जो कलापक्ष है, वो ही मैंने पैदा किया है, राज भाशा में, ब्रज भाशा में, और लोग भाशा में, तो मैं ये कह रहा था कि ये भूमी औरवरा है, उसी की परि स्थापना है, ये जो आपका और या मेरा किसी का भी सम्मान हुआ, ये सत्य की, शिव की और सुंदर्ता की स्थापना है, ये इस भूमी के प्रभाव है, इस भारत वर्ष की जय है, ये हमारा आपका कुछ नहीं है, ये तो ऊपर से आया है, ये तो उसकी क्रपा है, भाई, सिब जी महराज, सिब जी डोले के जी बहुत बात करते हैं भगवान के अतरिक्त प्रदेय की, तो ये भारत वर्ष की जय है, ये इसी की विजय है, और इसी का ये सब धरोर हर है, हम सब इसकी अभिर्चना करते हैं, पूजन करते हैं, बंदन करते हैं, हम इसी के जन्य हैं, इस अब लोग जानते हैं, इनके व्यक्तित को मैंने देखा, कि सज्या तो अभिवेक पुरुष करते हैं, जो वेवेक ही होता है, वो सरीर की सज्या नहीं करता है, तो आप जब मैंने उनका साक्षात परिश्य हुआ, तो मैं देख रहा था, कहा गया ना, विद्या ददाती विनय तो ये जो विनय शीलता है इनकी, ये बहुत ही, बहुत ही दर्श्री है, और इतना इनके प्रकृति भी बस गया है, कि कुछ पूछे मती, और पूरे परिवार में उस विनय सीलता की प्रतिकृति है, उसका प्रतिविम्व है, इसलिए कि वो कल बात हो रही थी, कि जो आशर करता है तो आपके आशरण में है आपके परिवार में वो बिने सीलता बस गई है तो मैं ये कह रहा था ये कितने प्राकृतिक हैं और इतने प्राकृतिक हैं कि इनने प्रिकृति से तादात्म कर लिया आप जानते हैं एक प्रिकृति बाहर है एक प्रिकृति भीतर है ये भी लेकिन जब आप उस प्रकृति को आत्म साथ कर लेते हैं, आप से तादात्म हो जाता है, तो आप सिद्ध हो जाते हैं, वो जो एक्स्ट्रा इनको प्रदाय किया गया है इस तरह की तरफ से, वो इसलिए नहीं किया गया, वो इसलिए किया गया है कि ये प्रकृतिस्त हो गया ह इनको प्रकृति पुरुष कहा जाना चाहिए तो कहते हैं आप सब जानते हैं कि ब्रह्म हो प्रकृति और मनुष्य तीन चीजों ही सारी सिर्ष्टि को है तरथा यही चीजे हैं अब उसमें से स्रीमान ने मनुष्य और प्रकृति को एक कर लिया है तो इश्टर क्या करेगा भाई वो तो एक्स्टर ही देगा आप प्रकृतिस्त हो गए हैं और प्रकृति को आत्म साथ करना बहुत बड़ी चीज तो इनकी बाही प्रकृति से इनकी अंतर प्रकृति एकाकार हो गई है ये कुछ नहीं सोचते हैं ये तो जो प्रकृति करती है वो ही करते है जो करना चाहिए व्यक्ति को वो ही ये करते है और हम देख रहे हैं कि इनकी सहज्ता, सरल्ता इनका क्रिया व्यापार आचार, व्योहर विशार सब कुछ प्रकृतिक है कहीं कोई कृतिमता दिखती नहीं अब कृतिमता नहीं दिखती तो आदमी तो सहज है सहज का मतलब ही होता है जो सहज है जो साथ में ही पैदा हुआ सहज और जय जो साथ में पैदा हुआ वो सहज है यह सहज ही है इनका यह कुछ बनाने से बनना नहीं है घटाने से घटना नहीं है, इनको तो प्रकृति के अन्कूल लेना, तो प्रकृति इनके अन्कूलन है, जब प्रकृति के ये अन्कूल है, तो ये प्रकृति इनके अन्कूल है, और मैं ये देख रहा हूं कि इनकी कृति भी प्रकृति है, तो ये कृति इनकी प्रकृति से मे तोर है इस तब देखके हम लोग कल से बड़े पुलकित हैं बड़े रोमांचित हैं कि आपने ये सब आयोजन किया हम सब को बुलाया और एक इस लोग आप सब लोग जानतों के विद्वान लोग बैठे हुए हैं आयम निजा परोवेती गणनाम लगुचे तशाम उदार शरिता नाम तू वशुधाई वे कुटूम बखं तो पहले लाइन कहनी तो है कि जरूवत नहीं थी लकिन कहना है बहुत जरूरी है वो कहते है कि आपना और पराया इसमें तो तमाम लोग जुड़े हैं यह मेरा है तेरा मैं अपने लिए करू तेरा लिए क्यों करू अयम निजाह परावेत दो तो गणनाम लगुचे तशाम लेकिन उदार शरिता नाम तू वशुधाईव कुटूम वकम वशुधाईव कुटूम उसी को लगता है लग सकता है उसी को सूच सकता है वो ही सोच सकता है जो उदार शरित हो जिसका शरित उदार है आप देख रहे हैं कैसा सब का सही होगी लेते हैं उदार तक ही बात नहीं कर रहे हैं तो वो तो सब जानते हैं तभी इनके अंदर वशुधाईव कुटूम कम की भावना बताओं मैं कलातीर्थ खजुराओ का जो डिस्टिक है मद्द परदेश शतरपूर से वहां से मैं आया हूँ और राजवाइद परिवार में मेरा जन्म हुआ अगर कोई दूसरे से तीसरा स्वर लगा देता था तो पता देते था बहुत कभी थे लेखक थे उनका सारा बड़े विद्वान और सहाज प्रकृतिके थे उनका प्रभाव मेर उपर पड़ा मैं चिकिस्टा कभी द्यार थी था लेकिन उनके सानेद में उनकी जब गोश्चियां चलती थी तो मैं विद्वानों को सुनता था रामयाण की उपर उनकी एक पुस्तक थी चार सो प्रिष्ट की तो उनकी सराहना और उनका प्रोशाहन ही मेरी उन्नती का कारण बना तो मैंने उन्हें सु सत्तर में जीवाजी विश्विद्याले से आयरवेद की बी एमस की डिगरी प्राप्त की थी उसमें मेरा सुड़न पदक था और परन्तु मेरा मन कावी की तरफ जादा जाता था मैंने सभी प्राचीन कवियों को पढ़ा और मेरा मन कविता के कलापक्ष पर भहत आकर्ष्ट हुआ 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 यह कि मैं 20 साल का था तब मुझे साहित्य लंकार की उपादी दे गई और मैंने मेरी पहली पु तमाम सम्मान मिले ही हैं जैसे सब आप लोगों को मिलते ही रहते हैं लेकिन उसमें से एकाद दो लेखनी हैं वो मैं बताता हूँ उत्तरपरदेस हिंदी संस्थान का एक पुरुशकार था जो लोक भाषा के लिए अखिल भरती इस तर पर एक भाषा को दिया जाना था और वो बुंदेली के लिए मुझे बारा में दिया गया और मेरा जो काम है वो राज भाषा ब्रज भाषा और लोग भाषा में लेकिन केवल कला पक्ष पर है क्यूं कि मैंने देखा कि करीब पचास बरसों से कविता का जो भाव पक्ष है वो तो सब लिख रहे हैं कला पक्ष पर कोई काम नहीं हुआ और जिस बुंदेल खंड से मैं आया हूं आप सबको मालूं होगा कि पहला अश्यारी कवी हिंदी साहित्य का कवींद्र केशव बुंदेल खंड में हुए जिनकी रामचंद्री का इतनी कट्किलिस्ट है कहते थे कि जाको देन न चहें विदाई ज़्वान कहते हैं कि वो सब्दों का अजायब घर है कहते है केशव को कठिन कावी का प्रेथ है इस तरह से तो जो उनने कलापक्ष किया उस पर मेरी रूशी गई और इस बीच एक और आप लोगों की क्रपासे शारदा के प्रशाद से मेरी चार कवीताएं एहमें प्रिवियस में और फाइनल में लाग हुई हैं तमाम ओडिजर्टेशन और पीएजडी तो हो ही रहे हैं इस तरह से मैंने तमाम जगे बुंदेली का प्रतनीदित्ट किया कई लोगों ने मेरे उपार आलेक लिके मैंने उनके उपर लिके इस तरह से पांच पुस्ते के मेर जाती है पूरा चंद दोनों तरफ पैरले जा रहा है इस तरह से मेरा थोड़ा काम है और परिश्कृत बुंदेली या कहने जी सास्त्री बुंदेली सास्त्री राजभाशा परिश्कृत राजभाशा और ब्रजभाशा इस तरह से उसको मैंने देखा कि इसका अलंकरन इसक कभी हुए, पदमाकर कभी हुए, तुलसीदाजी हुए, मेलती सरण गुप्त हुए, इस तरह से मैं उस छोटी सी गुंदिल खंड से आया हूँ और मेरा जो कविता का काम है वो मैं चाहता हूँ आप एक छोटी कविता सुनें और ताकि ये बल्कि एक छंद ही सुन लें आप, जो कला जो शिल्प के छेतर से है और वो गोपी गीता का छंद है और मैं उसको आपको सेवा में रखता हूँ वो इसमें आप देखिए कावे कावे का जो कला पक्ष है वो कैसे प्रिक्टित हुआ है, रूपक है बाश्वरी का उधव का जो गोपियों के लिए जाते है जो भ्रहमर गीत है उस परंपरा का ये गीत है ये पूरा सतक है उसका एक छंद रखता हूँ वो उधव कहते हैं गोपियों से देखिए सब लोग बहुत द्याल से सुनिये क्योंकि ये सब्दों का खेल है और ये कला पक्ष जो है वो मस्तिस के सुना जाता है भाव पक्ष हिर्दय से सुना जाता है तो आप सब इस चंद को बहुत सुनें कल में देख रहा था तमाम लोग साहित्तिक विर्थी के हमारे परिवार के लोग भी है तो इस चंद को बहुत द्याल से सुनिये वो उधव कहता है गोपियों से वंशन निजत्यागी तुम तो अपना वंश छोड़के आई हो रूपक है बासुरी का बासुरी जो बनती है तो माज से काटी जाती है लड़की जब परिवार से अलग होती है तो वंश का श्लेश है वंशन ने जत्यागी ऐसे वंश की बनी हो अंश कान के करों में नाचति सी मुरली हो तुम वो कहता तुम तुम मुरली हो जो अपने वंस को छोड़ के आई है और बासुरी भी वंस छोड़ के बनती है और लड़की भी अपने वंस छोड़ के उसका गोतर बदा जाता है वंस ने जित्याग ऐसे वंस की बनी हो अंश कान के करों में नाचती सी मूर ली हो तुम सब्त स्रोत शों को देखिए बासुरी में साथ छिद्र होते हैं स्रोत सब्द जो है वो स्वर विज्ञान का सब्द नहीं है वो सारीर विज्ञान का सब्द है और सब्त स्रोत शों को संयोग से जतने वासुरी में छ्षद्र होते हैं नायका में भी उतने ही छ्षद्र होते हैं और जब छ्षद्रों को छेड़ते हैं तो उसमें से राग निकलता है राग का भी शलेष है, राग राग नी और राग मने शले है, वशने जित्यागी ऐसे वश की बनी हो, अंश कान के करों में नाचती सी मुरली हो, तुम सब तुस्रों तुशों को पराधीन करने पे, नायक नायक भी जब किसी नायका के नेत्रबंद करता है, तो उसमें राग पैदा होता है, आपने छिद्रों को छेड़ा, राग पैदा हुआ, बाशुरी में छिद्रों को छेड़ा, राग पैदा हुआ, वंश को छोड़ा, वंश ने जित्यागी ऐसे वंश की बनी हो, वंश कान के करों में नाचती सी मुरली हो तुम, सब तुसरोत शों को, पराधीन करने पे राग रंग की लखीर खाचती सी मुरली हो TUM मुख चुमती हो यह उत्परेक्षा लंकर रहा है दो खेवे ुजु भासुरी के दो उठ होते हैं और कृष्ण के भी के चुमाबती अधरो, उत प्रेक्षा होती है, तू मुख्चूमरी है, या तू उसका मुख्चूमरी है, अपना मुख्चूमरी है, मुख्चूमती हो, के चुमाबती अधरो, कैन हो सुरो में, अब इसमें, आप देखें, जो कलापक्ष होता है, इसमें एक सब्दाया है, को जब भंग सभंगे इमक करते हैं, तो जब सू को हटा देते हैं, तो रस रह जाता है, जब सा को हटा देते हैं, तो सुर रह जाता है, सुर के भी दो अर्थ होते, सुर जो राग रागनी में निकलता है, सुर मने देवता, ये कृष्ण है, कि कोई ग्वाले का लड़का है, तो सुरस को तीन जगे से जब तोड़ते हैं, तो यह सभंग अगवन बतता है, मुख चूमती हो, कैचुमावती अधर, कैन हो सुर में, सुर में सुरस, सुरस जाचती सी मुरली हो तुम, साहित्या में खूब ज्यान है, जिनोंने अपनी कविताई में हमें आसानी से समझा दिया, थेंक यू सभी को. हालो, फिर से पदारे सभी महमानगन का तेह दिल से स्वागत है, परमादनी अस्री रामकृष्ण एक्सपोर्ट से पदारे स्रियांस भाई का भी तेह दिल से स्वागत करते हैं, अभिवादन करते हैं इस पावन अउसर पर, और मुँग गुजराती मा कऊ तो सुरत सहर नो आयां बदू क्रीम बैठू छे, रदै थी अरिकुष्ण परिवार एने आवकारे से, अभिवादन करे से, आजना कार्यक्रम माटे आप सवे पुरो दिवस, आखो दिवस आयां तमे फालवो छे, जिवन मा काक नवु शिखवा माटे, नवु जानवा माटे, आ तमाम पद्म एवोडी ना वक्तविया माथी आपने काक आपना जिवन मा उतर्वा माटे आया जेरे, आप सब उपस्ति थ्यास होत्यारे, फरी फरी स्वागत करूचू, आपने सान सुधी, आविज रितना आपने स्थान या जालवी राख्षू, बद्दा ने आपने दिल्थी सांबलचू, तो नेक्स्ट, नेक्स्ट हूँ, जिया भावी एटले राजेशव ढ़ाय आधर्मापत्न विनंति करिष बनने उ स्थेज उपर साथे आवे, आने नेक्स्ट कॉना आउष्य को शेते थेक्आ है, राजेशव ब्राजेशव द्खники अने गुड आफ्टरनून आवरिवन, डायलोग उन जर्णी ऑफ पद्मा आवर्डीज, और हमारे निमंतरन को थ्यान में रखते हुए, समय की वो लेके आए, फैमिली मेंबर्स इनके लिए में हार्दिक स्वागत करती हूँ, और ये फंक्शन तो अनेक्स्पेक्टर था, अंकल, हमारे लिए ये बहुत बड़ा मोटिवेशन है, और आज मैं, as a family member, आपको ये promise देती हूँ, कि मैं खुद भी कुछ ऐसा अचिव करूँगी, कि आपके पद पे ही चले, और कुछ भी छोटा मोटा जो भी हो, contribution करे, as a social worker, और मेरे बच्चों को भी मैं ऐसी परवरिश दू को promise करते हूँ आज, आज जिन के बारे में मुझे बोलने के लिए ये मिला है तक वो है श्रीमती बसंती देवी जी, वो एक सामजिक कार्य करता है, वो उतराखन के कुमावक्षेत्र में महिला शोशक्तिकरण और परियावरन सवराउक्षन की दिशा में अपने परयासों के के लिए जानी जाती है, उन्होंने बसंती जी ने कस्तुर्बा महिला उत्थान मंडल, लक्ष्मी आश्रम कौसानी, अल्मोडा के साथ वो जूड गई, उन्होंने महिला समोहों के माधियम से वनों को बचाने के लिए अभ्यान शुरू किया, और गरेलु हिंसा तथा महिला के प्रति अत्याचारों को रोकने के लिए जन जागरुत्ता भी शुरू की, उन्होंने बालवीवा के विरुद जागरुत्ता पैदा करने का भी प्रयास किया, श्रिमती बसंती जी उनके निस्वार्थ विशिष्ट सामजिक कारियों के लिए नारी शक्ती पूरसकार, दे आपने श्रगल किया है, उनकी हम एक जाखी दिखाए, श्रिमती बसंती देवी जी संती देवी समाज सेवा क्या कहें, सबको परणाम, मैं बसंती देवी हूँ, उत्राखंड पिथोड़ागर की रहने वाली, तो मैं पिथोड़ागर गाओं में रही, और बार साल में साधी होगी, उसके बार बिध्वा होगी, तब फिर उसके बार मैं अपने मैके आगे, सस्वार मिला, और खौकोट में हुआ पोखरिया लोगों के वहाँ, वो ग्यार में पढ़ता था, जिस दिन साधी हुई, और उसके बाद दो साल, तीन साल में जैसे भार पूरा किया, और एक साल की रेट्रेनिक की, टीचर की, तो जैसे ही नौकरी लगी, एक मेहना, दो मेहना हुआ था, खतम हो गया, तो उसके बाद, क्योंकि उन दिनों लड़कियों को पढ़ाते नहीं थे, पहले चार पड़ी में, चार पास हुई, पांच का छमाई पेपर दिया, और बारशिक पेपर के लिए दूसरे स्कूल में नहीं जाने देते थे, कहते थे, ये तो लड़किया हैं, आब इनको तो खास काटना, लकड़ी काटना, और घर का काम करना है, गाई भैस पालने हैं, तो पढ़ लिखकर क्या करते हैं, तो साधी होगी, तो उसके बाद वो हतम हो गया, तो मेरी साध कहती थी, कि इसने मेरे लड़के को तो इसने ही खाया, तो न वो बोलती थी, न खाना देती थी, कुछ भी वो नहीं करती थी, तब उसके 10-15 दिन होने के बाद, अब मैंने सोचा, कि कम से कम मैं मा के पाह जाओंगी, तो वो खाना तो देगी, बोल तो सही, और मैं यहां क्या करूँ, तो मैं अपने दिग्रा गाओं में अपने मायके गई, उन दिनों तो न कपड़े, न कुछ न कुछ न कुछ एक जोड़ी, दो जोड़ी कपड़े होए उनी को लेकर, तो मेरे पिता जी, तो बिहार पुलिस में थे, पहले तो आर्मी में को ऐसा ऐसा हो गया करके, तब जब दो रास्ते थे, एक रास्ते से तो मैं आई, दूसरे रास्ते से मेरे पिता जी मुझे देखने वहां आये, ख्वांकोट आये, तो अलग-अलग रास्ते से, और फिर मेरे सास से मुने पिता जी ने कहा होगा, मेरे लड़की कहा है, मैं उ अवसके ते इतनी कम उम्र में ऐसा ऐसा हो गया, पता नहीं कहा गई तुम्हारी लडकी भाग गई होगी, चले गई होगी हमको कुछ नहीं पता है। करके तो मेरे पिताजी ने कहा कि अब मेरी लड़की अपने मां के पास गई होगी फिर मैं तो उपर के रास्ते आया तो साय तो नीचे के रास्ते गई होगी तो ऐसा करके फिर जब से मैं वहां से वहां गई तब से क्योंकि एक ही लड़का हुआ उनका भी वह खत्म हो गया त गाई भेंसों को पालना, ये काम तो फिर मेरे चाचा, एक चाची के लग, जो भाई था, तो उसकी लड़की का बिकलांग पैर था, तो उन्होंने कौसानी, लक्षमी आर्सम कौसानी में, वो आर्सम था, वहाँ पढ़ाने के लिए भेजा, तो उन्होंने मेरे से कहा, बेटी नातनी, तुम अभी इतनी छोटी हो, और अभी से ऐसे क्या काम करते हो, तुमको लक्षमी आर्सम कौसानी में, पढ़ने जाना चे, ये वहाँ वहाँ का पता है, और उन्होंने राधा दिदी का नाम दिया, वो वहाँ की उस समय मंत्री थी, और फिर उनको मैंने पत्र कि मेरा ऐसा ऐसा है, मैं क्या करूं, तो उन्होंने कहा, आजाओ यहाँ, यहाँ तो लड़कियों के लिए, और यह आस्रम खोला है, क्योंकि भारत आजात के समय गांधी जी की सिस्या हमारी सल्ला बहन जी, जो भी देशी थी, और तो कैथरीन हेलोने मुन का नाम था, और ज करती हैं, और इनकी बुद्धी का विकासी नहीं है, जब भारत आजाद हो जाएगा, तो मैं लड़कियों के लिए, इस्कूल खोलूंगी, और उनको मैं पढ़ाऊंगी, तो उन्होंने भीर बात में, लक्षमी आसम में, कस्तुर्भा महला उत्थान मंडल लक्षमी आसम कर करके वो इस्कूल खोला, तो उसमें पढ़ने लिखने का सब अभी कोई डॉक्टर हैं, कोई इंजिनियर हैं, कोई टीचर हैं, कोई नर्स हैं, इस परकार से वहां पढ़ाई लिखाई करके तो ये काम किया, जब मैं दो तिन साल लड़कियों मैं मा के साथ रही, तो उसके बाद गई, तो वहां फिर उस समय तो मैं बड़ी होगी थी, छोटे-छोटे बच्चे पढ़ते दे, कोई दो में, कोई तीन में, कोई चार में, तो दीदी ने कहा, बसंती, अब तो तुम तो बड़ी होगी हो, एक साल की कताई बुनाई की ट्रेनी कर लो, और उसके बाद पिर आगे देखंगे, तो एक साल की कताई बुनाई की ट्रेनी की, उसके बाद फिर दीदी ने कहा, और मैं तो उनीस सो अशी में गई वहां, लक्षमी आश्म कौसान ही मैं, तो उन्होंने पिर उसके बाद, और जब एक साल की कताई बुनाई ट्रेनी के बाद फिर उन्हो उन्हें कहा कि जब लड़कियों को स्कूल भेजते ही नहीं हैं तो हम गाओं में स्कूल खोलेंगे तो बालवारी गाओं गाओं में खोली तो मैं भी बालवारी का काम करने लगी तो सुवाखान में हरीजन गाओं में मैंने उन लड़कियों को पढ़ाने के लिए गई कोई न करनी है पढ़ लिखकर क्या करेंगे इनको तो घासी काटना है गाओं का घर का काम करना है खेती का काम करना है तो पढ़ ले तो मैंने उनसे कहा कि जिए दिन शादी करोगे शादी की तैयारी हो जाएगी तो जिए शादी करोगे अभी तो कुछ भी नहीं हो रहा है तुमारे यहां तो इसको इसकूल में पढ़ने दो तब फिर वो आने लगे बालवाडी में तो कम से कम 40-50 लड़कियां और छोटे-छोटे लड़के भी आते थे तो वो नाज, गाना, कविता, कहानी, पढ़ना, लिखना सब उनको हम सिखाते थे बालवाडी में एक बालवाडी से लेकर 200 गाओं में बालवाडी चलाई तो फिर उसके बाद हम साल भर में महला मेला करते थे और वो क्या है बालवाडी का मेला, बाल मेला करते थे तो डियम अश्जम को भी बुलाया दनिया छेत्र में तो दो सो गाओं में जब बालवाडी खोली तो साल भर में जब हम बाल मेला करते थे डियम अश्जम साब को और पुलिस वालों को थानेदारों को सब को पुलाते थे उनके मापिताजी लोगों को भी तो उनका पढ़ना, लिखना, गाना, बजाना, नाटक, कविताय, कहानियां सब माइक में इतनी अच्छी तरह बोलते थे छोटे छोटे बच्चे भी तो उन्होंने कहा कि고 अरे, यहां तो देखो उत्राखंड में यहां पालवाडिया यह गागवा में स्कूल खोल ले हैं, और यह तो पूरे भारत में होना चाहिए. तब उन्होंने सरकार के द्वारा 20 साल तो मैंने दनिया च्छेतर में बालवाड़ी का और महला ससक्तिकरन के लिए वहां काम किया तो उन्होंने भी आगनबाड़ी और मीनी आगनबाड़ी खोली पूरे भारत में तब हमको लगता है कि आसम के द्वारा जो हमने बालवाडी का काम किया तो उसी के उससे तो आज मीनी आगनबाडी और आगनबाडी खुली है तो हमारे बहनों को बेटियों को या बहूं को रोजगार मिलना है और सोटे बच्चे से लेकर बढ़े तक पढ़ने लिखने लग अब उनके लिए कोई परिशानी नहीं है पहले तो लड़कियों को पढ़ाते ही नहीं थे ऐसे करके यह अच्छा लगता है फिर और हमारे कौशानी छेतर में इतनी परिशानी थी उन गाहों में तो फिर राधा दिदी नहीं कहा मेरे से बसंती जो काम तुमने दन्या छेतर में किया तो उसको अब कोशानी छेतर में करना है कि यहां तो कोशी नदी सूख गई है और महलें पूरा जंगल काड़ दे रही हैं और इतने बड़े-बड़े पंद्र पंद्र शोल-शोल कंखले लकड़ी के वहां रखके वह शड़ जाते थे उनको फैंक देते थे और गाओं में दस तिन गाओं में जाकर कोई बहुए नहीं मिली तो फिर मैंने उनसे कहा उनके साथ ससुरूं से कि मैं दस दिन तुम्हारे गाओं मा आगी हैं आगी हूं कोशी नदी सूख गई है तुम्हारी इतनी अच्छी खेती है इतनी अच्छी सबजी होती है सब कुछ तुम कहीं से बाहर से मोल नहीं लेते हो और जब पानी नहीं रहेगा तो हम जिंदा कोई भी जिंदा कैसे रहेंगे खाने के बिना तो एक मेहना पंदर दिन तो जिंदे रह सकते हैं पाने के बिना तो एक दिन भी नहीं रहेंगे जब कोशी नदी में पानी सूप गया है, अलमोडे में पानी नहीं जाने वाला हुआ, क्योंकि कोशी नदी नीचे हुई और अलमोडा इतने उपपर हुआ, तो वहाँ पानी नहीं हुआ, ऐसे, तो सास असुर कहने वाले हुए उनके, यह तो डियम का कहना नहीं मानेंगे, त सास लोग कहने वाले हुए एक एक पशेरी भात खानी एक एक पशेरी अगर ये जंगल के लकड़ी निलाएंगे बांज निलाएंगे तो इनका क्या काम है तो फिर एक दिन मैंने सोचा दस दिन मैं गाओं में जाकर कोई नहीं मिले हैं तो अब मैं जंगल के रास्ते महलाओं स तो मैंने कहा अरे मैं दस दिन तुम्हारे गाओ माई तुम कोई मिले इनी आज मिल गए हो तो हम यह करते हैं कि जब पानी नहीं रहेगा तुम बताओ कि तुम ने भाबर खरीदा है जमीन जब पानी नहीं रहेंगे तो जिंदा कैसे रहेंगे खेती कैसे होगी सबजी कैसे हो क्या तुम भावर जाने वाले हो? Не रहोगे यहाँ. तो उन्होंने कहा कि दिदी यह बात थो हमसे किसी ने कही एक हमिचो, क्या एक हम जो क्या काड़ते हैं, तो यहाँ तो यह सब पूर Linhation में ऐसे जंगल कारते हैं. मैंने कहा, तुम मेरा साथ दोगे, तुम मेरा साथ दोगे, मैं तुम्हारा साथ दूंगी, तो तुम्हारे गाओं में संगठन, तुम्हारा संगठन, मैं अभी बनाते हूं महला मंगल दल, और कल से दूसरे दूसरे गाव में जाएंगे तो वहाँ बनाएंगे तो सब एक हो जाएंगे तो हम जंगल बचाएंगे पानी बचाएंगे तो सब ठीक हो जाएगा तो उन्होंने कहा कि हाँ ठीक है फिर और मैंने कहा तुम अभी मैं तुम्हारा संगठन बनाती हूँ मैं हला मंगल दल बनाती हूँ और ये दराती और रस्षी लेकर वापस जाओगे काटोगे नीपेड फिर कल से झालाइ धाला खक ऑपनी कुर प्लबनाती हमने काटोगे काट क Украї लेकर और क्या बनाती हूँ वालाइ बनाती हूँ झालाइ झाल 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 और तुमको इतना तो पता होना चाहिए जितनी जरुवत है उतना वह काम करना और आपसी तालमेल अच्छा होना चाहिए जब परिवारी एक नहीं होगा गाउं एक नहीं होगा तो आगे के जो बच्चे हैं वह बच्चे कैसे आगे बढ़ेंगे तो भाई लोग अपनी दुक कूल भी जा रहा है तो वो कहेंगे देखो यह क्या हो रहा है जा एक घर कर रहा है तो अगर आपसी तालमेल अच्छा करो ऐसे रहोगे तो आगे के पीड़ी क्या बनेगी हमारी तो इस परकार से उनको समझाया और महलाए तो फिर उसी समय चले गई और गाउम जाकर दूसरे दिन से फिर हम दूसरे दूसरे गाउम गए सब जगह संगठन बनाया पर वो उनके पती मुझे भी गाली करते थे डाढ़ते थे कहते थे यह तो इसका तो घरबार नहीं है यह आसम में रहती है और हमारे बहूं को हमारे लोगों को भड़का रही है और ऐसे ऐसे करके तो फिर उन्होंने महलाओं ने कहा दी दी और इनका बूरा मत मानों यह ऐसे ही है हम आपके सा आप हमारे साथ हैं तो हम आपके साथ हैं तो हम पूरा जो छेत्र है उस छेत्र में महला संगठन बनाएंगे मैंने कहा मैं तो नैपाल भी गई भोटान भी गई बंगला देश भी गई और गड़वाल में भी गई पहले वहां भी जंगल काटके पानी की कमी होगी थी फिर उन काम हमको भी करना है संकल्प लेना है ति कोशी नदी के पास जाकर कि मा आप ने हमको बचाया हम गवार थे हमने आपको खतम किया अब हम आप से मापी चाहते हैं कि अब हम जंगल मने कहा चोड़ी पत्ती वाला जंगल नी काटना है अगर तुम को लकडी चाहिए तो चीड का पेड काटना है और हम अप्लिकेशन बन विभाग के उससे ले लेंगे पैसा हम उनको नहीं देंगे तो जो मकान बन रहा है या किसी की साधी हो रही है उसमें लकडी चाहिए तो हम उनको अप्लिकेशन देंगे और उनसे साब कह देंगे कि हम पैसा नहीं देंगे अप्लिक मैं कोशी से लेकर जहां से सिरोत था कोशी का और वहां से संकल्प लिया मैंने कहा सबसे तुम संकल्प ले लो कहो माता जी लोगो कि आपने हमको बचाया हम अग्यान थे हमने आपको खतम किया अब आज से हम कच्छी लकडी नहीं काटेंगे बांज नहीं काटेंगे आपको हम आपको हम जिन्दा करेंगे, आपको बचाएंगे, आप हमको बचाएंगी करके, तो पले दिन की पधियात्रा की वहां काटली से लेकर राम नगर तक, तो सब को हाथ में पानी रखके, मैंने कहा कहो कि हम अग्यान थे, अब हम, हमको जानकारी मिल गई है, हम आपको बचाएंगे, तो ऐसे करके जो चार महला और फिर दो तीन, दो साल में फिर मैंने गांवालों से कहा, बताओ, आप क्या हो रहा है, तुम्हारे इस इलाके में दे रहे हैं कि नहीं लड़कियों को साधी हो रही है, नहीं लड़को में भी जा रहे हैं, साधी में भी जा रहे हैं, अब तो सराप पीकर हमको मारते, मारते, डराते, गाली गलोज भी नहीं करते हैं, सास असुर भी अच्छे हो गया है, पती लोग भी अच्छे हो गया है, जब वो दुकानों में खेलते थे, मलब जुआ खेलते थे, सराप पी और जवान लोगों से कहा भायों से तो पति-पत्नी का रिष्टा बराबर है उनका काम और उसका ब्योहार उनका समंद भी एक है तो वो काम कर रहे हैं तो तुम भी उनका साथ दो तभी तो तुम्हारे जो बच्चे हैं आगे के पीड़ी अच्छी होगी उनको भी तो मार्ग दर्शन देना है उनको तो ज्यान देना है ऐसे करके फिर उसके बाद जब मैं गाओं गाओं में जाती थी बावराश्ते से जा रही हूं महां दुकाने हैं वो तो उस समय अगर वो तास भी खेल रहे हैं या पीड़ी शिगरण भी पी रहे हैं तो उसको छोड़ देंगे दीदी आगी ऐसे करके धार्मी किताब है और अकबार पढ़ने लग जाएंगे अच्छा ब्योहार करने लग जाएंगे इससे गाओं में इतना वातावरण इतना अच्छा हो गया महलाओं ने जब महलाएं फिर उन्होंने कसम खाई कि हम आप जंगल निगा तब से फिर और वहां ना मार काट हुई ना लड़ाई जगड़ा हुआ ना कुछ ऐसे करके वो आगे काम करने लगे तो वहां के एक दैनिक जागरण वाले थे भाई हमारे और एक वोकिल साप थे और उन्होंने कहा कि हमारी दीदी बसंती दीदी पिथोड़ागर जिले की है और हमारे छेतर में इतने सालों से ऐसा काम कर रही हैं लोग तो नेता लोगों के साथ मिलकर कहते हैं कि वो हमारे लोग हैं उन्होंने ये काम किया ये काम किया और उनको सम्मानित करो ये करो तो ह व्हारी दीदी को क्यों नहीं कर रहे हैं ऐसे करके उन्होंने आगे को ये बढ़ाया था उसके बार मुझे भी बहुत जगह फिर सम्मान मिला महला ससक्ति करण के लिए भी ये जो परण मुखर जी थे उन्होंने मुझे सम्मानित किया और उन्होंने तो एक लाख रुप्या भी दिया मुझे और उसके लिए फिर ये पदमस्री अवाड जो मिला और इसमें भी इसे आगे भी का दिल्ली भी बंबई भी पठान कोड भी देहरादून भी अलमोडा भी लखनाव भी और पिथोडागर में भी कितनी कितनी जगह ऐसे लोगों ने बुला कर सम्मानित किय कि हमारे इलाके को और हमारे यहां आपने इतना अच्छा काम किया और आगे भी अच्छा है आज मैं आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूं कि यहां बुलाया और यहां बुलाकर मुझे तो गुजरात में आपकी कंपनी को देकर आपका इलाका देकर बहुत बढ़िया लगा, मैं तो चाहती हूँ कि मैं यहां रहूं, तो मैं यह चाहती भी हूँ, कि ऐसा ही, जो यहां कमपनी खुली है, हमारे उत्राखंड में, पिथोड़ागर जिले में, अलमोडे जिले में, नैनी ताल में, जहां जहां भी है, धार्चुला और डिडी हार जहां भी है, कि वहां के लोग इधर उधर कहां न भागें, तो ऐसे काम करें, जैसे यहां आकर मुझे इतना अच्छा लगा, कि साथ हजार लोग यहां काम करते हैं, और नशा मुक्त हैं, मानस मुक्त हैं, इतना अच्छा समाज बनाया है मैं तो अपने दाजी को बहुत बहुत प्रणाम करती हूँ तो आपने हमारे ये भारत में सब जगह आपका सम्मान हो और आपने जो इसनित यहां बनाई है लोगों को जैसे आगे बढ़ाया है सब को बढ़ाना है और हमारी देभ भूमी उत्राखंडे और हमारा भारत महान बने आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का तो ये आपने हमको आगे बढ़ाना है धन्यवाद थैंक यू बसंति देवी जी का मैं थैंक यू कहूंगा एक छोटे से घर से जो बच्पन से जैसे जब से साधी उनके बाद तुरंत विद्वा होके फिर सोशल काम आगे बढ़ा के महिला सक्तिकरन पे काम करके उनका नाम आगे बढ़ा के उनको पदमसरी एवर्ड मिला बहुत बहुत ग्राउंड लेवल से काम करते हुए वो आगे बढ़िये खुब अच्छी लगी उनकी वारता थैंक यू अभी मैं आगे आशू और पूजा दोलक्या मैं ये दोनों को स्टेज पर बुलाऊंगा आशू जो पिंटू उसकी धर्मपत्नी है पूजा जो ब्रिजेश की धर्मपत्नी है तो मैं उन दोनों को विननती करूँगा कि स्टेज पर आए और अगले स्पीकर के बारे में बताए सबको जई स्वामी नाराइण जई स्वामी नाराइण दे जर्णियो फद्मा आवर्ड्स टूथाउजन टू के सभी महिमान को मैं हार्दिक स्वागत करती हूँ आज इतना अच्छा माहूल है और एक बात करने का और मन हो रहा है कि भरोसा जीता जाता है मांगा नहीं जाता है बरोसा जीता जाता है मांगा नहीं जाता है यह वो दौलत है जिसे पाया जाता है कमाया नहीं जाता यह वो दौलत है जिसे पाया जाता है कमाया नहीं जाता तो सबने आज वो पाया है और बहुत अच्छा लग रहा है कि सब अपने किम्ती समय निकाल की इधर आये हो और एक बात वो भी करने का था कि आप सब अच्छे इतने काम कर रहे हो और उसकी सफलता में आप आगे हो तो मैं भगवान से यही दुआ मांगूगी कि पूरी दुनिया को खुश रखते भगवान आप इन सब की जो भी मनो कामना है वो भी पूरा करो मैं एक वो अपनी मन से दुआ कर रहे हूँ कि आप सब की हर मनो कामना पूरी हो अभी मैं आगे बढ़ूंगी आगे में बात करोंगी सुश्री नलिनी अस्थाना सुश्री नलिनी अस्थाना उसका जनम 5 नवंबर 1955 को आगरा उत्तर प्रदिश में हुआ था सुश्री नलिनी वारांसी घराने के गुरु जितेंद्र महराज की सिश्या है जो कथक नुत्य की मंदिर शैली के प्रतिसादक है सुश्री नलीनी अस्थाना नुत्य युगल और अपनी बड़ी बहन कमलीनी अस्थाना की साथी के रुप में सुप्रसिद है उसके लिए उसको पद्मश्री मिला है उन्होंने spiritualism in dance relation of dance with yoga पुस्त के लिखी है इन में रुत्य को मोक्ष के माध्यम के रुप में चित्रित किया गया है सुश्री निलीनी ने 1500 से अधिक छात्राओं को शिक्षित किया जो अब एक भारत स्रेष्ट भारत के पत प्रदशक है उन्होंने संगित नाटक एकेडामी संस्कृती मंत्राले के साथ कठक यात्रा नुरुत्य के चिकित्सक, महत्व योग और मुद्रा विग्नान के साथ नुरुत्य का सबंधी जेसी तीन परियोजनाओं पर भी कार्य किया है सुश्री नलीनी संगित का Institute of Performing Arts में पढ़ा रही है 1984 से Academic Institute of World में आयोजित उनकी व्याख्यान श्रुंकला की व्यापक प्रशंशा की जाती है पिछले दो दशक में उन्होंने संगित रुत्य चिकित्सा के माध्यम से एकागरता, इच्छा शक्ती, नैत्रद्रश्टी विक्सित करने और अस्थमा पर MTNL स्वास्त्य के मेला में मुफ्त शिबीर आयोजित किया है और शारिरिक रूप से विकलांग छात्रों का जयविक और मनोविग्नान उपचार करके उन्हें जीवन की मुख्यधारा के साथ जोडने में मदद की है सुश्री नलिनी को अनेक पुरसकार और सम्मान प्रदान किये गए है जिन में उत्तर प्रदेश संगित नाटक अकेडमी पूरसकार महाकल सम्मान अटल सम्मान Human Rights Commission Award और इंडियन असोशियेशन यूएसेफ का Lifetime Achievement Award शामिल है तो ये सुश्री नलिनी की जर्नी है और आगे मैं पुझा को बताती हूँ वो उसकी सिस्टर सुश्री कमलिनी अस्थानाची की अभिवादन करेगी थैंक यू हेलो, गुड इवनिंग, यहां उपस्तेत हरेकृष्ण ग्रूप द्वारा आयोजित सभी पदमश्री अबोडीज का मैं वेलकम करती हूँ और हरेकृष्ण ग्रूप के सभी मेंबर्स, सभी गेस्ट, सभी का मैं हादिक स्वागत करती हूँ हम सभी जानते हैं कि कलाका हमारे जीवन में बहुत ही महत्व है ऐसे ही एक उम्दा कलाकार जिन्होंने कल ही एक पफॉमेंस दिया था और उनका ये पफॉमेंस श्रीमती कमलीनी अस्थाना का मैं इंट्रोडक्शन देना चाहूँगी ये एज में भी इन्होंने इतना एनरजेटिक पफॉमेंस दिया था वो काफी काबिले तारिफ है मैं चाहूँगी कि हमारे गर में भी कई सारे बच्चे है तो इन में से सभी बच्चे कोई ना कोई फिल्ड में जाके ऐसे ही कोई एवोर्ड लेके आए तो ये सभी को मेरी और से मैं प्रॉचसान भी करूँगी सभी बच्चों को और सबको आगे बढ़ने का हम एसा एट्मोस्फियर हम पैदा करेंगे और हम काफी लखी है कि हमें ये पदमश्री एवोडीज को का पफॉमेंस देखने का इधर मुका मिला इसका जन्मा 11 नवेंबर 1954 को आगरा के उत्तर प्रदेश में हुआ था और कथक नूत्य शेणी में इन्होंने कई नहीं उचायों को हासिल किया है और कथक शेत्र में भारत सरकार ने श्रीमती कमलीनी अस्थाना को पदमश्री एवोड से नमाजित किया है पौराणी कथाओ जैसे रुद्रा उत्तर अगनी शिखा वैदेही वनवास ऐसे कई नूत्य शेली में श्रीमती कमलीनी ने नूत्य कला को कई नहीं उचायों को पर पहुँचाया है और चाओदा भारत की शक्ती पिठो पर उसने परफॉमंस दिया है ये उसकी सबसे बड़ी प्रसिद्धी है उन्होंने 2003 में कैलाश मान सरोवर में 18,000 फीट की उचाय पर नृत्य करने का विश्व रेकॉर्ड बनाया है सुष्री कमली अस्थाना और सुष्री नली अस्थाना कला मृत्या सुष्री कमली अस्थाना सुष्री नली अस्थाना सुष्री हरियों सभागार में उपस्ते सभी महनुबाव देवी दिवताओं को मेरा हिर्दे से अभी नंदन हम दोनों की तरफ से मेरा परम सभाग यह है आज का दिन आप सब लोगों के साथ नियत किया इश्वर ने उसके लिए मैं बहुत कृतिक हूँ जहां तक मैंने पहले कमनी जी आ चुकी थी और बहुत तारीफ कर रही थी में को समझ में नहीं आ रहा था कमनी जी ने अकेले जो अनुभव को चखा है उसका सुआत मुझे दिलाना चाहती हैं हम दोनों में ये बात रहती है, कोई भी अच्छी चीज होती तो ये मैं चाहती हूँ ये उसका आनंद ले ये चाहती है कि मैं चाहती हूँ ये उसका आनंद ले और परसफर इसी भावना से हम लोग अग्रसर होते हैं इस परिवार के लिए इश्वर की परम अनुकम्पा रही है ऐसा मुझे लगता है जल को लेके पंच्टत्व में आपने जो इतना बड़ा श्रे उठाया है मुझे लगता है ये बहुत ही एक तरीके से इसकी जितनी भी प्रशंसा की जाये कम है भागी रती आकाश से गंगा लाए थे पूरवचों को तारने के लिए सौजी भाई ने पाताल से गंगा निकालके इस प्रांत में एक नयाई सोच रखी है आज के भागी रती आप हैं सौजी भाई पुत्र से परिवार परिवार से कुटुम कुटुम से समाज समाज से देश देश से एक विश्व का एक सोच बनती है आपने उसको विधिवद जो अपने कर्म में उतारा है इश्वर की बहुत बड़ी क्रपा है इसको बनाए रखिये इंजन सही हो तो सारे डिब्बे सही चलते हैं और पट्री भी सही हो ऐसा आपके परिवार में देखने को मिला है इंजन भी सही है इधन भी सही है जो आपको मिला है और शत्र साय भी ये सही है इश्वर इसको बनाए रखे ऐसा मैं सोचती हूँ कई बार क्या होता है हम अपनी उपलब्दी से दूसरों को लाबान्तित नहीं करते हैं मेरे गुरुजी का कहना था हर एक के भागे में सब कुछ नहीं होता कुछ हमें संसकारवश मिलता है कुछ हम अर्जित करते हैं अपनी अरजना से हम जब दूसरों को लाबांतित करते हैं ये देवत्ते होता है आपके अंदर ऐसे देव की भावना है और सारे परिवार को आपने प्रेम बंधन में जोड़ रखा है ये आपकी सफलता का कारण है दूसरा जो आपके establishment में लोग हैं उनको आप प्रसंद रख एक भाव विचार से आप लोग आगे बढ़ते हैं ये आपकी सफलता का कारण है क्योंकि जब कोई कुण्ठित होता है आप इधर खीचते हैं प्रगती की और कुंथा उसे दूसी और ले जाती है आप वहीं के वहीं रहते हैं इस कुंथा को आपने अपने वयभार में ढलक मिटाया है और सब लोग एक मत होके चलते हैं आपको ईश्वर की अनुकंपा है उसकी बनाए रखे और यही चीज में ईश्वर से कहती हूँ आपका शब्द लेके कि ईश्वर ने मेरे साथ पक्षपात किया है एक बहुत अच्छे सहयोगी की रूप में कमलिनी बहन और एक अ हमेच जाएगा मैं फौजी परिवार से थी मेरे फौदर ने जब 20 प्लस थे सेकंड वर्ड वार में पार्टिसिपेट किया था और हमारे गर में हमेशा वही बात चलती थी कि देश प्रेमा और देश के लिए करना कहते थे सारे रिंड हैं लेकिन उसमें देश का भी राश् उसे हमें चुकाना है अपने कर्म से जो हमें दिया गया है इसी भावना से हम लोग सोचते थे लेकिन गुरू का साने थे जब मिला तो दिशा बदल गई मैं स्पोर्स चैंपियन थी बारा साल जोनल चैंपियन रही एथलेटिक्स में और छे साल नेशनल को रिप्रेजन किय मैं फर्स्ट आती थी तो यह सेकंड आती थी यह सेकंड आती थी तो मैं फर्स्ट आती थी इस तरीके से हमारा कारे चलता रहा और जितने भी प्राइज होते थे मुझे मिलने चाहिए ऐसी भावना से जाते थे और सब मेरे घर आते थे अभी मैंने एस्टेबलिश्मेंट च साथ जब ये एवार्ड मिला तो मुझे अच्छा तो लगा और बहुत अच्छा क्योंकि देश की तो मिट्टी भी हमारे लिए सर आखों पे है लेकिन निर्थ में जो भक्ति का एक गुरु जी ने हमारी अंदर सोच बनाई जैसे एक मंदिर का भक्त कभी नहीं सोचता है कि इ जब दिशा बदली में भागती थी सुर लेताल में उन्होंने उसको बांधा जीवन में एक नया आयाम मिला पाउं कैसे बोल सकते हैं जीवन को कैसे जीवन्त किया जा सकता है क्योंकि सभी उपलब्दी अगर हम उसका जीवन्त में हर आनंद के शन को हमने अपने कर्म आनंद के लिए जिसे entertainment कहते हैं it's not mere entertainment ऐसी चीज़ को सोच के जब हम अगरसर हुए जीवन एक प्रशन है मानव की चिष्टा उसका उत्तर ढूनती है फिर सब उत्तर प्रशन बन जाते हैं और हम खोजने लगते हैं हम क्या करें क्या ना करें इतनी संसारिक चीज़े गाड़ी नहीं दो गाड़ी competition है भव्य बना लिया सब कुछ बना लिया लेकिन संतुष्ट होते हैं नहीं होते हैं क्योंकि खालीपन अंदर से हैं जोड़ते बाहर से हैं अध्यात्म निर्त संगीत साहित यह सब अंदर के खालीपन को दूर करता है जब अंदर से रहीस हो हैं अंदर से भड़ जाते हैं अंदर के भिकारी जो माग हमारी चीज जो हमें धरोहर के रूप में इश्वने सौपी है वो उसमें हम कितने खरे उतरते हैं पंद्रा दिन की टूर था इस्पेन में उफ्टा कांफरेंस थी इसमें 26 कंट्रियों ने पार्टिस्पेट किया मै चोटी-छोटी से इंस्टिडेंट बताती हूँ आपको नया नया था हमें लगा जैसे और कारेकरम करते हैं करेंगे और लॉट आएंगे जब सब जगा कारेकरम हो रहे थे तो मैंने कहा इस तरीके से स्टेडियम में कहीं कारेकरम होता था उनके फूड फेस्टिवल था मैं तक तालिया नहीं मिली तो मुझे लगा शैदी, मुझे लगा शैदी ने समझ नहीं आ रहा है, इसलिए हमें तालिया नहीं मिल रही, लेकिन जैसे ही कारिकरम डेड़ विंड़े के बाद खतम हुआ, सारी सब जावट के फूल हमारे उपर फेंके गए, मुझे कहा, हे भारत त धरो और संस्कृती को हम निर्तमाध्य हम से सामने रखते हैं, और इसी का श्रे हमको मिलता रहता है, मैंने गुरुजी से लोड़ते हैं, सामे का, गुरुजी मुझे लंडन जाना है, और मैं उतनी बड़ी नहीं थी, मैंने का, I'm Pussycat की, हमने पोईम पड़ी थी, मुझे ल उनों जुड़ जाता है, वो आपके उपलब्धी की चरम सीमा होती है, पराकाष्टा होती है, आप विश्वास करिए, मैंने अपने फैंस के बूते में पूरे योरोप लंडन जाने के बाद ट्रेवल किया, 185 परफॉर्मेंस करके हम देर साल के बाद भारत लोटे, और जि किंग्स मेडिकल कॉलिज, लंडन स्कूल ऑफ एकिनेमिक्स, और छोटे-छोटे स्कूल में किया, क्यों किया, तब हम लोग जहां पर भी जाते थे, एशियन कंट्रीज के नाम से, एशियन, इंडिया, एशियन, नई भारत की पहचान भारत जैसे होनी चाहिए, हम अपनी सं एक साथ चलती है, जहां आप गाओं में जाते हैं, जहां आप गहराई में जाते हैं, जहां आप संस्कृति में जाते हैं, वह हम अलग हो जाते हैं, और इस पहचान को बनाने के लिए, निशुल के मैंने सारे स्कूल में, हाला कि उनके पास धंता जिसने जो दिया, मान दिय हमने दिया और देर साल बाग एलिया इननलनियन एक्टियोकेशनल एथॉर्टी के साथ हमने एक फिल्म बनाई में आक्सवर्ड यूनिवस्टी में लेक्चर दे रही थी तो कॉश्चन आवर्स में लड़का उटके शायद इंडिया था भी गो टू इंडिया भी सी को तो मिना ताज महल एंड मुगलाई फूड एंड एंडें कथख दान्स वही जो मध्यूग में वाजिज अली शा के अंतर गताया जो मेरे गुरू जी ने रिवाइफ करके फुर्ट पुर्ण हमने उसका अनुसरन किया कि ये तो अध्यात्मिक चीज है मध्यूग से क्यो जोड़ी ज जिसमें प्रिमोगल स्टाइल अफ कथख, मीडिवल और मॉडर्ल मैंने उसको बताया हर चीज की एक लियर होती है जब उसके उपर आ जाए तो दिखाई नहीं देता है तो दिखाई नहीं देता है और वही चीज मन से हटाने के लिए whole of the Europe हमने किया वो समय अच्छा था हम क मही मा है तेरा एक छोटी सी चीज हमारे पास है तो लोग नमन करते हैं जिसके पास पूरा जगा है सौराज पौल जी ने उससे भी हमसे कहा हम आपकी मदद करें फिर कहते हैं जब ईश्वर आपकी उपर महरबाने तो हम क्या करें तब इंडिया हाउस चल रहा था बन रहा न्यू कैसल अपॉंटाइन जहां पे भी बर्मिंगम कहाई पे भी बुलाया हॉलेंड बेल्जियम सुईजर लेंड हम सब जगा गए और सब जगा हमने भारती संस्कृती की इस चीज़ को इतना प्रचार करने का प्रयास किया कि सब लोग जाने भारत क्या है उसके चीज़ गई थी उस समय रातरी का समय चल रहा था रातरी पक्ष छे महीने की एक स्कूल में लेक्चर डिमास्टेशन के लिए गई तो उन्होंने कहा कि हमारे यहां पे बच्चों को प्यार नहीं करते हैं उसे अब्यूज मानते मैंने सारे मियूजिशन से मना कर दिया कि डोंट प्यारे में हमने बताया जिसे माई यशोधा प्यार करती थी निर्थ संगीत में बहुत अच्छी बात है कि वो उस चीज को आपके इस महरण में डाल देती है जो आप उस तक का अक्षर गया नहीं डाल पाता क्योंकि जब हम करते हैं तो हम उसे उतारते हैं उसे सोचते हैं वो अक्षर हमारे अंदर एक समबाद बन के उतर जाता है इसलिए अभी भी जो मेरे चोटे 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 आप तो बहुत बड़े बड़े हीरे तराशते हैं मैं सबसे चोटा हीरा अपना दिखाऊंगी आपको किसे दिन दर्थ करके जब हमने कारे किया और सब बच्चे आ जानधने की एक शमता है जो लोग टेक्नलोजी के पीछे भागते हैं मशीन से आप प्यार नहीं कर सकते हैं आप प्यार कर सकते हैं हिर्दे से जब हिर्दे बोलता है अक्षर बोलता है भाव बोलते हैं विचार बोलते हैं तो अभी व्यक्ति का माध्यम कोई भी हो चाहे व वो बोलता है तो वो ऐसे जोड़ देता है कि फिर उसे कोई नहीं तोड़ सकता इसी भाव से जब मैं कारिकरम कर रही थी मैंने गुरू जी से कहा गुरू जी यहां तो सारे ओर्ड लोग दिखाई देते हैं मुझे यंग जनरेशन को बांधना है उन में समवाद करना है वहां का एक फिन लेंड में आवाड करके कहते हैं क्या मैंने का गुरू जी एक फ्यूजन करना है कल हमारा बहुत बड़ा परफॉर्मेंस है कहते हैं कप करना है मैंने का कल करना है कहते हैं नहीं फिर हमने बहुत मनाया उन्हें कैते हैं, रहर्सल कप करेंगे, मैंने का गुरुजी अभी चल रहे हैं, रात के बारा बजे थे, माइनस चपविस टंपरेचर था और खुब बरफ गिरी हुई थी रात, हेल सिंद की में, जब मैं ओवाडियो के हाँ पर बड़ा मना के गुरुजी को ले गई अच्छा कुछ सरचना करी उसी समय, हमें बढ़ दी कान में लगाने के लिए, हमने का हम लोग तो कान खोल के संगी सुनते, कान बंद कर के संगी सुन रहे हैं, यह तो मुझे समझ में नहीं आया, लेकिन अगले दिन जब जहां परफॉर्मेंस मेरी बड़ी खतम हुई, में परफॉर के तरह अपने रंग की आबा जब छोड़ के आते हैं, तो लगता है, हाँ हम में कुछ है, मैंने का कमली नहीं, आज के बढ़ में नहीं आज के बदा था, एक लोग था, बीयर चलने के बाद वहां पे जो एक अपनी अपनी अस अभिता के नुसार होता है, स्किसिंग वगर चल रही थी, सब खड़े हुए थे, मैं बहुत दर गई, लिकिन जैसे ही हमने वो फ्यूजन शुरू किया, एंट्री हुई हमारी, बिलकुल पर्फेक्ट साइलन्स हो गया, जैसे हमारे डेली में कामानी ओडिटोरियम में होता है, और उसके बाद वो हमारा निर्थ सुनते रहे, जैसे ही हम खड़े होके फ्रीज हुए, आवार्डियों ने आके हमारे पाओं को चूबा, मैंने का ये सलाम है मेरे देश के लिए, मेरे लिए नहीं है, फिर सब लोग कहते रहें, बन्स मोर गुरू जी ने का नहीं, अपना असर छोड़ दिया, अब हम जाते हैं, कुछ देने के लिए आए हैं, जो कुछ भी अर्जित करते हैं, उसको समर्पित करते हैं, उसको नमन है, अभी रामदेव जी के यहां अश्रम में हम लोग निर्थ की शिक्षा दे रहे थे बच्चों को, क्योंकि वो कुछ भी अपनी तरीके से तैयार किये, तो नहीं का इसलिए उसमें कहीं पे भी कोई ऐसी बात नहीं आती, हाँ, लेकिन जब विचारों में कभी मत्वेद होता है, यह मुझसे नाराज हो जाती है, मैं ऐसे एक बात कह देती हूँ, मैं कहती हूँ, मैंने बहुत अच्छे कर्म किये थे, कि मुझे तुम जैसी बहन मिली, तुम कमलनी जी की प्रेड़ना से मेरी मा साहितकार है, और एक बार में भीमार पड़ी, मुझे टाइफ़ड हुआ, तो मेरे ठाली रहने की आदत नहीं है, मैंने एक पुस्तक उठा ली, और उस समय हम लोग साइंस इस्टूडेंट थे, आर्ट्स को साइंस से थोड़ा निम्न सम मुझते थे हमारी गलत मान सिकता थी, जैशंकर प्रशाद जी उनके प्रिये कवी थे, शेशी मुख पर घूंगड डाले आचल में दीब छुपाए, इस जीवन की गौधूली में तुम कौतूहल से आए, माना वो चलना थी पर उसमें मेरा विश्वास गना था, उस माया की छाया में, मैं स्वेम सत्व बनाता, मैं दिका अरे ये इसमें तो सब कुछ जीवन का सार है, आजाद हो तो उसकी फोकस में भी रस निकलेगा, तो शुगर केन और केन का फरक है इसमें, जहां रस पूरा भरा हुआ है, संगीत में, निर्त में, वाद में और साहित में, और किसके विरुत किसको आशिश, किसकी अकुशलता की चाहा करूγ। ये कैसी कठिन परीक्षरा पर हो, मैं गोद भरूँ या मांग भरूँ। मैं रहु बनूँ या केतू वनूँ, मंतारोंदू या प्रीत दलूँ, पदरिष्ट करूँ, पदनश्ट करूँ, मैं भसम हमारे अंदर कब कहते हैं एक बून डालने से ही गंगा जलसे हैं आप पवित्र हो जाते हैं और अगर गंगा में डुकी लगा ली तो बहुत ही अलग है तो मैं इश्वर की कितग हूँ इन सब चीज के लिए कि इस तरीके से जो हमें एक सानेदे मिला एक अगरसल होने की सोच म होती है क्योंकि जब हम निर्थ करते हैं तो कोई चीज को देखते नहीं है एक बच्चे को पूरी महा भारत याद हो जाएगी कंठस्ट श्लोक के साथ अगर आप उसको निर्थमें या आप उसको ड्रामा में किसी थिएटर में उसको करके दे उसको पात्रता आ जाएगी औ इसको कितना अभी व्यक्त करना है यही सोच से मैंने एक छोटा सा और चीज है जो मैं बताना भूल गई सारे देवालों में बारो जोतर लिंग में निर्थ करने के बाद के बाद कैला शमाल सरोवर में किया लेकिन मेरे सामने कि जितने भी कुम थे उसमें जब माग मेला इनों में जिसमें महाम अंडलेश्वर बैठे थे और सबकी अपनी अपनी चांदी की गदी और उसमें बैठे हुए थे राजमाता सिंदे उन सब ने बोला और हम भारत भवन में ठहरे हुए थे मुझे अंतमे गुरू जी से कहा आप कुछ बोलिया अचानक गुरू जी बो से बहुत चर्म सीमा में पाँच चुके थे उनकी कनेक्टिविटी थी लेकिन शारीरिक रूप से वो कहीं भी योगी नहीं लग रहे थे और योग करने वाले को देखा वो शारीक रूप से बहुत अच्छ था लेकिन वहां अध्याप नहीं दिखा मुझे नफराज की मूर जिस पे हम लोगों ने काम किया है जैसे नली जी बता रही है हम लोग पंचे तत्वर अगनी रित की मुद्रा यही होती है करके बताएंगे तो हमने क्रिश्न को योगी माना है उस से परिपूर्ण कृष्ण भगवान को इस धरातल पे उस रूप में प्रदशिन किया तो हम I'm going to just sum up very quickly yeah तो हम लोगों ने रित्य मुद्रा विज्ञान पे कारे किया और उसी धारा को लेते हुए समस्त हमें जित्ते भी NCRT के साथ हम जुडे केंदरी विध्याले के संगठन में हम लोगों को मनोनीत किया गया और उसी का श्रह लेते हुए हमने यह पूरा प्रचार क किया है CBSC में या जो भी हमारे पारलिमेंटरी का मेटरी है जिसमें हम लोगों को इसलिए मेंबर बनाया कि आप इस धारा का प्रचार करिये तो उसी धारा का प्रचार करते हुए इन प्रित्य में योग का सामावेश और किस तरीके से हम सशक्त और बल्वान बन सकते हैं बहुत सारे BSF में, military establishments में या फॉजियों के बीच में हम लोगों ने काम किया जहां पर उनकी जिसे कहते हैं फिजीक को बहुत अच्छी तरह से बैलन्स कर सकते हैं आप देखिए हम लोग सौसो चकर ले ले लेते हैं लेकिन हमें भी चकर नहीं आते हैं निरंतर पत्संचा करते हैं लेकिन थकते नहीं हैं कारण है एकुप्रेशर पॉइंट के ऊपर जो हम लोगों ने कारे किया बिकॉस आइवास दूइंग मैडिकल मैडिकल लाइन के थी मेरी मैटनी आइडल मैडम की उरी थी लेकिन अब हम डांसर बन गए तो वही हमारी सोच रही हम लोगों न थेरपेटिक वेल्यू आफ डांस पे काम किया नृत के किस टुकड़े से कौन से ग्लैंड से सिक्रीशन होता है इस पे काम किया और इस सबका किस तरह से हार्मोनिक बैलेंस रहता है उस पे काम किया बहुत बड़ा बड़ा काम है लेकिन छोटे से कैपसूल में बताना मुश रित्य संपूर्ण योग, मुद्रा विज्ञान, एस्थेटिक से इन डांस पे कारे करते हुए, हम लोग निरंतर चल रहे हैं, आपको मेन स्ट्रीम में लाना, ये सब कारे कर रहे हैं, और मैं भारत सरकार की ओर से PMO नॉमिनेटेड मेंबर आफ संगीत नाटक अकेडमी रही, और सन 2014 से जब से मोदी जी आये, और उसके बाद मुझे चेर्मेन आफ डांस जॉनर बनाया, जिससे जितने भी पूरे भारत में सरकार की अकेडमीज हैं, गौहाटी में, कैरला में, मनीपूर में, और डेली में कासा केंदर में, उसकी में अध्यक्ष रही और अभी निरंत सरकारे कर रहे हूं, बहुत प्रचार कर रहे हैं, और हम लोगों का में उदेश है कि बच्चों को हर व्यक्ति को में स्ट्रीम से जोड़ना, मकसद यह नहीं है कि सब कलाकार बनके नृत करें, मकसद है अवेरनेस ओफ कल्चर मेंक्स यू अबेटर हुमन, मेंक्स यू बेट अब आगे हुता है, एक पीछे होता है, आप जहां ट्रडिशनलिटी को चूते हैं, वह अगर सर होते हैं, टेक्नलोजी और दूसरी चीज में, ऐसी हमारे प्रधान मंत्री नरेंथ भाई मोधी जी की भी सोच है, और इस सोच को लेके आप आगे चल रहे हैं, मुझे लगता हैं, जो कुछ भी आप करेंगे, अपने इंस्टिट्यूशन के लिए, अपने संस्थान के लिए, अपने प्रांत के लिए और समाज के लिए, वो सरहानी है, आपके परिवार में सब सुकी रहें, आपके प्रेम से बने रहें, सौहगवती रहें, अच्छे रहें, मैं आपक अगर फ्री होई, नहीं फ्री नहीं कोशिश करूँगी, जरूर आपके पास आउँगी, क्योंकि आपको दो बहने मिल गई हैं, मेरे गुरू जी को समर्पित दो पंक्तियां जो मैंने केलाश मौनसर ओवर में लिखी दी, वो आपके सामने रखती हूं, बेवफा ना कहे वफा को जमाना, तराश कर तुमको मंदिर में बैठा दिया, और ठोकरों से मुलाकात थी, तुम्हारी पत्थरों सजदे में तुम्हारे आगे सरों को जिखा दिया, और इस तरीके से, आप सब लोगों का साथ पता ही नहीं चला, साथ जो तुमारा था तो लम्हों का बता चला, वक्त जो गुजरा गुजरता चला गया, आपको बहुत-बहुत शुक काम ना है, ईश्वर आपकी सोच, आपकी इस चीज़ को बनाते रहें, जो भी एवार्डीज हैं, उनके शेत्र में, उनकी सोच को अगरसर होने के लिए, ईश्वर एक शमता दें, और यही प्रा अपनी कला के माधियम से कितना कूछ सिखने को मिल सकता है, और कितना उनोंने पाया है, खूब-खूब अबार हम सबको इतना पसंद आया, आपने जो सरलता से सभी को समझाया कि नृत्य एक कला कैसे जीवन में काम लग सकती है, इसी तरीके से हम जब से पदमश्री एवोड़ी यहां आ रहे, सुनते जा रहे, मैं देख रहा हूँ कोई भी गैस्ट अपनी जगा से हिल भी निरा है, इसी तरह हम अभी लंच का समय भी हुआ है, एक गंटा हम सबसे वारतलाब करेंगे, लंच करेंगे, वापिस इसी तरह बहुत सारे एवोड़ी को हम सुनेंगे, इतनी सरलता से इतने अच्छे गैस्ट यहां बैठे है, जो बॉम्बे से, सुरच से, अलग-अलग जगा से पदा रहे हैं और बहुत सिस्ता से यहां विननती करूंगा, सभी पदमश्री, सभी एवोड़ी को, वेल विशर को, हम पिछे ही डोर ओपन हुआ है, जहां पे लंच करने जाएंगे, और एग्जैक्ली हम 2.40 को यहां वापिस मिलेंगे, और अपना कार्यक्रम है, सभी एवोड़ी को सुनना है, वापिस शुरू करे तो मैं विननती करूंगा, पिंटु भाई, सभी फैमिली मेंबर्स, पदमश्री एवोड़ी जो है, उनको आगे लंच के लिए लेके जाए, और फिर हम सब वेल विशर को लेके जाएंगे, तो मैं विननती करता हूँ, हीत, द्रव्य, हितार्थ, पिंटु भाई, सभी एव तो मैं विननती करता हूँ कि हम सब इसी तरह दुपेर का सैशन भी शुरू करेंगे, थैंक यू करता हुआ, तो मैं विननती करता हूँ हुआ मैं यू तरह दुपेर को लिए चे़को अ करता हुआ हैं, विनन्तु करते हूँ हम सब वोग्ट है, यू ए us NICK प्ता प्क भ Subifa, हम सब दोन्य हão alguien करता है झाल झाल